हाय, सो स्टार्ट करते हैं आज का नया चैप्टर जिसका नाम है Superposition of Waves. यहाँ पर हम पूरा वन शॉट कवर करेंगे। ये वाला चैप्टर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट सा हो जाता है because इसमें तीन प्रैक्टिकल्स भी कवर होते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सोनोमीटर का फर्स्ट प्रैक्टिकल, सोनोमीटर का सेकंड लॉ, रेजोनेंस ट्यूब, तीनों के तीनों प्रैक्टिकल्स हमारे यहीं से निकलते हैं इसी चैप्टर से। सो अगर ये तीनों प्रैक्टिकल से रिलेटेड अगर आपको कोई वाइवा क्वेश्चन पूछा जाता है, फिजिक्स प्रैक्टिकल में वाइवा क्वेश्चंस बहुत ज्यादा मार्क्स के मैटर करते हैं, सच में उनकी मार्क्स अच्छी खासी होती है। ओके, सो बेसिकली अगर इन तीनों प्रैक्टिकल्स में से भी कुछ आता है तो भी आपको इस चैप्टर का नॉलेज यहाँ पर होना चाहिए, इस वजह से ये चैप्टर जरूरी है। पहली बात। दूसरी बात, कुछ derivations इस चैप्टर के सीधा ऑसिलेशंस के derivations के जैसे हैं। जिन्होंने ऑसिलेशंस का वन शॉट देखा है उनको यहाँ के derivations दो मिनट में समझेंगे, जो लोग यहाँ पर डेरिवेशन समझेंगे उनको ऑसिलेशंस के डेरिवेशन समझ जाएँगे। ओके, सो दो derivations सेम है ऑसिलेशंस और Superposition of Waves के। दूसरी बात। तीसरी बात, जिन लोगों को सुपरपोजिशन का कॉन्सेप्ट समझेगा उन लोगों को वेव ऑप्टिक्स समझने में आसानी होगी, यानी सुपरपोजिशन आपका बीच का ब्रिज है ऑसिलेशंस और वेव ऑप्टिक्स के बीच में। बिना देरी के करते हैं आज के इस हम सेशन को स्टार्ट। Let's start. <clears throat> सबसे पहले पहले यहाँ पर बहुत ज्यादा थियोरी गिवन है, इनिशियली काफी ज्यादा थियोरी गिवन है। अगर आप टेक्स्ट बुक खोल के देखोगे इवेंचुअली तो, तो उसमें से काफी सारी चीजें तो इलेवेंथ स्टैंडर्ड की ही पहले बेसिक के तौर पे दी गई हैं। एग्जाम्पल तौर पे बार बार एक वर्ड रिपीट होगा, बार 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 आपको एक वर्ड नजर आएगा जिसका नाम होगा प्रोग्रेसिव वेव। फिजिक्स में जब भी हम थियोरी पढ़ते हैं तो हम कंसीडर करते हैं हमारी मोस्ट ऑफ द चीजें आइडियल हैं। आइडियल है का मतलब एकदम प्रैक्टिकल है, वैक्यूम में हो रही हैं। तो जब हम वेव की भी बात करें तो हम अज्यूम करते हैं कि वेव हमारी चलती रहती है। ओके, वेव क्या करती है? वेव हमारी चलती रहती है। अब चलती रहती है हम ऐसा क्यों अज्यूम करते हैं? बिकॉज हम अज्यूम करते हैं कि हमारा मोशन पीरियोडिक मोशन है। क्या है हमारा मोशन? यहाँ पर है periodic motion. Okay, so periodic motion का क्या होता है? पीरियोडिक मोशन का जो टोटल समय होता है वो सेम होना चाहिए। इस वजह से हम अज्यूम करते हैं कि हमारी वेव जो है क्या होती है, हमारी वेव पीरियोडिक होती है मोशन में, यानी कि वो चलती रहती है। सो प्रोग्रेसिव वेव का डेफिनेशन भी वही है, the waves which keeps moving और कीप्स प्रोग्रेसिंग कंटिन्यूअसली। ऐसी वेव्स जो कंटिन्यूअसली घूमती रहती हैं उनको हम कहते हैं प्रोग्रेसिव वेव। ये हो जाता है पहला डेफिनेशन। दूसरा डेफिनेशन हो जाता है मैकेनिकल वेव। सो ऐसी वेव्स जिनको मीडियम चाहिए चलने के लिए, ओके, जिनको क्या चाहिए, जिनको कोई ना कोई मीडियम चाहिए। जैसे एग्जांपल तौर पे साउंड। अब मैं बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं तो मेरे रूम में जो भी बैठे हैं बंदे लोग, उन लोगों तक आवाज कैसे पहुंच रहा है? बिकॉज यहाँ पे एयर एक मीडियम है, है ना। एयर क्या है? एयर यहाँ पर एक मीडियम है, इस वजह से साउंड यहाँ पर मेरा पहुंच पा रहा है। तो साउंड मेरी क्या हो गई? साउंड मेरी हो गई एक मैकेनिकल वेव, है ना।
The waves which require material medium to pass through them are called as mechanical waves. तो ये दो हो जाते हैं हमारे यहाँ पर बेसिक से डेफिनेशन शुरू में समझने के लिए। उसके बाद हमारे पास आ जाती हैं यहाँ पर दो टाइप की वेव। अब मेजोरिटी लोगों को यही कंफ्यूजन होता है कि चैप्टर में बार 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 हम जो पढ़ेंगे, हम लोग पढ़ते रहेंगे stationary wave, stationary wave, stationary wave. तो कई बार जब मैं वाइवा बन के एग्जामिनर बन के जाता हूँ, ओके, एग्जामिनर बन के जब कॉलेजेस में जाता हूँ, जो स्टूडेंट्स को खौफ होता है, है ना, प्रैक्टिकल एग्जाम में एक ही बंदे से खौफ होता है, मेरे जैसे बंदों से, जो एग्जामिनर एक्सटर्नल एग्जामिनर बन के आते हैं। तो जब मैं एग्जामिनर बन के जाता हूँ तो मैं सीधा बोलता हूँ, बताओ कितने प्रकार की वेव है, है ना, एक ट्रांसवर्स, एक लॉन्जिट्यूडनल, एक स्टेशनरी, सही बोला कि गलत बोला? सो बोलते हैं हाँ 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 सही बोला, सही बोला। सो मैं आपको बता दूं, वेव यहाँ पर दो ही होती है, एक होती है ट्रांसवर्स वेव, एक होती है लॉन्जिट्यूडनल वेव। स्टेशनरी वेव कोई नई प्रकार की वेव नहीं है, जो आगे हम पढ़ेंगे यहाँ पर स्टेशनरी वेव, स्टेशनरी वेव कोई नए प्रकार की वेव नहीं है, इस चीज को ध्यान रखना। जैसे सर्कुलर मोशन में हम कहते हैं सेंट्रिपिटल फोर्स कोई नया फोर्स नहीं है, कोई ना कोई सेंट्रिपिटल फोर्स प्रोवाइड कर देता है, उसी प्रकार से यहाँ पर भी स्टेशनरी वेव के साथ सेम कॉन्सेप्ट है, थोड़ी देर में हम सीखेंगे। ट्रांसवर्स वेव, तो अगर आपके हाथ में कोई स्ट्रिंग हो, अगर आपने कभी रस्सी पकड़ी हो, तो रस्सी को हम क्या करते हैं, रस्सी एक जगह पे अगर बंधी हुई हो तो हमारा बेसिक सा आदत होता है ऐसे ऐसे उसको हम वाइब्रेट करते रहते हैं। तो ये जो वेव का आधार आपको दिख रहा है, जिसको हम हमेशा बचपन से पढ़ते आए हैं, इसको हम कहते हैं ट्रांसवर्स वेव। क्या कहते हैं इसको? हम कहते हैं ट्रांसवर्स वेव। ट्रांसवर्स वेव में अगर आप देखोगे ध्यान से, दो हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा होता है एक एक्सिस के ऊपर, जिसको हम कहते हैं क्रेस्ट। सो इस वाले हिस्से का नाम होता है यूजुअली क्रेस्ट, और एक हिस्सा होता है हमारा इस एक्सिस के नीचे, जिसको हम कहते हैं trough. Okay, so transverse wave कितनी चीजों की बनी होती है? ट्रांसवर्स वेव बनी होती है दो चीजों की। पहला हिस्सा हो जाता है क्रेस्ट जो पॉजिटिव होता है ऊपर के तरफ, दूसरा हो जाता है यहाँ पर ट्रफ जो होता है हमारा नीचे की तरफ। दूसरी वेव जो होती है उसका नाम होता है लॉन्जिट्यूडनल वेव। लॉन्जिट्यूडनल वेव का दूसरा नाम हो जाता है यहाँ पर प्रेशर वेव। क्या हो जाता है दूसरा नाम यहाँ पर हो जाता है प्रेशर वेव। बिकॉज सीधी बात है, ओके, बहुत ज्यादा बेसिक बात है, अगर तुम ऐसे सोए हो नींद में और मैं तुम्हारे कान में आके ऐसा चिल्ला दूं तो तुम्हारे कान में सडनली बहुत ज्यादा प्रेशर डेवलप हो जाएगा। सो साउंड लॉन्जिट्यूडनल वेव बोलो या एग्जांपल होता है इसका साउंड वेव बोलो, ये सब वेव कौन सी वेव हो जाती है? ये सब वेव हो जाती है प्रेशर वेव। साउंड वेव किससे बनी होती है? साउंड वेव बनी होती है दो प्रकार के कंपोनेंट से।
सो, जब भी साउंड में बात कर रहा हूं, मैंने कहा बात, ओके, सो जैसे ही मैंने कुछ वर्ड ऐसा कुछ बोला, सो उस समय पे क्या होता है, जो भी एयर के मॉलिक्यूल्स होते हैं सब इकट्ठे हो जाते हैं, ओके, because मैंने जोर से कुछ कहा है। बट दो शब्दों के कहने के बीच में अगर मैं बहुत ज्यादा जूम करके देखूं, थोड़ा स्पेस भी होता है। सो बेसिकली ये वाला रीजन वो है जहां पर कम ही मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं। आप देखो मैं रोबोट की तरह बात नहीं कर रहा हूं, है ना, हर शब्द के बीच में कुछ ना कुछ मिली सेकंड्स का स्पेस रहता है। तो साउंड वेव हमारी बनी होती है दो हिस्सों से। पहला हिस्सा होता है क्राउडेड, जिसको कहते हैं कंप्रेशन। क्या कहते हैं? जिसको कहते हैं हम लोग कंप्रेशन। और दूसरा हिस्सा हमारा क्या हो जाता है, दूसरा हिस्सा में हमारे काफी ज्यादा स्पेस होती है, तो उसको हम कहते हैं रेयर फ्रैक्शन। आइए थोड़ा सा यहाँ पर अच्छे से बता देता हूँ। सो ट्रांसवर्स वेव बनी होती है दो हिस्सों से, एक हिस्सा हो जाता है ऊपर वाला जिसको हम कहते हैं क्रस्ट या फिर क्रेस्ट, और नीचे वाले हिस्से को हम कहते हैं ट्रफ। एंड लॉन्जिट्यूडनल वेव भी बनी हुई होती है हमारे दो हिस्सों से, जिसमें पहले वाले हिस्से में काफी सारा मॉलिक्यूल साथ में रहते हैं, बहुत सारे मॉलिक्यूल साथ में रहते हैं, और दूसरे वाले हिस्से में दूर दूर रहते हैं मॉलिक्यूल्स। तो जहां पर मॉलिक्यूल्स बहुत ज्यादा साथ में है उसको हम कहते हैं कंप्रेशन। क्या कहते हैं उसको? हम कहते हैं कंप्रेशन। ये मैं बहुत बेसिक से बता रहा हूं ताकि MHT CET के लिए भी आप यही लेक्चर देख पाओ, है ना। चाहूं ये सब नहीं करा सकता हूं, मेरा क्या काम जो है, सीधा हम टॉपिक पे आ सकते हैं, बट ये टेक्स्ट बुक में भी चीजें गिवन है, बट इतना डिटेल में नहीं गिवन है, बट MHT CET में अल्टीमेटली करना पड़ता है, तो एक ही बार में कर लें। और ये वाला हिस्सा हमारा हो जाता है यहाँ से रेयर फ्रैक्शन। रेयर मतलब यहाँ पर कम मॉलिक्यूल्स, कम मॉलिक्यूल्स का फ्रैक्शन यहाँ पर पाया जाता है, ठीक है। सो ये हो जाती है हमारी यहाँ से दो प्रकार की वेव। आइए अब समझने का प्रयास करते हैं लिंक कहाँ है। स्टूडेंट्स को फिजिक्स इस वजह से हार्ड लगता है because उन लोगों को लिंक्स नहीं पता होती हैं। पढ़ा तो है, कानों तक गया भी है सब, दिमाग तक भी गया है, दिमाग के अंदर नहीं जाता है। अब ऑसिलेशंस पहला पहला चैप्टर था इस यूनिट का, S H M, S H M, S H M हम कह रहे थे। सो अगर आप थियोरी पढ़ोगे तो बार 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 लिखा हुआ है वेव एस एच एम है, वेव में हर पार्टिकल एस एच एम परफॉर्म करता है, each particle of wave perform SHM, each particle of wave performs oscillatory motion. Formulas भी देखोगे वही है। ऑसिलेशन की फॉर्मूला क्या होती है? ऑसिलेशन की फॉर्मूला होती है x is equal to the a sin of omega t plus phi लगा सकते हो, इनिशियल फेज कुछ है तो। वेव इक्वेशन क्या होती है? वेव इक्वेशन होती है y is equal to the a sin of omega t, और यहाँ पर हो जाता है माइनस के एक्स, है ना। सो बेसिकली इक्वेशन भी देखो आधी से ज्यादा इक्वेशन तो सिमिलर है। तो ये सब क्या हो रहा है, ऐसा कैसा हो सकता है कि वेव हमारा ऑसिलेशन हो या ये जो भी जो भी चीजें बोली गई हैं, ये इसको समझने का प्रयास करते हैं। पहले पहले तो थोड़ा देखते हैं कि वेव होती क्या है, है ना। सो वेव क्या होती है? वेव बेसिकली होती है यहाँ पर एनर्जी। क्या होती है? वेव होती है हमारी एनर्जी।
और जब भी हम वेव की बात करें सो वेव में क्या होता है, वेव में एनर्जी ट्रांसफर होती है। ये मैं नाइन्थ स्टैंडर्ड का डेफिनेशन बता रहा हूं। वेव में क्या होती है, वेव में हमेशा एनर्जी ट्रांसफर होती है। वेव में पार्टिकल्स नहीं हिलते हैं, मतलब पार्टिकल्स ऐसा नहीं होता है कि ये पार्टिकल अभी जैसे एग्जांपल तौर पे ये रस्सी है, अभी ये रस्सी पे यहाँ पे जो पार्टिकल है, बोलो जो पार्टिकल यहाँ पर प्रेजेंट है, क्या कुछ ऐसा होता है क्या कि ये पार्टिकल थोड़ी देर बाद इधर मिलेगा? नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं होता है। वेव में सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, एनर्जी ट्रांसफर होता है, मैटर ट्रांसफर नहीं होता है। क्या होता है, एनर्जी ट्रांसफर होता है, मैटर ट्रांसफर नहीं होता है। एग्जाम्पल तौर पे हम लोग स्कूल में रिपब्लिक डे के दिन बिस्किट मिलता है, इंडिपेंडेंस डे के दिन बिस्किट मिलता है, तो स्कूल में कैसे रुकते थे? स्कूल में हम लोग ऐसा लाइन में रुका करते थे, राइट, है ना। स्कूल में या फिर स्कूल में छुट्टी मिली, सो कई कई स्कूल्स में छुट्टी मिली तो ऐसे ही छोड़ देते थे कि जाओ भागो, but most of the schools में लाइन से भेजते हैं। तो जब हम लाइन में रुकते हैं तो धक्का मुक्की होती है, तो क्या होता है, पीछे वाला इसको धक्का देगा, ये इसको धक्का देगा, ये इसको धक्का देगा, ये इसको धक्का देगा। सो बेसिकली क्या हो रहा है, एनर्जी ट्रांसफर हो रहा है। क्या हो रहा है यहाँ पर, एनर्जी ट्रांसफर हो रहा है। तो आइए समझने का प्रयास करते हैं कि ये स्टेटमेंट का मतलब क्या है कि हर पार्टिकल वेव का एसएचएम परफॉर्म करता है। तो मैंने क्या किया है, मैंने यहाँ पर बना दिए हैं पांच पार्टिकल्स मेरे एक्स एक्सिस पे। क्या बना दिए हैं मैंने यहाँ पर बना दिए हैं। ये सब चीजें रेयरली आपको कहीं देखने को मिलेंगी। अगर आपको बेसिक समझना है तो इसको देख सकते हो, आपको नहीं करना है घाई घाई में देख रहे हो फॉरवर्ड कर दो, चार मिनट, चार मिनट फॉरवर्ड कर दो बिंदास, कोई टेंशन का बात नहीं है। चलिए, सो बेसिकली यहां पर क्या है, हमने पांच पार्टिकल्स बना दिए हैं एक लाइन के ऊपर। पहले वाले पार्टिकल को समझो ये स्टूडेंट है, पांच बच्चे स्कूल के बाहर खड़े हैं। पहले वाले पार्टिकल ने देख लिया कि वहां पर फ्रूटी मिल रही है, है ना, ऐसे उसने देख लिया कि एक्सट्रीम पोजीशन पे फ्रूटी मिल रही है, अपने पप्पा को बोला कि चलो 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 मुझे फ्रूटी पिलाओ, फ्रूटी पिलाओ। सो क्या हुआ, ये वाला पार्टिकल यहाँ से मीन पोजीशन से, ये पोजीशन कौन सी है, ये पोजीशन है मीन पोजीशन, यहां से पहला वाला पार्टिकल गया ऊपर के तरफ। कहां गया, पहला वाला पार्टिकल गया ऊपर की तरफ। पहला वाला पार्टिकल एक्सट्रीम पोजीशन पे पहुंच गया है। अब इस बच्चे ने देखा, बी नामक बच्चे ने देखा कि ए का पप्पा उसको फ्रूटी पिला रहा है। बी क्या बोलेगा, बी अपने पप्पा की तरफ ऐसा देखेगा, है ना, ऐसा पापा की तरफ देखेगा और इशारा करेगा कि देख उसका पप्पा फ्रूटी पिला रहा है, तू मुझे क्यों नहीं पिला रहा है। सो अगले स्टेप में क्या होगा, अगले स्टेप में बी फ्रूटी पीने जाएगा, यानी बी मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन पे जाएगा। ओके, एनर्जी ट्रांसफर, इसने इसको धक्का दिया, अब ये इसको धक्का देगा, ट्रांसफर होता है, ट्रांसफर। चलिए, अब ए एक्सट्रीम पोजीशन पे गया था, बोलो कोई भी चीज एक्सट्रीम पोजीशन पे जाती है उसके बाद कहाँ आती है, उसके बाद आती है मीन पोजीशन पे। अगले स्टेप में ए मीन पे आ गया होगा, बट बी कहाँ गया होगा, बी गया होगा यहाँ पर ऊपर की तरफ।
अब क्या हुआ, बी गया फ्रूटी पीने, सी ने देख लिया, सी अपने पप्पा को इशारा कर रहा है कि ए भी फ्रूटी पीने गया, बी भी फ्रूटी पीने गया, तूने मुझे फ्रूटी नहीं पिलाई। अब क्या होगा, सी यहाँ पे फ्रूटी पीने जाएगा और बी ने फ्रूटी पी ली है, सो बी वापस यहाँ पर आ जाएगा। बट ए एक्सट्रीम पोजीशन से मीन पे आ चुका है, सो ए क्या करेगा, ए अभी दूसरे एक्सट्रीम पे जाएगा। सो पहले ऊपर गया था तो ए यहाँ से नीचे आएगा, बी फ्रूटी पी के वापस आ चुका है, सी फ्रूटी पीने अभी गया है और अगले स्टेप में वापस से रिपीट होगा। सो अगर आप इसमें ध्यान से देखो, वेव यही तो होती है, है ना। ये है फर्स्ट स्टेप, ये है यहाँ से अगर मैं जॉइंट्स पॉइंट्स को ज्वाइन करूं, ये है सेकंड स्टेप, ये यहाँ से है मेरा थर्ड स्टेप, और फाइनली अगर आप ये स्टेप में ट्रेस करोगे तो ये हो जाती है आपकी यहाँ से वेव। ध्यान से देखो वेव डायग्राम कैसा बना, कम ऑन, आपने ये कभी नहीं देखा होगा ना, कभी किसी ने बताया होगा कि वेव कंस्ट्रक्ट कैसे होती है, बट ये सबने देखा है, है ना। तो ये कैसे बनाया मैंने, लास्ट वाला स्टेप ऐसा नहीं लग रहा है अरे हाँ यही तो वेव है। ए ने क्या किया, ए पूरा ऑसिलेशन करके आया, पहले ऊपर जाके फ्रूटी पी के आया, फिर फ्रूटी पी के वापस आया, फिर फ्रूटी पीने के बाद नीचे गया बिस्किट खाने, फ्रूटी बिस्किट सब खा के यहाँ पर आया। और देखो तभी ही मैंने डायग्राम को ज्वाइन किया है, सो यही तो होता है वेव का डायग्राम। ओ ऐसा होता है सर, हाँ ऐसा होता है। <laughs> आज समझा होगा काफी लोगों को। सो इस वजह से हम कहते हैं कि वेव का हर पार्टिकल क्या परफॉर्म करता है, वेव का हर पार्टिकल परफॉर्म करता है यहाँ पर एसएचएम। क्या परफॉर्म करता है, एसएचएम। अब आपने ये समझ लिया है ना, अब ये सब टाइम पास लगेगा, नहीं तो क्या होता है, नहीं तो ये नहीं पता होता है ना, तो फिर रट्टा मारना पड़ता है, प्रॉपर्टीज नहीं जमती है, मतलब पता है कर लेंगे बट फील नहीं आता है। बट अगर आपने ये डायग्राम देख लिया कि मीन से एक्सट्रीम, एक्सट्रीम से मीन, ऐसे हर एक जना देख रहा है कि वो फ्रूटी पीने गया, मैं भी जाऊं, मैं भी जाऊं। यहाँ पर देखो डी भी फ्रूटी पीने गया है। अब आपको ये दस प्रॉपर्टीज आसान आसानी से समझ जाएंगी। चलिए एक एक लाइन में मैं आपको यहाँ पर बताते भी जाता हूँ। चलो, ईच पार्टिकल खैर दिख रहा होगा, यस आई होप विजिबल है, यस अच्छा विजिबल है, नहीं तो भी यूट्यूब ऐप में भी जूम होता है आजकल, यूट्यूब ऐप में आप कोई भी वीडियो को जूम कर सकते हो। हाँ चलिए, each particle in a medium executes the same type of vibration. सारे के सारे क्या कर रहे हैं, एसएचएम परफॉर्म कर रहे हैं मीन पोजीशन पे। All vibrating particles have same amplitude and frequency. बोलो कोई भी पार्टिकल ऐसा है क्या कि ये फ्रूटी पीने गया है तो मैं इससे भी दूर जाऊं? नहीं, सब सिंक्रोनाइजेशन में है, मीन पोजीशन और दो एक्सट्रीम पोजीशन के बीच में ही सारे पार्टिकल्स वाइब्रेट कर रहे हैं। The phase changes from one particle to another, ये यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाती है बिकॉज स्टेशनरी वेव और इस वेव में ये डिफरेंस होता है। The phase changes from one particle to another, A extreme पे है तो बी मीन पे है, बी एक्सट्रीम में गया तो ए मीन पे है और सी एक्सट्रीम पे है, बरोबर। हर पार्टिकल अपना अपना मोशन कर रहा है एक दूसरे को देख के। सो यहाँ पर हर पार्टिकल का फेस क्या है, हर पार्टिकल का फेस यहाँ पर अलग अलग है। No particle permanently remains at rest, ये भी यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है बिकॉज स्टेशनरी वेव में इसका ऑपोजिट होता है। बोलो किसी का भी पप्पा यहाँ पर ऐसा है क्या कि उसने फ्रूटी नहीं पिलाई हो? कम ऑन, नहीं नहीं, देखो लास्ट तक आते आते डी भी फ्रूटी पी चुका है और अगर इसके बाद में मैं सिक्स्थ डायग्राम बनाऊंगा तो उसमें ई फ्रूटी पीने वहां से जाएगा। <clears throat> सो कोई भी पार्टिकल ऐसा तो नहीं है जो रेस्ट पे नहीं रहा हो। चलो fifth point, the particles attain maximum velocity when they pass through the mean position. मुझे एक बात बताओ, ऐसा तो नहीं लग रहा है ऑसिलेशन चैप्टर का अगर आपने One Shot देखा हो तो ये तो हम वहां पर पढ़ चुके हैं। मैंने आपको कंक्लूजन टेबल भी बना के दिखाया था, मैंने फॉर्मूला से भी दिखाया था कि जब मीन पोजीशन से पास होते हैं तभी वेलोसिटी मैक्सिमम होती है। माथेरान और महाबलेश्वर वाला एग्जाम्पल दिया था, है ना। During the propagation energy is transferred, there is no transfer of matter. ये तो आज के लेक्चर के स्टार्ट में ही मैंने बता दिया। सो आप देख सकते हो यहाँ पर बेसिक बेसिक सब चीजें मैंने यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट बता दी हैं। प्रोग्रेसिव वेव दो प्रकार की होती है, ट्रांसवर्स और लॉन्जिट्यूडनल। लेक्चर स्टार्ट ही यहाँ से किया था, उसके बाद ये यहाँ पर डेफिनेशन है हमारे दोनों वेव्स का, ठीक है। और ये मैकेनिकल वेव्स का डेफिनेशन भी मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। ओके, चलिए, सो बेसिकली यही हो जाता है हमारा यहाँ पर बेसिक फंडा वेव का। इनके डेफिनेशन में सिर्फ एक ही फर्क होता है, ट्रांसवर्स वेव में पार्टिकल वाइब्रेट करते हैं। अभी देखो दोनों वेव्स कहाँ जा रही हैं, सो, दोनों वेव्स में अज्यूम करता हूं कहाँ जा रही हैं, दोनों वेव्स में अज्यूम करता हूं राइट साइड जा रही हैं। कहाँ जा रही हैं, दोनों वेव्स जा रही हैं मेरी यहां से राइट साइड। ओके, अच्छा, ट्रांसवर्स वेव में क्या होता है, ट्रांसवर्स वेव में तो आप लोगों ने देख लिया पार्टिकल ऐसे ऊपर नीचे वाइब्रेट करते हैं, तो ट्रांसवर्स वेव में पार्टिकल वाइब्रेट करते हैं परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। कौन से डायरेक्शन में वाइब्रेट करते हैं, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। सो देखो डेफिनेशन में बिना पढ़ के बता सकता हूं क्योंकि ये बेसिक है। In transverse wave particles of the wave, जिसको हिंदी में कहूंगा वेव के particles, vibrate in a direction perpendicular to the direction of propagation of wave, है ना। किसको परपेंडिकुलर, जो प्रोपोगेशन ऑफ वेव का डायरेक्शन है उसको परपेंडिकुलर। एंड लॉन्जिट्यूडनल में क्या होता है, लॉन्जिट्यूडनल में यहाँ पर लॉन्जिट्यूडनल वेव में पार्टिकल्स मेरे ऐसे वाइब्रेट करते हैं। ओके, कैसे वाइब्रेट करते हैं, लॉन्जिट्यूडनल में वेव डायरेक्शन ऐसे पार्टिकल्स वाइब्रेट करते हैं, यानी पैरेलल वाइब्रेट करते हैं। सो यहाँ पर डेफिनेशन में हमारे पैरेलल वर्ड का इस्तेमाल कहीं ना कहीं हो जाएगा, या फिर along the direction of wave. ठीक है, चलिए, सो यही हो जाता है हमारा बेसिक सा फंडा। इसके बाद डिस्कस करते हैं द वेव इक्वेशन। ये वेव इक्वेशन जो एक्चुअल ओरिजिन है, इसका ओरिजिन होता है क्लास 11th साउंड चैप्टर में। कहां पर इसका ओरिजिन होता है, एक्चुअल इसका ओरिजिन हो जाता है क्लास इलेवेंथ साउंड में अगर कोई भी मेरे MHTCET course में जिंदगी में कभी भी एनरोल होगा या अभी एनरोल है, आप लोगों ने देखा होगा MHTCET का सिलेबस मैं मेरे बैच में हमेशा साउंड से स्टार्ट करता हूं, because अगर आपको इक्वेशन का ओरिजिन नहीं पता है, आप ऑसिलेशंस को भी अच्छे से प्रॉपरली नहीं समझ पाओगे, और ये वाला चैप्टर तो बाउंसर ही जाएगा कि ये आया कहाँ से। सो इसका एक्चुअल ओरिजिन हो जाता है साउंड चैप्टर में, और यही रीजन है टेक्स्ट बुक वालों ने इतना ज्यादा थियरी एक्स्ट्रा भर भर के दिया है ताकि आपको कमी महसूस ना हो। चलिए, वाई का मतलब क्या होता है? वाई का मतलब होता है वेव का वाई एक्सिस में कितना डिस्प्लेसमेंट है। वेव मेरी यहां पर है सो उसका वाई कोऑर्डिनेट क्या है, वेव मेरी यहां पर है तो उसका वाई कोऑर्डिनेट क्या है। सो वाई का मतलब हो जाता है वाई एक्सिस में उसका डिस्प्लेसमेंट कितना है। ए का मतलब क्या होता है? ए का मतलब होता है एम्पलीट्यूड, कि मेरी वेव का टोटल एम्पलीट्यूड कितना है। एम्पलीट्यूड का मतलब क्या होता है कि मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कितना है उसका। जैसे कि इस सिचुएशन में मैं बता दूं आपको, ये वाला जो पॉइंट है दिस इज बेसिकली एम्पलीट्यूड, है ना, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट के एक्स एक्सिस से मैक्सिमम मेरी वेव कितना यहाँ पर ऊपर जा सकती है, उसको हम कहते हैं एम्पलीट्यूड। साइन क्या होता है? साइन तो हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, जो हार्मोनिक, जो हमने ऑसिलेशंस में पूरा का पूरा पढ़ा। चलिए, x का मतलब क्या होता है? x का मतलब होता है कि वेव इक्वेशन मेरी x axis में कहाँ पहुंची है। अगर यहाँ पहुंची है x axis में तो ये हो जाएगा x distance, है ना। सो x में भी y में भी। सो देखो वेव हमारा यहाँ पर टू डायमेंशनल मोशन हो जाता है। कैसा मोशन हो जाता है? वेव का मोशन हमारा यहाँ से टू डायमेंशनल मोशन हो जाता है। टी का मतलब होता है आप कौन से समय पे पूछ रहे हो, कैसे घर वाले फोन करते हैं कहाँ पहुंचा, सो कहाँ पहुंचा, कितने बजे कहाँ पहुंचा, है ना। सो स्मॉल टी का मतलब होता है इंस्टेंटेनियस टाइम, जिस समय पे आप जानना चाहते हो कि मेरी इक्वेशन क्या है। अगर मैं बोलूं टी 9 बजे, सो 9 बजे वाई, वाई कोऑर्डिनेट कितना है, 9 बजे एक्स कोऑर्डिनेट कितना है। सो टी सम में गिवन होता है कि इतने बजे मुझे बताओ, ये सब चीजें यहाँ है। एंड ओमेगा मुझे नहीं लगता है बताने की जरूरत है, ओमेगा पूरे फिजिक्स में फिक्स होता है हमारा टू पाई बाई टी के बराबर। और के क्या होता है? के होता है हमारा वेव नंबर। के क्या हो जाता है? के हमारा हो जाता है यहाँ पर वेव नंबर। के क्या होता है? के होता है हमारा वेव नंबर। के की वैल्यू क्या हो जाती है? के की वैल्यू यहाँ से हो जाती है टू पाई डिवाइडेड बाय यहाँ पर लैम्डा के बराबर। क्या हो जाती है? Two pi divided by lambda के बराबर। सो के का भी वो होता है कि एक मीटर में कितनी वेव्स आ सकती हैं। अगर कोई मुझसे पूछे के का डेफिनेशन क्या है, सो बेसिकली एक मीटर में कितनी वेव्स आ सकती हैं, ऐसा करते करते हम यहाँ पर चीजों को डिफाइन करते हैं, ठीक है। सो ये हो जाता है हमारा यहाँ पर के का कॉन्सेप्ट। चलिए अब फाइनली स्टार्ट करते हैं चैप्टर का मेजर पार्ट। अभी तक हमने जो भी किया बेसिक्स था, तो जिन भी स्टूडेंट्स को कॉन्फिडेंस नहीं होता है, I hope अभी आपको कॉन्फिडेंस आया होगा। अब फाइनली स्टार्ट करते हैं जो कॉन्सेप्चुअल पार्ट है। यहाँ पर पहला पहला part, reflection of a transverse wave.
चलिए, सो रिफ्लेक्शन समझने से पहले हम दो प्रकार के मीडियम समझ लेते हैं। सो पहला पहला मीडियम हो जाता है रेयरर मीडियम। रेयरर मीडियम की बात करूं तो हमारा एयर सबसे बेस्ट एग्जांपल है for the rarer medium. Rarer medium का मतलब क्या होता है? रेयरर मीडियम, रेयरर पार्टिकल्स यहाँ पे रेयरली पाए जाते हैं। सो एक मीनिंग वो भी होता है। अगर पार्टिकल्स दूर दूर पाए जा रहे हैं, रेयर पाए जा रहे हैं, सो रेयरर मीडियम बहुत ज्यादा कमजोर होता है। क्या होता है? रेयरर मीडियम बहुत ज्यादा कमजोर होता है as compare to the denser medium. Denser medium, घने जंगल, घने जंगल का मतलब क्या होता है? घने डेंस फॉरेस्ट, आपने सुना होगा स्कूल में। सो बेसिकली यहाँ पर सारे के सारे पार्टिकल्स क्या होते हैं? सारे के सारे पार्टिकल्स यहाँ पर भर भर के पाए जाते हैं ना। सब में स्पेसिंग कम होता है, कंपैक्टली स्पेस होते हैं, एकदम एकदम आसपास होते हैं, तो ऑब्वियसली बात है ये वाला मीडियम हमारा हो जाता है स्ट्रॉन्गर मीडियम। बिकॉज हम पढ़ रहे हैं रिफ्लेक्शन, तो हमें बार बार वही पढ़ना है कि रेयरर से डेंसर, डेंसर से रेयरर, और टेक्स्ट बुक में कुछ चीजें ओवर कर दी हैं, ओवर, तो जरूरी नहीं है आप as it is word by word वही चीजें फॉलो करें। यहाँ पर मैं मिनिमल कॉन्सेप्ट बता रहा हूं आप सब स्टूडेंट्स, बिकॉज ये लेक्चर सारे टाइप के स्टूडेंट्स देखते हैं, तो आप पहले वो सब देखें और उसके बाद टेक्स्ट बुक में से आप जितना एड ऑन करना चाहते हैं इस टॉपिक के लिए कर सकते हैं। सो कंसीडर करते हैं लेफ्ट हैंड साइड है मेरा रेयरर मीडियम। रेयरर मीडियम का मतलब है यहाँ पर, अ, लेफ्ट साइड का जितना भी पार्ट है मेरा रेयरर मीडियम है। सो यहाँ पर मीडियम क्या है? सो यहाँ पर मीडियम मेरा स्ट्रिंग है। मीडियम क्या है यहाँ पर? मेरी रस्सी ही मेरा मीडियम है। ओके, और यहाँ पर क्या है? यहाँ पर मेरा डेंसर मीडियम वॉल है। डेंसर मीडियम क्या है यहाँ पर? डेंसर मीडियम मेरा यहाँ पर वॉल है। सो बेसिकली दो प्रकार के मीडियम हमने क्या किए हैं यहाँ पर, अ, देखे हैं। सो एक मीडियम यहाँ पर मेरा स्ट्रिंग है, ओके, और दूसरा मीडियम क्या है? दूसरा मीडियम मेरा यहाँ पर वॉल है। ओके जी, कभी-कभी हम स्ट्रिंग के जगह एयर भी बोलते हैं कई बुक्स में, सो ऐसा भी कहा जाता है। सो डिपेंड करता है आप कौन से वे से लिख रहे हो चीजों को। चलिए, सो यहां से क्रेस्ट आया है ना, यहां से क्या हुआ? यहां से क्रेस्ट आया। सो जब यहां से क्रेस्ट आएगा, सो क्रेस्ट का मतलब क्या होता है? क्रेस्ट का मतलब होता है सारे के सारे पार्टिकल्स कहाँ जाना चाहते हैं? सारे के सारे पार्टिकल्स ऊपर जाना चाहते हैं। सारे के सारे पार्टिकल्स कहाँ जाना चाहते हैं? सारे के सारे पार्टिकल्स यहाँ पर ऊपर जाना चाहते हैं। सो वेव क्या होती है? वेव होती है एनर्जी, एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, राइट, है ना। सो जब ये पार्टिकल्स यहां पर आकर के पहुंचेंगे, है ना, जब मेरा सिचुएशन कुछ इस प्रकार से पहुंचेगा, जब मेरे पार्टिकल्स यहां पर जाके पहुंचेंगे तो मेरे पार्टिकल्स क्या बोलेंगे? मेरे पार्टिकल्स दीवार को बोलेंगे चल ऊपर आ। मेरे पार्टिकल्स दीवार को क्या बोलेंगे? मेरे पार्टिकल्स दीवार को बोलेंगे चल ऊपर आ, है ना। सो अभी कोई छोटा सा आदमी है तीस किलो का, और वो सौ किलो के आदमी को ऐसा करे चुटकी बजा के, इधर आ। <laughs> तो मुझे बताइए 100 किलो का आदमी ऐसा ऐसा करके जाएगा कि बजा के देगा उसको? तो यहाँ पर भी सेम सिचुएशन होता है। ये बेचारे रेयर मीडियम के पार्टिकल डेंसर मीडियम के पार्टिकल्स को बोलेंगे चल ऊपर हो, डेंसर मीडियम उधर ही उसको फाइट मार के देगा। सो बेसिकली क्रेस्ट बन के आया था, यहाँ पर क्या हो गया, क्रेस्ट बन के आया था, यहाँ पर ट्रफ हो गया। क्या हो गया यहाँ पर, क्रेस्ट बन के आया था, ट्रफ बन के गया, फेस चेंज यहाँ पर हो गया पाई रेडियन का, या फिर आप कह सकते हो, अ, 180 डिग्री का यहाँ पर फेस चेंज बेसिकली हो गया। अब जो मैंने कहा, मैंने मस्ती में नहीं कहा, सीरियसली कहा। यहाँ पर न्यूटन का लॉ है, action is equals to the reaction. Crest क्या बोल रहा था, क्रेस्ट बोल रहा था चलो ऊपर चलो, चलो ऊपर चलो। डेंसर मीडियम को कुछ फर्क पड़ा ही नहीं। अब ओशन है, ओशन है ना, समुद्र है, मैं उसमें से एक बाल्टी निकाल के आऊँ और समुद्र को बोलूं देख एक बाल्टी लेके गया तेरे में से, क्या किया तूने, कुछ भी नहीं पड़ेगा फर्क, वो एक अगले वेव में मेरे मुंह पे पानी आके गिरेगा। सो क्रेस्ट बोल रहा था दीवार को कि चलो ऊपर जाओ, एक्शन रिएक्शन क्या हो गया, दीवार ने बोला मैं ऊपर नहीं जाऊंगा, चल तू नीचे जा। So that is basically the concept of reflection of transverse wave, जब वो रेयरर से डेंसर मीडियम पे आ रहे हैं। ठीक है, पतला आदमी मोटे आदमी से जाएगा, सो ऑब्वियसली पिट के ही आएगा। सो यहाँ पर वही सिचुएशन हो रही है। चलिए अब दूसरी सिचुएशन यहाँ पर डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम, सो डेंसर से रेयरर मीडियम, ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा। अगर मेरा क्रेस्ट यहाँ पर गया है, है ना, सो कुछ होगा ही नहीं, रेयरर मीडियम में कैपेसिटी ही नहीं है। रेयरर मीडियम में क्या है, रेयरर मीडियम में कैपेसिटी ही नहीं है। सो बेसिकली क्रेस्ट ही यहाँ से वापस आ जाएगा। क्या हो जाएगा, यहाँ से क्रेस्ट ही यहाँ से वापस भी आ जाएगा। ठीक है, so as simple as that. Actual में ऐसा नहीं होता है, मैं आपको एक बात बता दूं, एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है जो यहाँ पर हम इतना सिंपल वे में कह रहे हैं, रियलिटी में ऐसा नहीं होता है। रियलिटी में हमेशा ट्रांसमिशन होता ही है, ये चीज को ध्यान में रखो आप। रियलिटी में क्या होता है, रियलिटी में एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एनर्जी ट्रांसमिशन होता ही है। अब ये यहाँ पे डेंसर मीडियम है, ये यहाँ पे रेयर मीडियम है, समझो ये फिर हेरा फेरी की वो वाली दीवार है जो सिर्फ पोस्टर से बनी हुई है, है ना, दोनों कमरों के बीच में जो दीवार थी पोस्टर से बनी हुई है। ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर क्या होगा, जब ये वेव मेरी आगे की तरफ आएगी तो यहाँ पर इसका मेजोरिटी पार्ट ट्रांसमिट हो जाता है। अगर ये 100% वेव थी, है ना, 100% वेव थी, तो 80% वेव रेयरर मीडियम में घुस जाती है हमारी, क्योंकि रेयरर मीडियम में दम ही नहीं है, है ना, सो दरवाजा खोल के घुस जाती है, है ना। जैसे फिर हेरा फेरी में जब उनको पता चला कि अरे सारे बॉक्सेस इधर पड़े हैं, सारी बैग्स इधर पड़ी है, पोस्टर फाड़ के चले गए थे, 80% ट्रांसमिशन हो जाता है और 20% यहाँ पर हमारा रिफ्लेक्शन होता है। क्या होता है? आइडियली स्पीकिंग 20% यहाँ पर रिफ्लेक्शन होता है। तो जो लोग जेई नीट का तैयारी कर रहे हैं, एंट्रेंस एग्जाम सीईटी का तैयारी कर रहे हैं, तो ये सब चीजें जान लो। ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, उतना ज्यादा है नहीं, बट स्टिल टेक्स्ट बुक में ऐसा क-, कम पूरा वो दे दिया है। टेक्स्ट बुक में एक और चीज बोली है कि यहाँ पर रिंग है। अरे रिंग बोलने का क्या जरूरत था, तुम सीधा ये बता सकते थे ना कि ये ट्रांसमिट हो जाएगा। सो टेक्स्ट बुक में क्या बोला है कि यहाँ पर अगर रिंग पड़ी है सो रिंग ऊपर हो जाएगी, है ना, पर क्रेस्ट क्रेस्ट बन के ही वापस आएगा। रिंग ऊपर हो जाएगी से उनका बेसिक मतलब वही था कि कुछ एनर्जी ट्रांसमिट हो जाएगी। तो मैं आपको सारांश बना के दे रहा हूं, वो सारांश याद रखो एंट्रेंस एग्जाम तक, और कोई चीज याद करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर मेरा क्रेस्ट आया, 100% था एनर्जी, कुछ एनर्जी यहाँ से ट्रांसफर हो जाएगी, सो 80% यहाँ पर मेरा निकल गया, है ना, क्रेस्ट यहाँ से निकल गया 80% और 20% यहाँ से वापस आएगा। सो because 20% वापस आएगा तो यहाँ से वो छोटा बनेगा। क्या बनेगा यहाँ पर? छोटा बनेगा, है ना। सो यही हो जाता है हमारा एक्चुअल कॉन्सेप्ट जो टेक्स्ट बुक वाले बेचारे बोलना चाह रहे थे, ठीक है। सो ये कब वैलिड है? ये वैलिड है जब हम जा रहे हैं डेंसर से रेयरर मीडियम। कहाँ से कहाँ जा रहे हैं? हम जा रहे हैं डेंसर से रेयरर मीडियम। अभी यही उन्होंने फिर दूसरा एग्जांपल देके बताया है, थर्ड वाला डायग्राम कितना गंदा है वो, कि एक मोटी वायर है एक पतली वायर है, उसमें यही किया है, ध्यान से एक बार पढ़ के देखना। चलिए आ जाते हैं, डिस्कस करते हैं यहाँ पर reflection of a longitudinal wave. So आपको पता है लॉन्जिट्यूडनल वेव बनी हुई है दो हिस्सों से, जिसका एक हिस्सा हो जाता है यहाँ पर कंप्रेशन, दूसरा हिस्सा हो जाता है यहाँ पर रेयरफ्रैक्शन। वही बात है, अभी यहाँ पर तो रेयरर मीडियम एयर ही है, because sound में तो एयर ही हमारा रेयरर मीडियम बन के काम करता है, और डेंसर मीडियम क्या है? डेंसर मीडियम यहाँ पर हमारी वॉल है। डेंसर मीडियम क्या है यहाँ पर? हमारी वॉल है। कंप्रेशन आया, बरोबर, डेंसर मीडियम में इतने सारे मॉलिक्यूल से कुछ कर ही नहीं पाएगा कंप्रेशन। अब एक बेसिक सा एग्जांपल देता हूं, समझो यहाँ पर चार पांच लड़के हैं, क्या है यहाँ पर चार पांच लड़के हैं। पहला पहला लड़का है यहाँ पर समझो अनिकेत नाम का। अनिकेत यहाँ से भागा, दीवार को धक्का देने का कोशिश किया, कुछ नहीं हुआ। अनिकेत के पीछे अथर्व है, अथर्व यहाँ से भागा, दीवार को धक्का देने का कोशिश किया, कुछ नहीं हुआ। अथर्व के पीछे समझो एक और लड़का है सुमित नाम का, सुमित यहाँ से भागा, दीवार को धक्का दिया, कुछ नहीं हुआ। उसके पीछे एक और लड़का है समझो, आ, एक तो नाम भी सोच के लेना पड़ता है, एक बार मैंने नाम ले लिया था और वो यूट्यूब पे टीचर निकला था <laughs> है ना, फिर लोगों ने बोला जानबूझ के, जानबूझ, अरे भाई ठीक है कोई भी एक लड़का है, चौथा <laughs> लड़का है यहाँ वहाँ सच में, सो मेरा ध्यान भी नहीं, ऐसे ही नाम ले लिया मैंने, उसके बाद पता चला वो भी एडुकेटर है। सो बेसिकली यहाँ पर चार प्रकार के लोगों को यहाँ पर धक्का दिया है चारों ने, क्या होगा, चार लोग दीवार हिला पाएंगे क्या? नहीं।
उल्टा क्या होगा, इसी सेक्शन में भीड़ जमा हो जाएगी। क्या हो जाएगी, ये लोग एक दूसरे के ऊपर जाके गिरेंगे, उसी सेक्शन में भीड़ जमा हो जाएगी। सो कंप्रेशन गया था, कंप्रेशन ही यहाँ से वापस आएगा, because denser medium को कोई हिला नहीं सकता है, डेंसर मीडियम को कोई नहीं हिला सकता है। So compression is reflected as a compression. Okay, चलिए पढ़ते हैं दूसरी चीज। यहाँ पर डेंसर मीडियम से जब हम रेयरर मीडियम में जाएँगे, बोलो वापस से फिर हेरा फेरी का वही दीवार इमेजिन करो, फिर हेरा फेरी का वही दीवार इमेजिन करो जो कि एक पोस्टर से बनी हुई है। सो क्या होगा, जैसे ही मैं यहाँ पर पार्टिकल्स को भेजूँगा, ये दीवार तो मेरी रेयरर है, है ना। रेयरर में क्या है, रेयरर में कुछ कैपेसिटी है ही नहीं। <coughs> रेयरर के मॉलिक्यूल्स कैसे होते हैं, रेयरर के मॉलिक्यूल्स इतने दूर दूर होते हैं। क्या हो जाएगा, मेरी दीवार से यहाँ पर चीजें चीर फाड़ के निकल जाएँगी। क्या हो जाएगा, दीवार से मेरी चीर फाड़ के चीजें निकल जाएँगी। अब ये चीज हमारे साथ रोज होती है। अभी मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, मेरे आसपास दीवार है, तो अभी जो मैं बात कर रहा हूँ, क्या ऐसा है क्या कि बाजू वाले रूम्स में आवाज ही नहीं पहुँच रहा है? नहीं, बाजू में तो आवाज पहुँच रहा है, भले कम पहुँच रहा होगा, है ना, पर पहुँच तो रहा है। तो यहाँ पर क्या हो गया, जो कंप्रेशन आया था उसमें से समझो ये वाली लाइन और समझो ये वाली लाइन क्या हो गई, ये दोनों लाइंस यहाँ से ट्रांसमिट हो गई। क्या हो गई, दो लाइंस यहाँ से ट्रांसमिट हो गई। अब चार लोग आए थे, चार में से दो ट्रांसमिट हो गए, सो दो यहाँ पे रह गए, तो यहाँ पर खालीपन हो गया। सो हम क्या कहते हैं, कंप्रेशन गया था, है ना, कंप्रेशन गया था, वापस कौन आया, सो वापस यहाँ से आया मेरा रेयर फ्रैक्शन। कौन आया, वापस यहाँ से आया मेरा रेयर फ्रैक्शन, because यहाँ पर क्या हो गया, because यहाँ पर हो गया ट्रांसमिशन ऑफ साउंड। क्या हो गया, यहाँ पर हो गया ट्रांसमिशन ऑफ साउंड। सो मुझे नहीं लगता है ये हैवी है टॉपिक थोड़ा सा भी, स्टूडेंट्स कंफ्यूजिंग लगता है, टेक्स्ट बुक के डायग्राम्स और कंफ्यूजिंग है। इनकेस जिसको नहीं समझाओ पिछले छह मिनट एक बार वापस देख लेना, कोई बड़ी बात यहाँ पर नहीं है। मैं कंक्लूड कर देता हूं। रेयरर से डेंसर, डेंसर धक्का मार के देगा, सो क्रेस्ट गया, धक्का मार के दिया, मार खाया क्रेस्ट ने, ट्रफ बन के आया। डेंसर से रेयरर, रेयरर मीडियम में दम ही नहीं है, क्रेस्ट आया हंड्रेड परसेंट घुस गया ट्रफ में, ओ क्रेस्ट आया हंड्रेड परसेंट डेंसर मीडियम से घुस गया रेयरर मीडियम में, और रेयरर मीडियम में इतना तो हिम्मत है नहीं कि उसको मार के उल्टा करके भेजे, तो यहाँ पर शिट गलत बन गया डायग्राम, शायद ओके, सो यहाँ पर गलत बन गया, सो यहाँ से कन्वर्जन होगा ही नहीं थोड़ा सा भी, ओके उल्टा बन गया मुझसे, उल्टा ही बन गया, सो बेस वापस उल्टा बन गया। अरे <laughs> लगता है एक्चुअली समय हुआ है रात के साढ़े चार बज गए हैं, सो लगता है नींद आना शुरू हो गई है। सो बेसिकली यहाँ पर कन्वर्जन पॉसिबल ही नहीं है, my bad, क्योंकि रेयरर मीडियम कुछ नहीं कर सकता है, राइट, रेयरर मीडियम यहाँ पर कुछ नहीं कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर क्या हुआ, कंप्रेशन था, धक्का दे रहे थे, चार लोग दीवार को नहीं हिला सकते हैं, सो वो उल्टा भीड़ जमा हो गई, सो कंप्रेशन गया, कंप्रेशन आया, एंड फाइनली यहाँ पर क्या है, फाइनली यहाँ पर रेयरर मीडियम से दीवार फाड़ के ये लोग निकल जाएँगे। चार लोग आए थे, दो चले गए, सो खुद ब खुद यहाँ पर क्या हो गई, भीड़ खाली, सो कंप्रेशन वापस आया एज अ रेयर फ्रैक्शन।
फाइनली स्टार्ट करते हैं द मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, जिसके बाद हमारा derivations का पार्ट यहाँ पर स्टार्ट होगा, द कॉन्सेप्ट ऑफ सुपरपोजिशन। क्या है कॉन्सेप्ट का नाम? The concept of superposition. Superposition her chapter में है, अगर आप ध्यान से देखो, ग्रेविटेशन में है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में है, वेक्टर्स में है, न्यूटन के लॉज में है, लॉज ऑफ मोशन में है, साउंड चैप्टर में है, काफी सारे चैप्टर्स हो गए, राइट। सो मोस्टली चैप्टर्स में लगता है Superposition of wave लगता है, सुपरपोजिशन ऑफ चार्जेस लगता है, सुपरपोजिशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लगता है, पोटेंशियल, पोटेंशियल के बारे में भी हम देखते हैं क्या होता है सुपरपोजिशन का मतलब। एग्जाम्पल तौर पे मेरे पास यहाँ पर एक रूम है, क्या है मेरे पास यहाँ पर एक रूम। अगर मेरे पास यहाँ पर एक रूम है, सो बेसिकली इस रूम में अगर मैंने एक येलो कलर की लाइट लगा दी है, क्या कर दिया है एग्जाम्पल तौर पे इस रूम में मैंने यहाँ पर येलो कलर की लाइट लगा दी है, वो लाइट यहाँ से लेके यहाँ तक मुझे रोशनी दे रही है, है ना। वो लाइट क्या कर रही है, वो लाइट यहाँ से लेके यहाँ तक मुझे रोशनी जितना रीजन मैंने बनाया है यहाँ पे दे रही है। अब मैंने क्या किया, अब मैंने यहाँ पर दूसरी light same company same brand की लगा दी, है ना, सेम कंपनी सेम ब्रांड की क्या कर दिया मैंने यहाँ पर दूसरी लाइट लगा दी। अब मुझे बताइए पहली वाली लाइट को जेलसी महसूस होगी क्या? कम ऑन, जलन महसूस होगी पहली वाली लाइट को कि ये बंदा दूसरी लाइट मेरे होते हुए कैसे लाया। सो लाइट का जेंडर नहीं होता है फॉर्चुनेटली, सो जेलसी इश्यूज भी नहीं होंगे, जैसे हमने जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स में देखा। सो ये वाली लाइट भी उतना ही लाइट यहाँ से देगी, है ना, ये वाली लाइट भी क्या करेगी, उतनी ही लाइट यहाँ से रेडिएट करेगी। अब मुझे बताओ बीच वाले रीजन में ऐसा नहीं लग रहा है लाइट दोनों के वजह से आ रही है, है ना। बीच वाले रीजन में क्या हो रहा है, सो बीच वाले रीजन में लाइट दोनों के वजह से आ रही है। सो बीच वाले रीजन में क्या होगी, ज्यादा लाइट होगी। बीच वाले रीजन में क्या होगी, ज्यादा लाइट होगी। इसी को कहते हैं हम concept of constructive interference. Constructive, कुछ अच्छा हुआ, इंटरफेरेंस दो दखल अंदाजी। इंटरफेरेंस अगले चैप्टर में हमें भर भर के पढ़ना है और यहाँ पर भी पढ़ना है, नो डाउट। सो इसी को हम कहते हैं constructive interference. The principle that, पढ़ा लेता हूं नहीं तो फिर कमेंट आता है आप डेफिनेशंस नहीं कराते हो, देख लो। When two और मोर वेव्स ओवरलैप, है ना, जब दो वेव्स एक दूसरे के साथ भिड़ जाएंगी, इंटरफेयर करेंगी, the resulting disturbance is equal to the algebraic sum of the individual disturbances। ठीक है, अगर पहले वाले की इंटेंसिटी थी 5, दूसरे की इंटेंसिटी थी 5, 5 प्लस 5 हो जाएगा यहाँ पर 10 के बराबर अलजेब्रिक सम यहाँ पर होगा। अब दखल अंदाजी दो प्रकार से हो सकती है। इंटरफेरेंस कितने प्रकार का होता है? इंटरफेरेंस यहाँ पर होता है हमारे दो टाइप का। पहला हो जाता है यहाँ पर हमारा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, दूसरा यहाँ पर हो जाता है हमारा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस।
कंसीडर करते हैं इसके क्रेस्ट का एम्पलीट्यूड है प्लस टू, कंसीडर करते हैं इसके भी क्रेस्ट का एम्पलीट्यूड है प्लस टू, इसका ट्रफ है माइनस टू, इसका ट्रफ है माइनस टू। क्रेस्ट के ऊपर क्रेस्ट गिरा, ट्रफ के ऊपर यहाँ पर ट्रफ गिरा। बोलो इन दोनों को ऐड करूं, ऐसा नहीं लग रहा है crest plus crest two plus two हो जाएगा यहाँ से फोर, है ना, माइनस टू माइनस टू हो जाएगा यहाँ से माइनस फोर। ध्यान से देखो रिजल्टेंट वेव क्या है, रिजल्टेंट वेव है मेरी algebraic sum of the previous two waves, है ना। एज सिंपल एज that. अरे सिंपल है यार, तुमको पांच रुपया दिया फिर दो रुपया दिया, सात रुपया हुआ, सुपरपोजिशन है वही। ओके, पांच रुपया दिया प्लस दो रुपया दिया, सात रुपया, सुपरपोजिशन है। अभी इसी में पांच रुपया दूं, पांच रुपया लूं, वो भी सुपरपोजिशन है, बरोबर। Algebraic sum, what is superposition? Algebraic sum of the individual disturbances, जो इंडिविजुअल चीजें हो रही है उसका बेसिकली क्या है, ये हमारा अलजेब्रिक यहाँ पर सम है। अब डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का मतलब क्या है, वापस से वही दो वेव कंसीडर करो, प्लस टू माइनस टू, और सॉरी सॉरी मैं एक हाँ plus two minus two, trough हमेशा नेगेटिव होता है, सो यहाँ पर ये क्रेस्ट है ऊपर तो ये प्लस टू और ये ट्रफ यहाँ पे माइनस टू। बोलो एडिशन क्या मिलेगा, एडिशन यहाँ से हमें मिलेगा जीरो के बराबर। एडिशन क्या मिलेगा, एडिशन यहाँ से हमें मिलेगा जीरो के बराबर। ओके, डिस्ट्रक्टिव विनाश हो गया। ओके, सो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के एग्जांपल्स यूजुअली लोग नहीं बता पाते हैं, कंस्ट्रक्टिव का तो कोई भी बता लेता है एग्जांपल, बट डिस्ट्रक्टिव के एग्जांपल्स नहीं बता पाते हैं लोग। सो डिस्ट्रक्टिव हम यूज करते हैं म्यूजिक इंडस्ट्री में। ओके, डिस्ट्रक्टिव कहाँ यूज करते हैं, यूज करते हैं म्यूजिक इंडस्ट्री में, बहुत ज्यादा यूज करते हैं, म्यूजिक एडिटिंग में हम बहुत ज्यादा यूज करते हैं। सो बेसिकली आपको पता होगा दो प्रकार से हम साउंड को सुनते हैं, एक होता है हमारा लेफ्ट साइड, एक होता है हमारा राइट साइड। अगर आप हेडफोन्स यूज करते हैं तो आपको पता होगा साउंड लेफ्ट साइड से भी आता है, साउंड राइट साइड से भी आता है। सो, जब भी हम कैरियोके बनाते हैं, ओके, आपने सुना होगा आपके डैड या आप लोगों को ऐसा कैरियोके गाने का मन होता होगा, राइट। सो कैरियोके में क्या होता है, कैरियोके में सिंगर का आवाज गायब होता है, बाकी म्यूजिक एज it is रहती है। तो हम लोग क्या करते हैं, दो ट्रैक लेते हैं, एक लेफ्ट वाला ट्रैक लेते हैं, एक राइट वाला ट्रैक लेते हैं। अभी मैं क्या कर दूंगा, ये वाले ट्रैक पे एक इफेक्ट लगा दूंगा जिसका नाम होता है इन्वर्ट इफेक्ट। क्या इफेक्ट लगा दूंगा, इस वाले ट्रैक पे एक इफेक्ट लगा दूंगा जिसका नाम होता है यहां से इन्वर्ट इफेक्ट। सो इन्वर्ट में क्या हो जाएगा, इन्वर्ट में ये वाला ट्रैक मेरा यहां से रिवर्स हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इन्वर्ट हो जाएगा, यहाँ से ये वाला ट्रैक मेरा ऐसा हो जाएगा। और जब मैं लेफ्ट और राइट कान को यहाँ से मिक्स करूंगा, बोलो सिंगर का आवाज क्या होगा, कम ऑन, सो सिंगर का आवाज आता ही नहीं है, सिंगर का आवाज यहाँ से ट्रिम हो जाता है। सो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हम साउंड को यूज करके करके हम कर सकते हैं। ओके, चलिए इंस्टाग्राम पे मेरे कई कैरियोके पे गाए हुए गाने हैं, आप चाहो तो चेकआउट कर सकते हो। चलिए स्टार्ट, कैरियोके पे अपलोड नहीं किया है शायद, पियानो वाले है एक आधा तो फॉर श्योर है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम एम्पलीट्यूड ऑफ, अच्छा वहां पर आ रहा है क्या इंक बार बार <laughs> चलिए, so amplitude of resultant wave produced due to superposition. Oscillations chapter में मैंने आपको बताया था, आज वापस बता रहा हूं, जो भी derivations हम करते हैं उसका हमारा उद्देश्य ये होता है कि जो फाइनल आंसर आ रहा है, फाइनल आंसर भी हमारा उसी के सिमिलर आए। ऐसा नहीं कि मैंने सॉल्व किया, स्टार्ट किया था वेव इक्वेशन से और आंसर आया मेरा derivative of f of x of log of tan of sec of x. ऐसा नहीं चाहिए होता है। जब भी हम कोई डेरिवेशन स्टार्ट कर रहे हैं, ये उम्मीद रखते हैं कि हमारा फाइनल आंसर भी उसी के आसपास कुछ नजर आए। ओके, तो ये जो डेरिवेशन है ऑसिलेशंस में हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अगली जो डेरिवेशन है वो भी ऑसिलेशंस में हम ऑलरेडी कर चुके हैं, बहुत ज्यादा सिमिलर डेरिवेशन है। मेरे कहने का मतलब है लॉजिक बहुत ज्यादा सेम है और इस डेरिवेशन का तो फाइनल आंसर भी सेम है। ये फाइनल आंसर हमारा composition of two S H M में ऑलरेडी हम सेम कर चुके हैं। चलिए कंसिडर करता हूं मेरे पास दो वेव है। सो ये है पहली वेव, है ना। सो ये पहली वेव की इक्वेशन है y one is equal to A one sine of omega t. Consider करता हूं मेरे पास दूसरी वेव है, पर मुझे बताओ जिंदगी इतनी ज्यादा आसान है क्या कि एक का क्रेस्ट हमेशा दूसरे के क्रेस्ट के नीचे मिले? जिंदगी इतनी आसान नहीं है मेरे दोस्त। अभी अभी वर्ल्ड कप हारा है हमने, राइट। कभी भी ओवर कॉन्फिडेंस आ जाए लाइफ में, कभी भी तुमको लगे कि जो मैं सोचूंगा वही होगा, वर्ल्ड कप का सिचुएशन याद करो। किस्मत, कर्म, बहुत सारे फैक्टर्स साथ में होते हैं हार्ड वर्क के साथ। ओके, तो कभी भी नम्र रहना सीखो। वर्ल्ड कप अभी अभी हारे, मूव ऑन ही नहीं हो रहा है मेरा, मैं क्या करूं। चलिए मूड खराब कर दिया आपका भी। सो बेसिकली जरूरी नहीं है एक के नीचे ही दूसरा यहाँ पर क्रेस्ट है, हो सकता है दूसरा क्रेस्ट मेरा यहाँ से चालू हो, है ना, कुछ भी हो सकता है, दूसरा क्रेस्ट यहाँ से चालू हो। सो बेसिकली कुछ भी फेज डिफरेंस यहाँ पर इनिशियल फेज में फर्क हो सकता है, ठीक है। सुपरपोजिशन यहाँ पर क्या लिखोगे, ड्यू टू या according to superposition principle, English में लिखना है। कई लोगों की फिजिक्स derivations ऐसा लगता है कि मैथ्स का पेपर उठा लिया है, तो मैं आपको बताऊं जो भी स्टेप आप कर रहे हो एक दो एक दो शब्द इंग्लिश में लिखते रहो, फील आना चाहिए कि इंग्लिश का पेपर चल रहा है, ठीक है, और फील आना चाहिए फिजिक्स का पेपर चल रहा है, नहीं तो ऐसा लगता है मैथ्स का पेपर है। चलिए क्या किया, दोनों को यहाँ पर ऐड किया, बोलो ये इक्वेशन ऐसा नहीं लग रहा है sine of A plus B के बराबर है।
कम ऑन, है ना, sine of A plus B के बराबर। Sine of A plus B क्या होता है? होता है साइन ए कॉस बी, साथ में हो जाता है यहाँ से कॉस ए साइन बी बरोबर। सो ये हो जाता है हमारा बेसिक सा फंडा। तो यही मैंने किया है, sine A cos B cos A sine B. अब मुझे एक बात बताओ, पूरे मैथमेटिक्स में कोई भी ऐसी इक्वेशन है क्या जिसके अंदर तीन ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म्स हो? <clears throat> कम ऑन, कोई भी ट्रिग्नोमेट्री की इक्वेशन आपकी मैथमेटिक्स में ऐसी है क्या जिसके अंदर में तीन ट्रिग्नोमेट्रिक पार्ट्स आए? तो ऐसा तो कुछ भी नहीं है, है ना, ऐसा तो कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक नहीं है, sine C plus sine D plus sine E, ऐसा कुछ है क्या? कुछ भी नहीं है। सो तीन में से मुझे दो बनाना है, तीन में से दो बनाने के लिए क्या कर दूंगा, साइन ओमेगा टी यहाँ से कॉमन निकाल लूंगा। क्या निकाल लूंगा? साइन ओमेगा टी यहाँ से कॉमन निकाल लूंगा। कॉमन निकाला, अंदर में ये वाला टर्म बचेगा, यहाँ पर ये वाला टर्म बचेगा। सो बेसिकली यहाँ पर मैंने क्या किया, तीन टर्म से दो टर्म्स में आ गया। काफी लोग बोलते हैं फिजिक्स का derivations नहीं समझता है, नहीं समझने का रीजन है आपको हर स्टेप का रीजन नहीं पता है, इस वजह से हर स्टेप के पीछे का थॉट प्रोसेस बता रहा हूं, गौर फरमाओ उस पर। चलो, सो तीन स्टेप से मैंने क्या किया, मैंने दो स्टेप यहाँ पे कर दिया। अब जैसे ऑसिलेशंस में किया था वैसे यहाँ पर करेंगे। मुझे क्या करना है, फाइनल इक्वेशन कुछ ऐसे ही लाना है। तो फाइनल इक्वेशन में मुझे कॉस तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इनको मुझे अजम्पशन लेना पड़ेगा कि let a one plus a two cos of phi be equal to the A cos of theta. A one क्या है, एम्पलीट्यूड है, ए टू क्या है, एम्पलीट्यूड है, कॉस फाई क्या है, कुछ ना कुछ एंगल है। सो एम्पलीट्यूड्स और एंगल मिलेंगे, सो कुछ ना कुछ कॉस में ही आएगा, बट ऑब्वियस सी बात है एंगल अलग आएगा। सो मैंने बोल दिया ये बराबर हो जाएगा कॉस ऑफ थीटा के, और ए वन ए टू का भी कुछ ना कुछ एडिशन मैंने बोल दिया यहाँ पर हो जाता है ए के बराबर। उसी प्रकार से ए टू साइन फाई, अभी इसको भी हम क्या बोल देते हैं, इसको भी बोल देते हैं यहाँ पर ए साइन थीटा के बराबर। To be very very honest, ये करना एथिकल नहीं है, है ना, ये करना थोड़ा सा यहाँ पर एथिकल नहीं है, बट स्टिल हम कर देते हैं because बाद में हम इसको, अ, प्रूफ करके उसी इक्वेशन पे लेकर आएंगे, है ना, बाद में हम इंग्लिश प्रूफ करके उसी इक्वेशन पे लेकर आएंगे, बट एज ऑफ now हम बोल देते हैं कि चलो जहां पर ये एम्पलीट्यूड ए था तो नीचे वाले के ऊपर भी यही एम्पलीट्यूड, और थीटा यहाँ पर भी फाई के जगह हम वही थीटा ले लेते हैं। लॉजिक समझा कि हमने क्या किया, एक बार वापस से देखो, हमने जबरदस्ती टीटा पैदा किया है, जबरदस्ती क्या किया है, फाई को हकाल के टीटा को यहाँ पर पैदा किया है। ओके चलिए, सो वही हमने यहाँ पर अजम्पशन लिया है जो एक्स्ट्रा टर्म्स मेरे पास बच रहे थे। ज्यादा ओवर थिंकिंग मत करना, ओवर थिंकिंग करोगे डर जाओगे। बस कुछ नहीं किया है, जैसे ऑसिलेशंस में किया था वैसे यहाँ पर क्या किया है, रीसब्स्टिट्यूट करने का यहाँ पर बस कोशिश किया है। ध्यान से देखो, ये तो वही हो गया sine A cos B cos A sine B, जो कि होता है sine of A plus B के बराबर। फिर मैं लिखूंगा this equation is my star equation which is very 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 much similar to the wave equation.
This proves that, है ना, कि जो हमारी सुपरपोजिशन से वेव बनती है, सुपरपोजिशन से जो रिजल्टेंट होता है वो भी एक हमारी वेव ही है। वो भी क्या है, वो भी हमारी एक वेव ही है। मतलब दो वेव्स जब जुड़ जाती हैं वो भी किसको जन्म देती हैं, वो भी एक मादा प्रजा, सॉरी, वो भी एक वेव को ही जन्म देती है। सो यही था इस डेरिवेशन का हमारा एम कि जहां से हमने स्टार्ट किया था फाइनल रिजल्ट भी वही शक्ल वाला होता है। बट आप वापस से वही बात आ जाती है कि मैथ्स तो नहीं कर रहे हैं कि कुछ भी अजम्पशन लेके छोड़ दिया, मैथ्स तो नहीं कर रहे हैं ना कि कुछ भी अजम्पशन लेके छोड़ दिया, इंटीग्रेशन में प्लस सी आया छोड़ दिया। फिजिक्स चल रहा है, राइट। फिजिक्स में क्या करना पड़ता है, सबूत देना पड़ता है हर चीज का। तो अभी मैं सबूत दूंगा कि ये जो मैंने किया था, है ना, ये जो मैंने किया था, अगर मेरे रिजल्टेंट वेक्टर इक्वेशन की तरह आ गया तो इसका मतलब मेरा अजम्पशन यहां पर सही है, है ना। देखो आप जो भी चीज फिजिक्स में ऐड होती हैं, दो मिनट गौर फरमाओ इस बात पे, नहीं तो समझता है बट याद नहीं रहता है। एडिशन की शुरुआत कहां से हुई थी फिजिक्स में? फिजिक्स में एडिशन की शुरुआत हुई थी क्लास इलेवेंथ में वेक्टर्स में, जब हमने दो वेक्टर्स को ऐड किया था और parallelogram law of vector addition बनाया था। उसके पहले कुछ भी एडिशन नहीं किया है आपने फिजिक्स में। क्लास इलेवेंथ का पहला चैप्टर, दूसरा चैप्टर यही है पूरा का पूरा, है ना। फर्स्ट चैप्टर में मेजरमेंट्स है, सेकंड चैप्टर में यही है। तो अगर मैं उस इक्वेशन तक पहुंच गया, है ना, इसका मतलब सब सही है, ठीक है। तो that's it. इसमें क्या कर देंगे, इसमें हम कर देंगे यहाँ पर स्क्वायरिंग एंड एडिंग। क्या कर देंगे यहाँ पर हम लोग कर देंगे squaring and adding and that's it. जिन लोगों ने ऑसिलेशंस देखा है ये वाला पार्ट हवे में मस्ती मस्ती करते करते समझ रहे होंगे, जिन्होंने नहीं देखा है देख लेना, फ्री में दो डेरी, एक डेरिवेशन की जगह दो हो जाएंगी। चलो यहाँ पर स्क्वायर करूंगा, A square cos square theta plus A square sine square theta. बोलो ए स्क्वायर को कॉमन निकालूंगा, मिलेगा sine square theta plus cos square theta, जो कि हो जाता है हमारा यहाँ पर वन के बराबर। क्या हो जाता है, हो जाता है वन के बराबर। इसको यहां से स्क्वायर करूंगा, ये हो जाएगा A plus B the whole square के बराबर, क्योंकि बड़ा टर्म है और ये तो छोटा ही है सिंगल, तो हो जाएगा A two square sine square यहां से फाइव के बराबर। ये हो जाएगा ए का स्क्वायर, ये हो जाएगा यहां से बी का स्क्वायर, ये हो जाएगा यहां से two times of A B के बराबर। बोलो ए टू को स्क्वायर को कॉमन निकालूं, सो ए टू स्क्वायर को कॉमन निकालूंगा, क्या बचेगा, sine square phi plus cos square phi one के बराबर। ये तो वही रिजल्टेंट वेक्टर इक्वेशन मिल गई, और यही इक्वेशन हमारी composition of two S H M का भी आंसर है। तो जिन लोगों को ये डेरिवेशन समझा, अभी के अभी जाओ या लेक्चर के बाद जाओ, composition of two S H M करो। जिनको composition of two S H M समझा था उनको ये डेरिवेशन यहाँ पर समझ गई होगी। चलिए फाइनली शुरू करते हैं the most important part of the chapter, जिसका नाम है स्टेशनरी वेव। मैंने ये सब कराया थोड़ा सा डिटेल में, जिसका रीजन है डर निकालना था। ओके, ज्यादा समय ले लिया, शायद मेरे हिसाब से फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स चले गए, बट let's समझते हैं स्टेशनरी वेव क्या होती है।
पहली पहली बात तो नाम में ही कॉन्ट्राडिक्शन है। ओके, वेव का मतलब क्या होता है? वेव का मतलब होता है एनर्जी, वेव का मतलब होता है डिस्टर्बेंस। जब मैं बोलूं वेव तो वेव का मतलब मोशन वोशन जैसा फील होता है। वेव का हमने शुरुआत ही किया प्रोग्रेसिव वेव से। प्रोग्रेसिव वेव का इमेजिनेशन ही हमको देता है कि ऐसी वेव जो चलती रहे सीधा, बट ये तो स्टेशनरी वेव है, ये क्या बात हुआ? <laughs> स्टेशनरी, स्टेशनरी मतलब उधर के उधर ही है पर फिर भी वेव है। ओके, स्टेशनरी वेव एक्चुअली नाम ही कॉन्ट्राडिक्शन है, उधर के उधर ही है पर फिर भी वेव है। यूजुअली हमको क्या होता है, मैं वेव बोलूं आप ऐसा ऐसा इमेजिन करोगे, मैं वाटर वेव बोलूं आप इमेजिन करोगे पानी की लहरें ऐसे बह रही हैं, बट स्टेशनरी वेव थोड़ा सा हमारा एक नया प्रोडक्ट होता है। क्या होता है स्टेशनरी वेव हमारा एक्चुअल में यहाँ पर थोड़ा सा नया सा प्रोडक्ट होता है। सो स्टेशनरी वेव में बेसिकली क्या होता है, स्टेशनरी वेव आप इमेजिन कर सकते हो बनती कैसे है। सो उसके ऊपर हम ज्यादा फोकस नहीं करेंगे, बट हाँ हम गहराई में जाएंगे उसके, बट बनती कैसे है पर ज्यादा फोकस नहीं करेंगे, बस बियॉन्ड द स्कोप हो जाएगा। सो एग्जाम्पल तौर पे मेरे पास यहाँ पर एक रस्सी है, है ना, यहाँ पर आपके हाथ में भी एक रस्सी है। सो दोनों के हाथ में क्या है, दोनों के हाथ में यहाँ पर रस्सी है। सो हम दोनों क्या कर रहे हैं, दोनों साइमल्टेनियसली मैं यहां से वेव भेज रहा हूं, आप मुझे वहां से वेव भेज रहे हो। ओके, एक ही रस्सी पे दो वेव्स आ रही हैं, एक वेव आ रही है इस तरफ, एक वेव आ रही है उस तरफ। बोलो दोनों वेव्स एक दूसरे को कंस्ट्रक्टिवली ऐड करेंगी कि दोनों वेव्स एक दूसरे को डिस्ट्रक्टिवली खत्म करेंगी? बोलो क्या लगता है? कम ऑन, दोनों वेव्स, एक वेव आ रही है लेफ्ट साइड से, एक वेव आ रही है राइट साइड से, दोनों वेव्स एक दूसरे को ऐड करेंगी कि दोनों वेव्स एक दूसरे को कंस्ट्रक्टिवली और डिस्ट्रक्टिवली डिस्ट्रॉय करेंगी? सो आंसर है दोनों होगा। कम ऑन, दोनों होगा। अभी सौ बच्चे जा रहे हैं, मैं पत्थर मार रहा हूं, दो चीजें होंगी, पत्थर लग भी सकता है, पत्थर नहीं भी लग सकता है, है ना। कैसे हम लोग देखते थे कि स्कूल में नीचे कोई जा रहा है, ऐसा पेपर लेके ऐसा मारते थे, वैसे चलते थे, है ना। बेसिक बेसिक बचपन वाली हरकतें, राइट। स्कूल में बैठे हैं, बाहर की बातें छोड़ दो, ऐसे ही पेपर पेपर ऐसे बना के कान वाला किसी को मारते थे, राइट, है ना। बेसिक बातें, राइट। हो सकता है लगेगा, हो सकता है नहीं लगेगा। उसी प्रकार से जब ऐसे तरीके से दो वेव्स जाती हैं, है ना, इस प्रकार से जब दो वेव्स जाती हैं तब क्या होता है, तब बेसिकली यहाँ पर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस भी होता है और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस भी होता है, और जो हमें रिजल्ट में वेव मिलती है वो मिलती है हमें कुछ इस प्रकार की वेव। क्या मिलती है हमें, मिलती है यहाँ पर कुछ इस प्रकार की वेव, और इसी वेव को कहा जाता है यहाँ पर स्टेशनरी वेव। क्या कहा जाता है, इसी वेव को कहा जाता है यहाँ पर हमारा स्टेशनरी वेव।
आपको समझा होगा बट स्टिल हो सकता है समझने में थोड़ी सी दिक्कतें आ रही हो, तो मैं थोड़ा सा उसको और गहराई में यहाँ पर लेके जा सकता हूँ। सो एक वेव, अभी ये रस्सी है मेरे हाथ में, ठीक है, ये क्या है मैं नीचे बना देता हूँ, सो नीचे यहाँ पर बना देता हूँ। एक वेव यहाँ पर मेरे हाथ में रस्सी है, ठीक है। सो रस्सी से इधर से मैं एक वेव बना रहा हूँ, यहाँ पर एक दूसरी वेव बन रही है, दूसरा जना बना रहा है। सो दो प्रकार की यहाँ पर वेव बन रही है, दोनों को रिप्रेजेंट करते हैं अलग-अलग कलर से। क्या करते हैं, दोनों को रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पर हम अलग-अलग कलर से। सो कलर्स I hope आपको दिख भी रहे होंगे, राइट, है ना। सो एक डार्क कलर है, एक लाइट कलर है। चलिए अब क्या होगा, पहली वेव मैंने यहाँ से बनाई, सो यहाँ से मेरा क्रेस्ट गया, क्या हुआ, यहाँ से मेरा क्रेस्ट गया, पर वहाँ से क्या हुआ, साइमल्टेनियसली सामने वाले ने दूसरी वेव बना दी। साइमल्टेनियसली क्या हो गया, साइमल्टेनियसली सामने वाले ने दूसरी वेव बना दी। सो दूसरी वेव कैसे आई मुझ तक, दूसरी वेव मुझ तक यहाँ पर कुछ ऐसे आई। दूसरी वेव कैसे आई, दूसरी वेव मुझ तक यहाँ पर कुछ ऐसे। तो देखो मैंने वही बनाने की यहाँ पर कोशिश की है, ओके। और अगर इसको आप ऐड करो, इसको ऐड करो, आंसर कितना मिलेगा, जीरो मिलेगा आंसर, क्योंकि हर ऊपर वाले पार्ट के लिए नीचे वाला पार्ट प्रेजेंट है, है ना। सो इसमें अगर आप एडिशन करोगे तो आपको पता चलेगा आगे कभी कुछ नहीं जाएगा, because energy खत्म हो जा रही है, है ना। But for a time being disturbance तो होगा, because आप कंटिन्यूअसली हाथों से वेव्स बनाते जा रहे हो। सो बेसिकली स्टेशनरी वेव का प्रपोगेशन कैसे होता है? सो अगर आप यहाँ पर स्टेशनरी वेव का प्रपोगेशन देखोगे, ध्यान से देखो, कभी ऊपर है कभी नीचे है, कभी ऊपर है कभी नीचे है। और यहाँ पर आप लोगों को ब्लैक कलर ही दिख रहा होगा, बट पीछे व्हाइट कलर से भी थोड़ा-थोड़ा यहाँ पर, अ, वो हो रहा है, एनिमेशन हो रहा है। सो अगर ब्लैक कलर ऊपर है सो व्हाइट नीचे है, ब्लैक ऊपर व्हाइट नीचे, ओके। और जब ब्लैक नीचे आ रहा है सो व्हाइट ऊपर, यानी स्टेशनरी वेव बनती कैसे है, स्टेशनरी वेव एग्जैक्टली जैसा मैंने यहाँ पर दिखाया है इसी प्रकार से यहाँ पर बनती। सो स्टेशनरी वेव का प्रपोगेशन कैसा होता है आइए देखते हैं। सो एग्जाम्पल तौर पे ये मोशन हो रहा है, है ना, और मैं क्या करता हूं, मैं इसका स्लोमो फोटोग्राफी करता हूं। क्या करता हूं मैं यहाँ पर स्लोमो फोटोग्राफी कर देता हूं। क्या कर देता हूं मैं यहाँ पर स्लोमो फोटोग्राफी कर देता हूं। चलिए, तो स्लोमो फोटोग्राफी में क्या होगा, मुझे छोटे-छोटे इंस्टेंट्स नजर आएँगे। क्या होंगे, मुझे छोटे-छोटे इंस्टेंट्स नजर आएँगे। चलिए, सो मैं देखता हूं t is equal to one second में मेरे फोटो में क्या आया। सो पहले पहले सेकंड में मेरे फोटो में आता है कि जो मेरी ब्लैक कलर वाली वेव है वो कुछ ऐसे है, और जो मेरी यहाँ से ब्लू कलर वाली वेव है कुछ यहाँ से ऐसे।
ठीक है। सो मुझे फर्स्ट सेकंड पे ये फोटो नजर आता है, ये ऑब्जर्वेशन है, ध्यान से ऑब्जर्वेशन। हम लोगों ने एक दो बच्चों को रस्सी दे दी, हमने बोला मस्ती करते रहो, है ना, और इधर मैं बैठ के one by hundred frames per second से फोटोज ले रहा हूं, ऑब्जर्वेशन है। चलिए उसके बाद क्या होगा, उसके बाद यहाँ पे दूसरे सेकंड है, सो दूसरे सेकंड पे मैं क्या देखता हूँ, दूसरे सेकंड पे मैं देखता हूँ मेरे फोटोग्राफ में कुछ ऐसा नजर आता है मुझे, है ना। दूसरे सेकंड में क्या देख रहा हूँ, मेरे फोटोग्राफ में मुझे कुछ ऐसा नजर आ रहा है। चलिए तीसरे सेकंड में फोटोग्राफ लेता हूँ, सो तीसरे सेकंड में मुझे क्या नजर आ रहा है, सो तीसरे सेकंड में यहाँ से मुझे कुछ ऐसा नजर आ रहा है। सो बोलो ध्यान दे रहे हो क्या क्या हो रहा है। सो यहाँ पर स्टेशनरी वेव का प्रोपोगेशन थोड़ा सा यहाँ पर अलग सा है, स्टेशनरी वेव का प्रोपोगेशन यहाँ पर थोड़ा सा अलग सा है। स्टेशनरी वेव में क्या हो रहा है, पूरा का पूरा लूप ऊपर नीचे आता है, है ना। स्टेशनरी वेव में खास बात क्या हो रही है, स्टेशनरी वेव की खास बात हो रही है, अगर यहाँ पर ब्लैक लूप ऊपर है सो पूरा का पूरा लूप यहाँ पर नीचे आएगा, पूरा का पूरा लूप यहाँ पर ऊपर जाएगा, और यही प्रॉपर्टी सबसे अलग हो जाती है हमारी, हमारे प्रोग्रेसिव वेव से। बोलो प्रोग्रेसिव वेव में हमने क्या पढ़ा था, प्रोग्रेसिव वेव में हमने पढ़ा था the phase changes from one particle to another. यहां पर क्या होता था, हर एक पार्टिकल का अलग फेज है। ए फ्रूटी पीने गया, बी बैठा था, बी फ्रूटी पीने गया, ए फ्रूटी पी के आ गया था, है ना। बट स्टेशनरी वेव में क्या होता है, <coughs> स्टेशनरी वेव में आधी वेव का फेज सेम होता है। कितनी वेव का, आधी वेव का फेज सेम होता है। ओके, स्टेशनरी वेव की प्रॉपर्टीज Board Exam में आती हैं by the way. So stationary wave में क्या होता है, आधी वेव का आपका फेज सेम होता है। ओके, आधी वेव का पूरा का पूरा क्या होता है यहाँ पर आपका फेज सेम हो जाता है। ओके, अच्छा, मतलब ये वाला सेक्शन अगर मेरा ऊपर है, है ना, सो ये वाला सेक्शन अब नीचे जाएगा, सो आधा लूप पूरा का पूरा ऊपर जाएगा, सो आधा लूप यहाँ पर पूरा का पूरा नीचे जाएगा। ये हो जाती है हमारी यहाँ पर एक मेजर प्रॉपर्टी, है ना, क्योंकि phase is always an important topic. Furthermore यहाँ पर क्या होता है, फर्दरमोर यहाँ पर देखो कुछ पॉइंट्स ऐसी हैं जो वाइब्रेट ही नहीं हो रही हैं, जिनका वाई एक्सिस में कुछ डिस्प्लेसमेंट ही नहीं है। देख रहे हो क्या, कम ऑन, कुछ पॉइंट्स यहाँ पर ऐसी हैं जिनका वाई एक्सिस में कुछ भी डिस्प्लेसमेंट है ही नहीं। सो ऐसी पॉइंट्स को क्या कहते हैं, ऐसी पॉइंट्स को हम लोग कहते हैं नोड। क्या कहते हैं, ऐसी पॉइंट्स को हम कहते हैं नोड। नोड कौन सी पॉइंट्स होती हैं, नोड हमारी वो पॉइंट्स होती हैं जिनका डिस्प्लेसमेंट कितना है। बोलो, नो वर्ड का मतलब क्या होता है, नो वर्ड का मतलब होता है नहीं। सो नोड का मतलब क्या होता है, ऐसी पॉइंट्स जिनका डिस्प्लेसमेंट कितना है, जिनका डिस्प्लेसमेंट है यहाँ पर जीरो के बराबर। क्या है जिनका डिस्प्लेसमेंट है यहाँ पर हमारा जीरो के बराबर। उम्मीद करता हूं समझ में आ रहा है, One Shot लेक्चर है, <laughs> है ना, One Shot है, सो उस हिसाब से मैं उम्मीद करता हूं समझ में आ रहा है। सो यहाँ पर अगर आप देखोगे ये वाली पॉइंट ना ऊपर जा रही है ना नीचे जा रही है, ये वाली पॉइंट ना ऊपर जा रही है ना नीचे जा रही है, ये वाली पॉइंट ना ऊपर जा रही है ना नीचे जा रही है। सो ये सारी की सारी रेड कलर पॉइंट्स क्या हैं, सारी की सारी रेड कलर पॉइंट्स यहाँ पे हमारे नोड को रिप्रेजेंट करती हैं। क्या करती हैं, सारी की सारी रेड कलर पॉइंट्स यहाँ पे नोड को रिप्रेजेंट करती हैं। फर्दर मोर यहाँ पे कुछ पॉइंट्स ऐसी हैं जिनका डिस्प्लेसमेंट हमेशा मैक्सिमम है। अरे बाप रे, मतलब बार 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 वही टॉपर है, है ना, बार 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 क्या हो रहा है, बार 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 हमारी वही टॉपर है। टॉपर लोग यहाँ पर फिक्स हैं, है ना। कैसे कुछ क्लासेस होते हैं जिसमें पता होता है कि यार यही टॉप आएगा एंड वही होता है, वही चार पांच गिने चुने टॉपर होते हैं, उनमें सब चीजें चलती रहती हैं। सो बेसिकली यहाँ पर कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं, ध्यान से देखो, ये वाली पॉइंट है ना जो यहाँ पर आ रही है, वो वाली पॉइंट देखो बार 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 मैक्सिमम है। अभी देखो ये वाली पॉइंट का डिस्प्लेसमेंट कितना है, सो ये वाली पॉइंट का कुछ डिस्प्लेसमेंट ज्यादा है ही नहीं। अगर यहाँ पर मैं वाई एक्सिस को प्लॉट करना चाहूं, है ना, ये मेरा ओरिजिन है, ये वाई एक्सिस को प्लॉट करना चाहूं, सो बार बार इसी पॉइंट का डिस्प्लेसमेंट जो मैंने ब्लैक कलर से यहाँ पर लाइन पहनी है, उसी का डिस्प्लेसमेंट बार बार यहाँ पर मैक्सिमम। सो ऐसी पॉइंट्स जिनका डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम होता है, जिसको यहाँ पर मैं नाम देता हूँ, यहाँ पर ए नाम दे देता हूँ, यहाँ पर बी नाम दे देता हूँ, है ना, यहाँ पर सी नाम दे देता हूँ। सो ऐसी पॉइंट्स का डिस्प्लेसमेंट क्या है, यहाँ पर मैक्सिमम है। इनको क्या कहते हैं, इनको कहते हैं ऑपोजिट ऑफ नोड, यानी ये जीरो है तो ये हीरो है, है ना, वो जीरो है तो ये हीरो है। और इनको क्या कहते हैं, इनको हम लोग कहते हैं एंटी नोड। इनको क्या कहते हैं, इनको कहते हैं एंटी नोड। ये हुई हमारी second most important property. Notice किया क्या, come on, second most important property. वह उधर अलग था, वहां पर देखो एकदम ऑपोजिट हो रहा था, यहां पर कैसा हो रहा था, no particle permanently remains at rest, है ना, कोई भी पार्टिकल ऐसा नहीं था यहाँ पर जो सोया है, पप्पा फ्रूटी लेके ही नहीं दे रहा है, है ना। बट इधर क्या है, इधर तो बेसिकली अपना है, नोड एग्जिस्ट करते हैं। अच्छा, फर्दर मोर यहाँ पर सिचुएशन ऐसा है कि all the vibrating particles have the same amplitude, है ना, सब लोग वही फ्रूटी की दुकान पे जाएंगे, सब लोग एक्सट्रीम पोजीशन तक ही जाएंगे। बोलो एग्री करते हो क्या, है ना। सब लोग क्या कर रहे हैं, सब लोग वही एक्सट्रीम तक जा रहे हैं। ए भी उधर तक गया, फिर बी भी उधर ही फ्रूटी वाले के पास गया, सी का नंबर आया वो भी वहां गया। यहां पर ऐसा नहीं है, कम ऑन, यहां पर ऐसा नहीं है। ए सबसे दूर वाली दुकान पे जा रहा है और ये जो छोटा पार्टिकल बनाया है जिसको मैं एम नाम दे देता हूं, एम तो बेचारा खाली चार सेंटीमीटर यहां से जा रहा है, है ना। ये तो ये यहां से लेके यहां तक इतना लंबा लंबा डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है। मतलब हर ऑब्जेक्ट यहाँ पे अलग डिस्टेंस चलता है।
ओके चलिए, सो इतनी प्रॉपर्टीज जितनी मैंने आपको बताई बहुत ज्यादा सफिशिएंट हो जाती हैं, है ना, बहुत ज्यादा सफिशिएंट हो जाती हैं और समझने के लिए। एंड जो भी प्रॉपर्टीज आपने पीछे पढ़ी थी उससे अभी आप खुद ही कंपेयर करके देखो, खुद ही कंपेयर करके देखो, आपको अब समझ में यहाँ पर आ जाएगा। मैंने बहुत ज्यादा डेप्थ में थ्योरी पार्ट यहाँ पर लिया है, ओके, बहुत ज्यादा डेप्थ में यहाँ पर थ्योरी पार्ट मैंने लिया है। चलिए अब क्या करते हैं, अभी यहाँ पर हम देखते हैं equation of a stationary wave. क्या देखते हैं, इक्वेशन देखते हैं यहाँ पर हम स्टेशनरी वेव की, और वही साबित करना है कि स्टेशनरी वेव भी एक वेव ही है। ओके, वही दिखाना है कि स्टेशनरी वेव एक साधारण वेव है, स्टेशनरी वेव कोई तीसरी प्रकार की वेव नहीं है। अगर स्टेशनरी वेव मेरी कोई तीसरी प्रकार की वेव होती है ना, थर्ड प्रकार की, तो इक्वेशन अलग आती, पर हमारी फाइनल इक्वेशन वही आएगी जहां से हमने स्टार्ट किया था। चलिए शुरू करते हैं। सो बेसिकली यहां पर क्या कंसीडर करेंगे, कंसीडर करेंगे कि एक ही एक मेरा लेफ्ट एक्सिस से आ रहा है, एक वेव मेरी कहां से आ रही है, एक वेव मेरी यहां से आ रही है, लेफ्ट एक्सिस से ऐसे आ रही है ना। क्या कंसीडर करेंगे, एक वेव मेरी यहां से दूसरे एक्सिस से जा रही है, दूसरे एक्सिस से क्या आ रही है, दूसरे एक्सिस से यहां पर जा रही है। एक्चुअली इन सब वेव का साइन कन्वेंशन भी होता है कि अगर आपकी वेव नेगेटिव में जा रही है तो साइन कन्वेंशन ऐसा, पॉजिटिव में जा रही है तो साइन कन्वेंशन ऐसा, पर वो MHTCET के समय हम करेंगे, अभी उसका नीड नहीं है। अभी सिर्फ आप क्या करो, एक को पॉजिटिव रखो एक को नेगेटिव रखो तो भी चलता है। इसका साइन कन्वेंशन होता है, मैं यहाँ पर बना देता हूँ, जिनको चाहिए नोट डाउन करके रख सकते हो, अदरवाइज मुझे ही बोलोगे कि कराया नहीं ऐसा वैसा। सो ये साइन कन्वेंशन यहाँ पर आपका फॉलो होता है। अगर वेव पॉजिटिव साइड जाती है तो ऐसा कन्वेंशन होता है और नेगेटिव एक्स एक्सिस में जाती है तो ऐसा। डिटेल MHTCET में हम देखेंगे। चलिए दोनों को यहां से ऐड कर दिया, ए कॉमन निकलेगा, ये मेरा टर्म बच जाएगा। बोलो ऐसा नहीं लग रहा है ये sine C plus sine D के बराबर है? कम ऑन, इस पूरे को क्या नाम दे देता हूं, इस पूरे को नाम दे देता हूं मैं सी के बराबर। अगर ये पूरा मेरा सी के बराबर है तो ये पूरा कितना हो जाएगा, ये पूरा हो जाएगा मेरा डी के बराबर। Sine C plus sine D का फॉर्मूला क्या होता है, मैं मैथ्स पढ़ छोड़ के काफी साल हो चुके हैं, बट उम्मीद करता हूं आप लोगों को याद होगा। Sine C plus sine D का फॉर्मूला होता है two sine C plus D by two into cos of C minus D by two. देखो वही किया है, ये है सी, ये है डी, ये है सी, ये है डी। टेक्स्ट बुक वालों को पता नहीं क्या हुआ, पेपर कम हो रहा था, पेपर ज्यादा हो रहा था, उन्होंने बार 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 अलग चीज लिखा है। जब के को मैं के बोल सकता हूं, सो के को उन्होंने टू पाई बाय लैम्डा क्यों कहा है, है ना। जब के को मैं के बोल सकता हूं, सो उन्होंने के को टू पाई बाय लैम्डा क्यों बोला है, राइट, है ना। सो बेसिकली कुछ भी कुछ भी किया है तो आप शॉर्ट शॉर्ट टर्म्स में लिखो तो अच्छा रहेगा। चलिए, सो यहां से मेरा Minus k x plus k x हो जाएगा cancel, omega t plus omega t देगा मुझे two times of omega t और उसको करेंगे डिवाइड बाय टू, सो मेरे पास ये बचेगा। यहाँ से sine C plus sine D से टू का टर्म आता है, सो टू ए से मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो यहाँ तक I hope आपको समझा। यहाँ पर ओमेगा टी ओमेगा टी हो जाएगा cancel, minus k x minus k x होता है minus two times of k x के बराबर। बट आप लोगों ने मैथमेटिक्स में एक प्रॉपर्टी सुनी होगी, मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा है, बट I hope आप लोगों को याद होगा। कॉस ऑफ माइनस थीटा होता है यहाँ पर कॉस ऑफ थीटा के बराबर, है ना। कॉस ऑफ माइनस थीटा होता है कॉस ऑफ थीटा के बराबर। इसका प्रूफ अगर आपको चाहिए तो क्या करो, ओरिजिन बनाओ, नेगेटिव साइड और पॉजिटिव साइड एक्स एक्सिस बनाओ और कॉस का ग्राफ <clears throat> नेगेटिव साइड से शुरू करो, पॉजिटिव साइड तक लेके जाओ, आपको आंसर खुद ही देख के समझ में आ जाएगा। बट मैथमेटिक्स की ये प्रॉपर्टी होती है। सो माइनस के एक्स यहाँ पर क्या बचेगा, बचेगा कॉस ऑफ यहाँ से two times of k x divided by two के बराबर। क्या बचेगा यहाँ से मेरे पास, बचेगा cos of two times of k x divided by two के बराबर। वापस यहाँ से टू और टू हो जाएगा कैंसिल, मुझे ये इक्वेशन यहाँ से मिल जाएगा। क्या बोला मैंने, शुरू जहाँ से करो खत्म भी क्या करना है, खत्म भी वैसे करना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि शुरू यहाँ से किया, फाइनल इक्वेशन है log of sec x of tan x upon में cos x, तो बेसिकली शुरू जहाँ से किया था वहाँ पर साइन का टर्म है। सो जहाँ खत्म करूँगा वहाँ पर क्या होना चाहिए, साइन का टर्म होना चाहिए। तो साइन के टर्म को मैं सेपरेट कुर्सी दे दूँगा कि भाई तू इधर बैठ, बाकी जितने भी टर्म्स है इसको मैं साथ में लिखूँगा और उसको बोलूँगा लेट, है ना, जो मेरा नया एम्पलीट्यूड है ए, because वहाँ पर एम्पलीट्यूड का टर्म आता है, is equal to हो जाएगा टू ए कॉस ऑफ यहाँ से के टाइम्स ऑफ एक्स के बराबर। सब टर्म्स को गायब कर दिया ये अजम्पशन लेके, और फाइनली यहाँ पर मुझे मिल जाता है y is equal to A sine of omega t, जो कि बहुत ज्यादा सिमिलर है मेरी इन दोनों इक्वेशन से। इसका मतलब मेरे सुपरपोजिशन का जो रिजल्ट हो रहा है, जो स्टेशनरी वेव मेरी बन रही है, वो यस रियलिटी में भी एक वेव ही है। क्या है, रियलिटी में भी वो एक वेव ही है। Okay, so that was the all about the derivation part. और इसी में अभी स्टेशनरी वेव हमारी दो प्रकार की होती है, है ना। स्टेशनरी वेव हमारी दो प्रकार की होती है, मैंने आपको बताया था स्टेशनरी वेव एक तीसरी वेव नहीं है, ऐसा मत समझना एक है ट्रांसवर्स वेव एक है लॉन्जिट्यूडनल वेव। अभी यहाँ पर लिखूँगा स्टेशनरी वेव। स्टेशनरी वेव खुद दो प्रकार की हो जाएगी, transverse stationary wave and longitudinal stationary wave. मतलब एग्जाम्पल तौर पे एक पाइप है, पाइप में इधर से मैं भी बात कर रहा हूँ, उधर से आप भी बात कर रहे हो, है ना। सो बेसिकली ऐसे करके आप अगर कंसीडर करो दोनों जगह से वेव्स जा रही हैं, या फिर स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग में दोनों जगह से वाइब्रेशंस जा रहा है। सो वैसे सिचुएशंस में हम कंसीडर करते हैं स्टेशनरी वेव। सो बेसिकली जो हमारे प्रैक्टिकल्स हैं, है ना, सोनोमीटर में क्या होता है, सोनोमीटर में अगर आप देखो तो सोनोमीटर में आप लोग दो ब्रिजेस रखते हो, है ना, नाइफ एजेस कहते हैं उसको हम, नाइफ एजेस के ऊपर वायर होती है, बरोबर। सो नाइफ एजेस के ऊपर वायर होती है, उस वायर के ऊपर हम लोग रखते हैं पेपर राइडर। पेपर राइडर हमेशा आपको टीचर्स ने कहा होगा बीच में रखा करो, राइट। सो बीच में क्यों रखने को क्यों बोलते हैं, because कुछ देर में आप समझोगे वहां पर एंटी नोड बनता है। क्या बनता है, यहाँ पर स्टेशनरी वेव बनती है, सो यहाँ पर एक एंटी नोड बनता है। एंटी नोड का मतलब होता है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, because यहाँ पर मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है तो पेपर राइडर यहाँ से गिर जाता है। सो सोनोमीटर का हमारा वही प्रिंसिपल होता है। रेजोनेंस ट्यूब, रेजोनेंस ट्यूब यहाँ पर अभी हम पढ़ेंगे, pipe closed at one end. So resonance tube में भी क्या होता है, अब मैंने क्या कहा, मैंने कहा दो सोर्सेस चाहिए इंटरफेरेंस के लिए। क्या चाहिए इंटरफेरेंस के लिए? दो सोर्सेस चाहिए। अब हम क्या करते हैं, जुगाड़ लगा के एक सोर्स से भी काम चला सकते हैं, जुगाड़ लगा के एक सोर्स से भी काम चला सकते हैं। सो बेसिकली हम क्या करते हैं, बेसिकली पाइप के अंदर एक वेव भेजते हैं, ठीक है। पाइप के अंदर क्या करते हैं, पाइप के अंदर एक वेव भेजते हैं। मुझे बताइए वेव अंदर तो चली गई, बाहर कैसे आएगी? कमा अंदर तो चली गई, बाहर कैसे आएगी? सो बाहर यहाँ से रिफ्लेक्ट होके आएगी। सो रिफ्लेक्ट होके आ गई। सो बेसिकली क्या हो जाएगी, देखो अगेन हमारी यहाँ पर दो वेव बन गई। तो आपका जो रेजोनेंस ट्यूब का एक्सपेरिमेंट है, रेजोनेंस ट्यूब में जो आप आवाज सुनते हो वो किसका है? रेजोनेंस ट्यूब में जो आप आवाज सुनते हो वो है आपके लॉन्जिट्यूडनल स्टेशनरी वेव का। किसका आवाज है? वो आवाज है आपके यहाँ पर लॉन्जिट्यूडनल स्टेशनरी वेव का। ओके, सो उम्मीद करता हूँ चीजों का सेंस बन रहा होगा। आपने पहले ये चैप्टर कभी पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा, सो बहुत सारी चीजें मैंने मेरे साइड से कवर करने की कोशिश की। फाइनली डिस्कस करते हैं यहाँ पर अभी हम नोड एंटी नोड कंडीशन, और इसके बाद चैप्टर एक अलग लेवल पे जाएगा। मुझे ये चैप्टर यहाँ तक मैंने कराया तो है, बट मुझे नहीं अच्छा लगता है, सीधा बता रहा हूँ, मुझे अभी तक सेटिस्फेक्शन नहीं आया है वन शॉट बनाने का। ओके, अभी मैं बना रहा हूँ no doubt one shot, but मुझे सेटिस्फेक्शन अभी तक नहीं आया है, अभी तक कॉन्सेप्ट शुरू नहीं हुआ है, अभी तक थियरी चल रहा था। अभी कॉन्सेप्ट चालू होगा तो मुझे भी अंदर हार्मोन्स में मजा आएगा ना, आपको भी समझने में मजा आएगा। सो अभी हमारा चैप्टर यहाँ पर एक पड़ाव पूरा होने वाला है। आइए देखते हैं नोड्स और एंटी नोड्स की यहाँ पर कंडीशन क्या है कि नोड कब बनेगा, एंटी नोड कब बनेगा, क्या उसके लिए हम कोई फॉर्मूला प्रिजर्व करके रख सकते हैं क्या। चलिए, सो अभी अभी हमने देखा एम्पलीट्यूड जो हमारा था, एम्पलीट्यूड किसके बराबर था? सो एम्पलीट्यूड बराबर था यहाँ पर two A cos of K X के बराबर। नोड में क्या होता है? सो नोड में एम्पलीट्यूड जीरो के बराबर होता है। नोड में क्या होता है? नोड में आपका एम्पलीट्यूड पूरा का पूरा यहाँ पर, इधर y नहीं लिखना चाहिए, इधर मुझे a लिखना चाहिए एक्चुअली, इधर a का टर्म आना चाहिए because amplitude की बात हो रही है। सो एम्पलीट्यूड क्या होता है? होता है जीरो के बराबर। टू ए को भेज दूंगा जीरो से, so zero divided by two A कितना मिलेगा? सो मिलेगा जीरो के बराबर।
मुझे एक बात तो बताना, कॉस की वैल्यू जीरो कब कब होती है? सो कॉस का ग्राफ कैसा होता है? सो कॉस का ग्राफ कुछ ऐसा होता है। सो कॉस की वैल्यू जीरो पे वन होती है, कॉस 90 यहाँ से मुझे नजर आ रहा है जीरो के बराबर होता है। सो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे लिख सकता हूँ कॉस 90 मेरा यहाँ पर जीरो के बराबर होता है। पर मुझे बताइए कॉस 90 के बाद 180 पे माइनस वन होती है, कॉस 270 भी यहाँ पर मेरा जीरो के बराबर होता है। सो मैं कॉमा, वैसे तो कॉमा नहीं लगाते हैं, वैसे तो कॉमा नहीं लगाते हैं ऐसे, पर अभी अगर मैं इसको अलग-अलग से लिखूंगा ना बहुत बड़ा हो जाता है डेरिवेशन, इस वजह से टेक्स्ट बुक वालों ने भी कॉमा लगाया है, हम भी लगाएंगे। सो बेसिकली कॉस ऑफ 270 पे भी हमारा आंसर, अ, जीरो के बराबर होता है। इसको राइट हैंड साइड में इज इक्वल टू जीरो आप लिख सकते हो। एंड फाइनली यहाँ पर cos of five pi by two भी जीरो के बराबर होता है। के की वैल्यू क्या होती है? के की वैल्यू होती है टू पाई बाय लैम्डा के बराबर, है ना। चलिए सो बस बात खत्म। यहाँ पर हम क्या कर देंगे, यहाँ पर हम कर देंगे, आ, सारे पाई की value cancel. So pi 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 यहाँ से हो जाएगा कैंसिल, ठीक है। Cos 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 cancel तो नहीं होता है, मेरे शब्दों पे ध्यान देना, कभी भी आप ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म्स को कैंसिल नहीं कर सकते हो, बट न्यूट्रलाइज कर सकते हो, है ना। क्या कर सकते हो, न्यूट्रलाइज कर सकते हो, बट ठीक है, यहाँ पर मैं कॉस आपको आसान दिखाने के लिए यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, कैंसिल कर रहा हूँ, बट आप एग्जाम में कैंसिल नहीं करना, मार्क्स उड़ जाएंगी। ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म्स कैंसिल नहीं हो सकते हैं, बट मैं ईज दिखाने के लिए यहाँ पर कर रहा हूँ। सो देखो यहाँ पर क्या बचेगा, कम ऑन। सो वहां पर बच रहा है two x divided by lambda is equals to यहाँ से बचेगा मेरा वन बाय टू, कॉमा बचेगा यहाँ से थ्री बाय टू, कॉमा यहाँ से बचेगा फाइव बाय टू, और ऐसा करते करते सो ऑन। बोलो लैम्डा चला जाएगा न्यूमरेटर में, टू आ जाएगा डिवाइड में। देखो लैम्डा को न्यूमरेटर में भेजो, सो क्या मिलेगा, लैम्डा न्यूमरेटर में टू डिवाइड में, यहाँ पर मिलेगा मुझे लैम्डा न्यूमरेटर में, लैम्डा न्यूमरेटर में, लैम्डा न्यूमरेटर में। यहाँ पर कुछ नहीं है, वन है, यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर फाइव है, टू जाएगा डिनोमिनेटर में, सो ये हो जाएगा मेरा यहाँ पर x का फाइनल इक्वेशन, यानी कि lambda by four, three lambda by four, five lambda by four, यानी कि नोड कब कब मिलेगा, जब मेरा x का वैल्यू ये हो, और ये बेसिकली रिप्रेजेंट करता है मेरे ऑड नंबर्स को, तो ये हो जाता है मेरा general equation for getting a node. क्या हो जाता है, ये हो जाता है मेरा general equation for getting a node. Okay, ये हो जाता है मेरा general equation for getting a node, ठीक है। एंटी नोड कब मिलता है? सो एंटी नोड तब मिलता है जब मेरा डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम हो। बोलो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कब होगा? मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट तब होगा जब मेरा कॉस का वैल्यू वन हो।
है ना। मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कब होगा, ये वाला टर्म मैक्सिमम कब होगा, इसमें y नहीं है a है, ये मैक्सिमम तब होगा जब आर एच एस मैक्सिमम हो। टू ए तो कांस्टेंट है तो इसका वैल्यू क्या होना पड़ेगा, वन के बराबर होना पड़ेगा। बट वन तो ऊपर भी हो सकता है नीचे भी हो सकता है। ऑसिलेशंस में हमने सीखा था फिजिक्स में माइनस इंडिकेट करता है डायरेक्शन, याद रखना इस चीज को। सो बेसिकली यहाँ पर ये वैल्यू हो जाएगा वन के बराबर। बोलो कॉस का ग्राफ वन कब कब होता है, come on. So cos zero पे वन होता है, कॉस 180 पे वन माइनस वन होता है and so on. So cos zero cos 180, वापस से यहाँ पर क्या हो जाएगा, पाई हर जगह से हो जाएगा कैंसिल, इधर तो जीरो है, जीरो डिवाइडेड बाय पाई वैसे भी जीरो दे। कॉस को करेंगे न्यूट्रलाइज, मैं वापस कह रहा हूं कोई अगर पढ़ा लिखा आई I T JEE का स्टूडेंट वीडियो देख रहा होगा ना, मेरा मजाक उड़ा के जाएगा कि कॉस को कैंसिल किया है, मैं आसान दिखाने के लिए कैंसिल कर रहा हूं सिर्फ। क्या मिलेगा यहाँ से, लैम्डा ऊपर पाई नीचे की तरफ, है ना, पाई नहीं आएगा यहाँ पर, आ, या फिर सेपरेटली लिख के कैंसिल किया है, वही बात की है मैंने कॉस को अलग करके। सो एक्स is equals to मिल जाएगा मुझे कुछ इसके बराबर। बोलो ऐसा नहीं लग रहा है, इसको भी अपन कुछ जनरल इक्वेशन बना सकते हैं, राइट। लैम्डा बाय टू हर जगह पे है, बरोबर, जीरो के साथ कुछ भी मल्टीप्लाई करो चलता है। सो लैम्डा बाय टू हर जगह पे, साथ में मैं बोल दूंगा पी का टर्म। सो ये हो जाती है मेरी यहाँ पर equation for the anti node. क्या हो जाती है, ये हो जाती है मेरी यहाँ पर एंटी नोड की इक्वेशन। Board Exam में ये तीन मार्क के लिए आता है। कितने मार्क के लिए आता है, तीन मार्क के लिए आता है कि derive the expression for node and anti node of a stationary wave, है ना। नोड एंड एंटी नोड किसका निकालना पड़ता है हमें, स्टेशनरी वेव का यहाँ पर निकालना पड़ता है। सो, आगे बढ़ने से पहले बस मैं एक लास्ट टाइम कंक्लूड कर दूं चीजों को कि फाइनली स्टेशनरी वेव का कंस्ट्रक्शन से हम क्या-क्या डेटा निकाल सकते हैं। सो, यहाँ से मैं बना देता हूं एक वेव जो कि ब्लैक कलर में है ना, वहां से आएगी मेरी दूसरी वेव जो कि होगी कोई दूसरे कलर में। बोलो टोटल वेव की लेंथ कितनी होती है, सो टोटल वेव की लेंथ होती है लैम्डा के बराबर। सो ये टोटल लेंथ कितना हो जाएगा, ये टोटल लेंथ हो जाएगा लैम्डा के बराबर। वेव में नोड कहाँ कहाँ है, सो देखो ये वाली पॉइंट्स पे नोड था, ये वाला पॉइंट है मेरा नोड नंबर वन, ये कभी भी डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा because wave कैसे डिस्प्लेसमेंट होती है, आधा हिस्सा वेव का ऊपर वाला नीचे जाता है, है ना, नीचे वाला ऊपर आता है। सो ये वाले पॉइंट्स बीच वाले कांस्टेंट रह जाते हैं। सो ये होगा यहाँ से मेरा सेकंड नोड, ये हो जाएगा मेरा यहाँ से थर्ड नोड। आधा का मतलब क्या होता है, आधे का मतलब होता है हाफ के बराबर। सो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, हो जाएगा लैम्डा बाय टू के बराबर। सो मुझे बताइए दो नोड के बीच का डिस्टेंस कितना होगा, सो दो नोड के बीच का डिस्टेंस होता है लैम्डा बाय टू के बराबर। एंटी नोड की तरह है, सो ये एक एंटी नोड है ए वन, ये एक एंटी नोड है यहाँ पर ए टू। सो बेसिकली इसका भी आधा, पूरा डिस्टेंस लैम्डा, दो नोड के बीच का डिस्टेंस लैम्डा बाय टू और आधा डिस्टेंस करूंगा यानी नोड से एंटी नोड के बीच का डिस्टेंस करूंगा, कितना होता है, होता है लैम्डा बाय फोर के बराबर। कितना होता है डिस्टेंस, होता है लैम्डा बाय फोर के बराबर। ध्यान से देखो इक्वेशंस कुछ उसी फॉर्म में हमको मिली है, यहाँ पर लैम्डा बाय फोर का टर्म है, यहाँ पर लैम्डा बाय टू का टर्म है। सो ये पता होना चाहिए आपको कि टोटल वेव लैम्डा, दो नोड के बीच का डिस्टेंस लैम्डा बाय टू और नोड एंटी नोड के बीच का डिस्टेंस यहाँ से लैम्डा बाय फोर के बराबर। चलिए स्टार्ट करते हैं the second part of the chapter, जिसमें थोड़े से आपके एफर्ट्स दिमाग के साइड से लगेंगे, बाकी तो मैं बैठा हूं। अगर आपने वो समझ लिया तो आपको हार्मोनिक्स, ओवरटोन, सम्स करना, ये वो सारी चीजें अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगी। सो बिना देरी के करते हैं आज के second part of the chapter को हम स्टार्ट। चलिए, so free and forced vibrations, oscillations का हमारा लास्ट टॉपिक यही था, जिसमें टेकोमा ब्रिज के बारे में मैंने आपको दिखाया था कि कैसे, अ, रेजोनेंस होता है। Further more free and forced oscillation तो हमारा जो पेंडुलम्स का सिस्टम लगा था कि मेरे पास यहाँ पर एक पेंडुलम है जो कि मेटल से बना हुआ है, सो वो मेटल वाला पेंडुलम भारी है, उस पेंडुलम से कनेक्टेड एक दूसरा पेंडुलम है, उससे कनेक्टेड यहाँ पर एक तीसरा पेंडुलम है, एंड फर्दर मोर यहाँ पर एक चौथा पेंडुलम। सो आइडियली स्पीकिंग में क्या करता हूँ, आइडियली स्पीकिंग में पहले पेंडुलम को यहाँ से फोर्स एग्जर्ट करता हूँ। सो because इसको मैं फोर्स एग्जर्ट यहाँ पर करता हूँ, एक उंगली और देना पड़ेगा। सो because यहाँ से मैं इसको फोर्स एग्जर्ट करता हूं तो ये पेंडुलम जो वाइब्रेट करेगा that will be called as a free vibration और अ फ्री ऑसिलेशन। Because यहाँ पर मैंने एक्सटर्नल पुश दिया, एक्सटर्नल पुश देके मैंने अपना हाथ बाहर निकाल लिया, राइट, है ना। सो फ्री वाइब्रेशन, नेचर में जो भी चीजें खुद से हो रही हैं on its own, that are referred to as the free oscillation और फ्री वाइब्रेशन। पर ये वाली पेंडुलम हिलेगा अब, तो ये रस्सियां यहाँ से हिलेंगी, सो एनर्जी यहाँ पर ट्रांसफर होगी। सो ये जो भी ऑसिलेशन करेगा यहाँ पर, ये पेंडुलम में जो भी रस्सी के हिलने के वजह से एनर्जी जाएगी, सो ये तीनों पेंडुलम्स हमारे करेंगे फोर्स्ड ऑसिलेशन या फिर फोर्स्ड वाइब्रेशन। ये सब अभी अभी हम पढ़ चुके थे। तो उसी का यहाँ पर हमारा वास्ता हो जाता है एक नए टॉपिक से जिसका नाम है हार्मोनिक्स एंड ओवरटोन। ओके, और बिलीव मी, जो अभी मैं शब्द कहूंगा थोड़ा सा ध्यान से फरमाना, ध्यान देना उनके ऊपर, because मैं एक्स म्यूजिशियन भी बोल सकते हो या म्यूजिशियन बाय पैशन भी बोल सकते हो, म्यूजिक इंडस्ट्री से मेरा नाता वास्ता है। ओके, सो बेसिकली थोड़ा सा अप्रोच यहाँ पर मेरा अलग रहेगा समझाने का, सो थोड़ा सा डेप्थ में समझना, फिर आप कोई भी एंट्रेंस एग्जाम इसी एक्सप्लेनेशन, जेई, जेई एडवांस के क्वेश्चंस भी इसी एक्सप्लेनेशन के बेसिस से करोगे, इस पर्टिकुलर टॉपिक के चैलेंज देता हूँ। ओके, चलो MHTCET तो कंसीडर ही हो गया उसमें। ओके, चलो सबसे पहली पहली बात, दुनिया में हर चीज को एक पर्टिकुलर खुद की फ्रीक्वेंसी होती है। ओके, आप पैदा हुए, आपके पास एक खुद की आवाज थी। यहाँ पर मेरे हाथ में ये वॉच है, सो वॉच को अगर मैं टैप करूं, वॉच की एक खुद की आवाज है। यहाँ पर मेरे पास ये माउस है, माउस को मैं गिरा दूं, माउस के पास एक खुद की आवाज है। यहाँ पर मैं किसी भी चीज को टैप करूं, किसी भी चीज को मैं टच करूं, उसकी एक पर्टिकुलर आवाज है जो कि रहेगी, है ना। यहाँ पर मैं करना नहीं चाहता हूँ, सारे इलेक्ट्रॉनिक्स इतने <laughs> इतने बजट वाले हैं, क्या ही बताऊं, तो मैं टच करना नहीं चाहता, बट हर चीज की यहाँ पर खुद की यहाँ पर ऑब्वियसली बात है एक फ्रीक्वेंसी है। अभी इस कीबोर्ड को मैं ऐसे टैप करूं आवाज आएगा, वापस टैप करूं वही आवाज आएगा, वापस टैप करूं वही आवाज आएगा। सो बेसिकली दुनिया में जैसे हर इंसान की आवाज होती है, क्या कहा मैंने, दुनिया में जैसे हर इंसान की आवाज होती है, उसी प्रकार से दुनिया में हर ऑब्जेक्ट की, चाहे लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग हो, उसकी क्या होती है, चाहे जिंदा हो चाहे जिंदा नहीं हो, उसकी होती है एक पर्टिकुलर फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। क्या होती है? एक पर्टिकुलर फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है। फंडामेंटल वर्ड का मतलब ही हो जाता है जो सबसे पहले है, फंडामेंटल है, आधार है, इसी का दूसरा नाम हो जाता है नेचुरल फ्रीक्वेंसी। तो सबसे पहले पहले तो ये चीज लिख लो कि हर चीज की, चाहे वो जिंदा है चाहे वो जिंदा नहीं है, होती है एक फ्रीक्वेंसी जिसको हम इंडिकेट करते हैं एन से। चलो अभी थोड़ा जाते हैं हम म्यूजिक के अंदर। ओके, अभी हम क्या करते हैं, अभी थोड़ा हम घुसते हैं यहाँ पे म्यूजिक के अंदर। अभी यहाँ पर म्यूजिक के दुनिया में दो शब्द आ जाते हैं जिनका नाम होता है हार्मोनिक्स एंड ओवरटोन। ओके, क्या हो जाता है, म्यूजिक के दुनिया में दो शब्द आ जाते हैं जिनका नाम होता है हार्मोनिक्स और ओवरटोन। और यहाँ पर अब हमें लिटरली काउंटिंग सीखनी है। अभी काउंटिंग वन टू थ्री फोर फाइव बचपन में जैसा किया था, अब म्यूजिक के भाषा में हमें ये सब चीजें करनी है। आइए समझते हैं हार्मोनिक्स। तो सबसे पहली पहली बात, हार्मोनिक्स क्या है? सो हार्मोनिक्स हो जाता है हमारा एक मैथमेटिकल टर्म। क्या हो जाता है हार्मोनिक्स? हमारा हो जाता है एक मैथमेटिकल टर्म। मैथमेटिक्स क्या होती है? मैथमेटिक्स एक आइडियल होता है। मैथमेटिक्स क्या होती है? मैथमेटिक्स एक आइडियल चीज होती है। ओके, एग्जाम्पल तौर पे मैथमेटिक्स में कॉन्सेप्ट होता है कॉम्प्लेक्स नंबर का, पता है कि है ही नहीं फिर भी करते हैं। कॉम्प्लेक्स नंबर्स डेफिनेशन ही है, इमेजिनरी नंबर्स फिर भी कर रहे हैं। सो बेसिकली यहाँ पर मैथमेटिक्स क्या होता है, एक आइडियल चीजें होती हैं। जबकि अगर मैं बात करूं ओवरटोन, सो ओवरटोन किसका टॉपिक हो जाता है? ओवरटोन यहाँ पर टॉपिक हो जाता है हमारे फिजिक्स का टॉपिक। ओवरटोन क्या हो जाता है? ओवरटोन हो जाता है हमारे यहाँ पर फिजिक्स का टॉपिक। फिजिक्स में हम भले पहले आइडियल कंसीडर करते हैं, चीजें निकालते हैं, but ultimately physics everyday life में आप लगा सकते हो, हर चैप्टर आप किधर भी लाइफ में रिलेट कर सकते हो। सो बेसिकली फिजिक्स हमारा कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल का यूज करता है। सो इस वजह से यहाँ पर फिजिक्स प्रैक्टिकल का यूज करता है। सो ओवरटोन एक प्रैक्टिकल वर्ड है, हार्मोनिक एक किताबी वर्ड है। पहले पहले तो ये समझो हार्मोनिक क्या है, एक आइडियल कॉन्सेप्ट है। ओवरटोन क्या है, एक रियल कॉन्सेप्ट है। क्या है ओवरटोन हमारा, एक रियल कॉन्सेप्ट है। अच्छा। पढ़ते हैं इनका डेफिनेशन। सो हार्मोनिक का डेफिनेशन क्या होता है, हार्मोनिक का डेफिनेशन होता है यहाँ पर, और अभी थोड़ा गिव अप मत करना, 10-15 मिनट गिव अप मत करना, तीनों चारों derivations हो जाएंगी। स्टूडेंट्स का क्या होता है, टेक्स्ट बुक लेके बैठते हैं, फिर इधर से देखते हैं, फिर बोलते हैं ये टेक्स्ट बुक में नहीं दिख रहा है, चलो बैक दबा दें। अरे टेक्स्ट बुक से समझना होता, तुम यूट्यूब पे कभी आते ही नहीं, ये बात ध्यान रखना। चलिए हार्मोनिक्स का डेफिनेशन क्या होता है। सो हार्मोनिक्स का डेफिनेशन यहाँ पर हो जाता है all integral multiples of n। क्या हो जाता है, हार्मोनिक्स का डेफिनेशन यहां पर हो जाता है all integral multiples of n, जहां पर n क्या है, n है आपकी यहां से फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। n क्या है, n है यहां से आपकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। यानी हार्मोनिक्स का मतलब क्या है, हार्मोनिक्स का मतलब है बस तुम n, 2n, 3n, 4n ऐसा एक सीरीज बनाते जाओ कि हार्मोनिक्स बस एक मैथमेटिकल टर्म है, उसका रियलिटी फिजिक्स किसी से लेना देना नहीं है। <coughs> सो बेसिकली तुम क्या करते जाओ, बस all integral multiples of n लो और एक सीरीज बनाते जाओ, फिजिक्स रियलिटी दुनिया से दूर रहो। ओवरटोन का मतलब क्या होता है, ओवरटोन का मतलब होता है वो एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसीज या जो एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसीज जो एक्चुअल में प्रेजेंट है, है ना, जो एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसीज या वो एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसीज जो सच में प्रेजेंट हैं, ये होता है हमारे ओवरटोन का डेफिनेशन। अभी आप लोग बोलोगे क्या चल रहा है, क्या हुआ अचानक से, क्या है एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसी, ये क्या चल क्या रहा है, तो उसके लिए आपको समझना पड़ेगा यहाँ पर थोड़े से एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल समझ लिए फिजिक्स के टॉपिक खत्म हो जाएंगे। अब रिलेट ही नहीं कर पाओगे कौन सा एग्जाम्पल दिया और कौन सा टॉपिक यहाँ पर खत्म हुआ, तो इस वजह से एग्जाम्पल ध्यान से समझो। सो, मैंने एक दिन मेरे नाइन टेंथ के स्टूडेंट्स से, वैसे जल्द ही हमारा tenth standard physics tenth standard का एक चैनल आने वाला है, ओके, ऑफलाइन स्टूडेंट्स का काफी डिमांड है ऐसा, तो वो भी अपन करेंगे। सो, मैंने मेरे टेंथ स्टैंडर्ड, नाइन्थ स्टैंडर्ड और जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उन स्टूडेंट्स को बोला मुझे गिफ्ट चाहिए, है ना। मैंने क्या कहा मेरे स्टूडेंट्स को, मैंने मेरे स्टूडेंट्स को कहा मुझे गिफ्ट चाहिए। छोटे छोटे स्टूडेंट्स को मैंने कहा मुझे गिफ्ट चाहिए। मांगा मैंने, हक से मांगा कि हक से, हक से बोल रहा हूं मुझे गिफ्ट चाहिए। अब छोटे छोटे स्टूडेंट्स हैं, राइट, छोटे छोटे बालक जैसे स्टूडेंट्स हैं, तो उन्होंने देखा सर म्यूजिक में इंटरेस्ट रखता है, तो उन्होंने डिसाइड किया सर को स्पीकर देते हैं। उन्होंने क्या डिसाइड किया, उन्होंने दिया डिसाइड किया सर को स्पीकर देते हैं। अब छोटे छोटे बच्चे हैं, घर से छोटे छोटे पैसे मिलते हैं, तो इनका बजट कितना है, इनका बजट है सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर दो सौ रुपए का बजट है। कितना बजट है इनका, बजट है यहाँ पर दो सौ रुपए का बजट है। अगर इनका दो सौ रुपए का बजट है, ये दुकानदार के पास गया, दुकानदार ने बोला ये जो पर्टिकुलर स्पीकर है तेरे को दो सौ रुपए में मैं दे तो दूंगा, है ना, दो सौ रुपए में तुझे दे तो दूंगा, इसमें सिर्फ ऑड फ्रीक्वेंसीज ही बजेंगी। ओके, दो सौ रुपए में मैं तुझे स्पीकर तो दे दूंगा, बट इसमें क्या होंगी, इसमें सिर्फ और सिर्फ ऑड फ्रीक्वेंसीज ही बचेंगी। अब ये बच्चा है, इसने बोला कुछ तो बजेगा नहीं, दो सौ रुपए का स्पीकर मेरे लिए लेकर आ गया जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या बजती हैं, ऑड फ्रीक्वेंसीज ही बजती हैं। अब वापस से घूम फिर के सवाल आ गया, आप लोग बोलोगे क्या चल रहा है, क्या फ्रीक्वेंसी, कौन सी ऑड कौन सी इवन। आइए समझाने का यहाँ पर आपको मैं प्रयास करता हूँ। सो बेसिकली म्यूजिक की दुनिया की अगर हम बात करें तो कोई भी इंस्ट्रूमेंट हो, जो भी चीजें हम प्ले करते हैं, अगर मैं एक सिर्फ पियानो की ही बात कर लूं यहाँ पर, सो इसका आवाज आएगा तो नहीं, वैसे भी आ, इसका आवाज मैं म्यूट ही कर देता हूँ। सो ये मैं जो म्यूजिक बजा रहा हूँ ये म्यूजिक सिक्सटीन्थ सेंचुरी में बनी है। म्यूजिक का नाम है ग्रीन स्लीव्स, कभी सुन के देखना, green sleeves, S L E E V E S. तो बेसिकली ये जो यहाँ पर मैं पियानो बजा रहा हूँ, ये जो यहाँ पर मैं बेसिकली म्यूजिक बजा रहा हूँ, ये पियानो के नोट्स क्या हैं? कम ऑन, पियानो के नोट्स क्या होते हैं? पियानो के नोट्स आठ आठ सुर के बाद रिपीट होते हैं। सा रे ग मा प ध नी वापस से आता है सा, सा रे ग मा प ध नी वापस से आता है सा, सा रे ग मा प ध नी वापस से आता है सा। तो बेसिकली बार बार सुर रिपीट होते हैं और हर सुर की खुद की फ्रीक्वेंसी होती है। ओके, हर सुर की क्या है, हर सुर की आप देखो यहाँ पर हर सुर की यहाँ पर फ्रीक्वेंसी हमारी फिक्स्ड होती है। शुरू की फ्रीक्वेंसी 27 से चालू होती है, लास्ट की फ्रीक्वेंसी यहाँ पर 4100 के बराबर हो जाती है। सो हर सुर की क्या है यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है। इसका मतलब क्या है, दुनिया में जितने भी ऑब्जेक्ट्स वाइब्रेट हो रहे हैं, हमको साउंड सुनाई दे रहा है, तो उनकी भी क्या है, खुद की फ्रीक्वेंसी है। क्या है उनकी भी, हम खुद की कुछ ना कुछ फ्रीक्वेंसी है। तो हम जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी बात कर रहे थे, ये उनकी फ्रीक्वेंसी के बारे में बात कर रहे थे कि एग्जाम्पल तौर पे ये रिमोट है, रिमोट को मैंने ऐसे मारा, आवाज आया, वैसे तो हम इग्नोर करते हैं, बट मुझे जानना है कि इस साउंड की फ्रीक्वेंसी क्या है। तो अगर 20 है तो वो हो गई इवन फ्रीक्वेंसी, 21 है तो वो हो गई ऑड फ्रीक्वेंसी। I hope अब समझा हम किसकी यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो अब हम समझने का प्रयास करते हैं कि यहाँ पर जो मुझे स्पीकर मिला है, अब यहाँ पर मैं स्पीकर के बारे में पूरा आपको पढ़ाऊंगा। ओके, ये वीडियो मेरी डेड जाएगी, मुझे इस चीज की गारंटी है, because किसी को समझने में एक्स्ट्रा इंटरेस्ट होता ही नहीं है, कट टू कट सबको पढ़ना होता है। ये अच्छी गई वीडियो तो मैं अप्रिशिएट करूंगा फॉर श्योर। तो यहाँ पर मैं स्पीकर के बारे में पढ़ाऊंगा और उसको एक नाम दे दूंगा आपके टेक्स्ट बुक का, एंड पूरा फिजिक्स उसी पे लग जाएगा। चलिए, तो अभी ये हम टेबल बना रहे हैं, क्या कर रहे हैं यहाँ पर टेबल बना रहे हैं, speaker which vibrates on odd frequencies. किसके बारे में टेबल बना रहे हैं, ऐसे टेबल बना रहे हैं स्पीकर जो ऑड फ्रीक्वेंसी पे वाइब्रेट करता है। चलिए, सो बोलो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, बच्चा पैदा हुआ है हॉस्पिटल में, आवाज रहेगा कि नहीं रहेगा? सो ऑब्वियस सी बात है आवाज रहेगा। सो बेसिकली एन हो जाता है हमारा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। हार्मोनिक्स का डेफिनेशन क्या था? हार्मोनिक्स का डेफिनेशन था two N, three N, four N, five N. So harmonics का डेफिनेशन ही ये था all integral multiples of N. तो मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ चीजों को यहाँ पर मल्टीप्लाई करके मैं लिखता गया हूं। ये है टू एन मतलब सेकंड हार्मोनिक, थ्री एन मतलब थर्ड हार्मोनिक, फोर एन मतलब फोर्थ हार्मोनिक, फाइव एन मतलब फिफ्थ हार्मोनिक। अब ये तो हो गया मेरा, बट मुझे एक बात बताना, दुकानदार ने क्या बोला था? कम ऑन, दुकानदार ने बोला था इसमें सिर्फ ऑड वाली फ्रीक्वेंसीज ही बजेंगी। ये एक ऐसा स्पीकर है जिसमें मैं पियानो अगर कनेक्ट करूं, पियानो के सारे सुर सुनाई नहीं देंगे, ऑड वाले ही सुर सुनाई देंगे। तो मुझे बताइए रियल में कौन-कौन प्रेजेंट है? कम ऑन, सो रियल में यहाँ पे मेरा एन प्रेजेंट है, बरोबर बरोबर, क्योंकि एन तो रहेगा ही रहेगा। दूसरा रियल में यहाँ पर थ्री एन प्रेजेंट है क्योंकि वो ऑड है, बरोबर। और दूसरा यहाँ पे रियल में फाइव एन प्रेजेंट है because, because ये भी ऑड है। सो मुझे बताइए मेरे ओवरटोन कौन से हैं? कम ऑन, because overtone का मतलब क्या है? ओवरटोन का मतलब होता है जो एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसीज प्रेजेंट हैं। ओके, सो अभी 90% स्टूडेंट्स मिस्टेक यही करते हैं, बोलते हैं ये भी ओवरटोन है। बोलो एन का मतलब है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। बच्चा हॉस्पिटल में पैदा हुआ है, उसको आवाज रहेगा ही, है ना। कभी ऐसा इमेजिन कर सकते हो कि बच्चा हॉस्पिटल में पैदा हुआ, तुम रुके हो, बच्चा रोया और तुम हंस रहे हो कि अरे <laughs> भगवान ने इसको भी जबान दिया है <laughs> ऐसा करके हंस रहे हो, नहीं कर सकते हो। एन तो रहेगा ही रहेगा। ओवरटोन का मतलब क्या है? ओवरटोन का मतलब है जो एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसी सच में प्रेजेंट है, एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसी ये प्रेजेंट है सच में, तो ये हो जाएगा मेरा यहां से फर्स्ट ओवरटोन, बरोबर। उसके बाद एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसी कौन सी प्रेजेंट है? फाइव एन प्रेजेंट है, ये हो जाएगा यहां से मेरा सेकंड ओवरटोन। चलिए, सो ये हो जाती है मेरा काउंटिंग। क्या हो जाता है ये मैंने आपको सिखाया काउंटिंग। बोलो ये सौ रुपए वाला स्पीकर दो सौ वाले स्पीकर की बात है क्या? नहीं, ये आपका बिहेवियर हो जाता है। बोलो ये आपका बिहेवियर हो जाता है क्लोज्ड पाइप का बिहेवियर। किसका बिहेवियर हो जाता है? क्लोज्ड पाइप का बिहेवियर हो जाता है। अरे बाप रे, क्या बात कर रहे हो सर? यस, वास्तव में यह पाया गया है कि अगर आपके पास एक ऐसा पाइप है जिसका एक एंड बंद है तो वो सिर्फ और सिर्फ वाइब्रेट करता है ऑड फ्रीक्वेंसीज पे, और अगर वो वाइब्रेट करता है ऑड फ्रीक्वेंसीज पे तो यही काउंटिंग मेथड जो यहाँ पर मैंने लिखा है वो आपके लिए यहाँ पर वैलिड है। ओके, सेम टेबल आपकी हो गई क्लोज्ड पाइप के बारे में। अब कोई बोलेगा सर आप करा रहे हो, ठीक है, हमको समझा, ठीक है, पर क्या करूं करके, है ना, करूं क्या मैं करके, होता है ना कभी कभी मन में सवाल है, चलो ठीक है हम गिव अप नहीं किया है, आप करा रहे हो, आपके शब्द मुंह से निकल रहे हैं, अच्छे ही होंगे, पर मैं इसका करूं क्या? इसका यूज होता है सम्स में। इसका यूज कहाँ होता है? इसका यूज होता है बेसिकली सम्स में।
सम्स में क्या गिवन होता है? सम्स में हमें गिवन होता है कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी 100 के बराबर है। सम्स में क्या गिवन होता है? सम्स में गिवन होता है कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितनी है। सम्स में गिवन होता है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी 100 के बराबर है। बताइए थर्ड ओवरटोन कितना होगा? आय हाय हाय, क्या गिवन होता है? गिवन होता है बताइए थर्ड ओवरटोन कितना होगा। चलिए बताइए फोर्थ हार्मोनिक कितना होगा। बताते जाओ अपने कमेंट, कमेंट में ये वाला नहीं लिखो, कमेंट के लिए एक अलग क्वेश्चन देता हूं। बोलो थर्ड ओवरटोन कितना होगा, फोर्थ हार्मोनिक कितना होगा। तो जब आपको काउंट करने आएगा तब सम कर पाओगे ना, आगे काउंट करने नहीं आएगा कहां सम करोगे, बरोबर। So counting is the basic, okay, but नहीं करते हैं मेजोरिटी लोग। चलिए सो एन है 100, फोर्थ हार्मोनिक, बोलो हार्मोनिक में तो कुछ नहीं करना है, फोर्थ हार्मोनिक का मतलब हो जाता है फोर एन, फोर इंटू एन कितना देगा, कम ऑन, फोर इंटू एन यहां से हो जाएगा 400 के बराबर। सो फोर्थ हार्मोनिक हो जाएगा यहां से 400 हर्ट्ज के बराबर। चलिए अब क्या कैलकुलेट करना है, अब कैलकुलेट करना है मुझे यहां से थर्ड ओवरटोन। चलो थर्ड ओवरटोन का मतलब क्या है बोलो, फर्स्ट को काउंट करना है क्या ओवरटोन में? नहीं, बच्चा पैदा हुआ है आवाज रहेगा। सो ये है फर्स्ट ओवरटोन, ये है second overtone, so third overtone होगा यहाँ पर सेवन एन के बराबर। सो बेसिकली यहाँ पर सेवन एन हो जाएगा मेरा यहाँ से थर्ड ओवरटोन, तो हो जाएगा सेवन इंटू हंड्रेड जो कि देगा मुझे 700 हर्ट्ज के बराबर। क्या हो जाएगा, हो जाएगा 700 हर्ट्ज के बराबर। सो ये कैसे आया, ये अगर हम काउंटिंग कर सकते हैं तो ही समझ सकते हो, अदरवाइज हम नहीं समझ सकते हैं। अब फिर बारी आई मेरे इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स की, because engineering के स्टूडेंट्स ही हैं जो उसके बाद जान छिड़कते हैं मेरे ऊपर। इलेवन ट्वेल्थ वाले अपने सेल्फिश रीजंस में ही घूमते रहते हैं, है ना। <laughs> उनका पता नहीं क्या चलता रहता है। MHT CET के टाइम जिंदा हो जाते हैं, इलेवन ट्वेल्थ की वीडियोस कभी नहीं देखते हैं, लास्ट मोमेंट पे एकदम आते हैं। सो अभी इस बार मैंने इंजीनियरिंग वालों को बोला कि चलो मुझे गिफ्ट दो। अब इंजीनियरिंग वाले मेरे एकदम शेर दिल हैं, एकदम द बॉयज वाली पार्टी है। उन्होंने क्या किया, मुझे एकदम हैवी क्वालिटी का स्पीकर दिया जिसमें सारी फ्रीक्वेंसी सुनाई दे, है ना, जिसमें क्या हो रही है, जिसमें यहाँ पे सारी फ्रीक्वेंसी सुनाई दे रही हैं। अब सारी फ्रीक्वेंसी सुनाई दे रही हैं, बोलो टेबल कैसा बनेगा उनका, कम ऑन, क्या लगता है हार्मोनिक्स कैसे बनेंगे सारी फ्रीक्वेंसीज? मेरे पास एक ऐसा स्पीकर दिया है मुझे गिफ्ट में जिसमें सारी फ्रीक्वेंसीज बजती हैं, ऑड भी इवन भी। सो इसका टेबल कैसा बनेगा, इसका टेबल सेम बनेगा कि अलग बनेगा? कम ऑन, हार्मोनिक्स के लिए पूछ रहा हूं, इसका टेबल एग्जैक्टली सेम बनेगा, है ना। इसका टेबल क्या बनेगा, एग्जैक्टली सेम बनेगा। बोलो हार्मोनिक्स में कुछ भी रियलिटी मैटर करती है क्या? कुछ भी नहीं। हार्मोनिक्स का डेफिनेशन क्या है? सो हार्मोनिक्स का डेफिनेशन ही आपका है all integral multiples of n. तुम इवन ऑड कुछ भी होने दो, मेरे को सारे इंटीग्रल मल्टीपल्स लिख के दो, वही हो जाता है मेरा हार्मोनिक का कॉन्सेप्ट। सो यहाँ पर एन हो जाएगा मेरा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी या फिर फर्स्ट हार्मोनिक, जैसा मैं कहना चाहूं।
टू एन हो जाएगा मेरा सेकंड हार्मोनिक, जो नंबर वो हार्मोनिक, थ्री एन हो जाएगा मेरा थर्ड हार्मोनिक, फोर एन हो जाएगा फोर्थ हार्मोनिक, फाइव एन हो जाएगा यहाँ से मेरा फिफ्थ हार्मोनिक, और ऐसा करते करते सो ऑन। चलिए MHTCET पूरा कवर हो रहा है इधर ही, फिर बोलना नहीं सीईटी के टाइम नहीं कराया था। चलिए अब मुझे बताइए ओवरटोन कौन सा है? सो, सारी कौन सी कौन सी फ्रीक्वेंसीज हैं जो रियल में प्रेजेंट हैं? ओवरटोन का डेफिनेशन क्या है? वो फ्रीक्वेंसीज, वो एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसीज जो रियल में प्रेजेंट हैं। बोलो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी को ओवरटोन में काउंट करूं क्या? नहीं। अगर फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी को ओवरटोन में काउंट किया, इसका मतलब बच्चा पैदा हुआ है और तुमको एक्सपेक्टेशन था कि इसको आवाज रहेगा ही नहीं, है ना। सो, आवाज तो रहेगा, फंडामेंटल तो हमेशा रहेगा, तो fundamental is not an extra frequency. Fundamental क्या है? Fundamental is not an extra frequency, तो इसको ओवरटोन में काउंट नहीं करेंगे। टू एन ओवरटोन में काउंट करूं, यस एक्स्ट्रा है, बच्चा एक्स्ट्रा आवाजें निकाल रहा है, थ्री एन ओवरटोन में काउंट होगा, फोर एन ओवरटोन में काउंट होगा। सो यस अभी आप काउंटिंग स्टार्ट कर सकते हो। तो ये हो जाएगा मेरा यहाँ से फर्स्ट ओवरटोन। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा यहाँ से मेरा फर्स्ट ओवरटोन, है ना। अच्छा, यानी जो मेरा फर्स्ट ओवरटोन है वही मेरा क्या है, वही मेरा सेकंड हार्मोनिक है। ये हो जाएगा मेरा यहाँ से सेकंड ओवरटोन, नीचे वाला हो जाएगा मेरा यहाँ से थर्ड ओवरटोन। बोलो ये जो महंगा वाला स्पीकर है इसको फिजिक्स के टेक्स्ट बुक में क्या नाम दिया है? सो यही हमारा हो जाता है ओपन पाइप का कॉन्सेप्ट। सो ओपन पाइप के लिए ये टेबल आपकी वैलिड होती है, एज वेल एज जो आपका स्ट्रिंग का कॉन्सेप्ट है, जो आपकी रस्सी है सोनोमीटर, ये एज वेल एज आपका वैलिड है कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रिंग के लिए, मतलब एक तीर दो निशाना। सो अभी एग्जाम्पल तौर पे MHTCET चल रहा है, आप एग्जाम में बैठे हो, है ना, आपको दिया है कि मेरे स्ट्रिंग की फ्रीक्वेंसी है 150 हर्ट्ज के बराबर, स्ट्रिंग की फ्रीक्वेंसी कितनी है? 150 हर्ट्ज के बराबर है। मुझे बताओ थर्ड हार्मोनिक कितना है, मुझे बताओ सेवेंथ हार्मोनिक कितना है, मुझे बताओ थर्ड ओवरटोन कितना है, मुझे बताओ सेकंड ओवरटोन कितना है। ये चार चीजें अगर आपने बता दी, मतलब अभी आप जाकर अपने लिए जो खाना खाना खा ऑर्डर करके खा सकते हो, पिज्जा वीजा ऑर्डर करके बिंदास खाओ, because success है, सक्सेस। ओके, सक्सेस को सेलिब्रेट करना सीखो। खाली ये चारों के चारों मुझे यहाँ पर सही बताओ। किसके लिए पूछा है मैंने? स्ट्रिंग के लिए पूछा है। अभी अभी क्या बताया मैंने, स्ट्रिंग किस पे वाइब्रेट करती है? तो स्ट्रिंग और ओपन पाइप दोनों आपके वाइब्रेट करते हैं सारी फ्रीक्वेंसीज पे। ओके, वास्तव में ऐसा पाया गया है कि स्ट्रिंग और ओपन पाइप सारी फ्रीक्वेंसीज पे वाइब्रेट करते हैं। चलिए थर्ड हार्मोनिक, सेवेंथ हार्मोनिक, बोलो हार्मोनिक के लिए कभी भी टेबल देखने की जरूरत है क्या? सो टेबल देखने की जरूरत ही नहीं है, जो नंबर होता है वही हार्मोनिक होता है। चलिए, सो यहाँ पर हो जाएगा थ्री इंटू वन फिफ्टी, यहाँ पर हो जाएगा सेवन इंटू वन फिफ्टी। Overtone के लिए काउंटिंग करना पड़ता है, so third overtone, so third overtone कहाँ आ रहा है मेरा? फोर्थ हार्मोनिक पे। सो बेसिकली मुझसे क्या पूछा है यहाँ पर? फोर्थ हार्मोनिक पूछा है।
सेकंड ओवरटोन, सेकंड ओवरटोन कहाँ आ रहा है? आ रहा है थर्ड हार्मोनिक पे। सो बेसिकली यहाँ पर हो जाएगा थ्री इंटू वन फिफ्टी के बराबर। सो ये हो जाएंगे मेरे यहाँ से बेसिक सा मेथड। ये पार्ट हार्मोनिक्स एंड ओवरटोन का समझा तो आप एलिजिबल हो Superposition of Waves के सम्स करने के लिए। इन केस नहीं समझा दूसरी बार वीडियो देखो, ये वाला पार्ट दस मिनट का, फिर भी नहीं समझा तीसरी बार देखो। बस यही बेस्ट एक्सप्लेनेशन पॉसिबल है फ्रॉम अ म्यूजिशियन। इधर मैं टीचर बन के नहीं, थोड़ा सा म्यूजिक के सेंस में आपको समझाया है, वही यहाँ पर आपको मदद कर सकता है। आइडियली ये टर्म्स because आते भी वहीं से हैं। चलिए फाइनली स्टार्ट करते हैं यहाँ पर डेरिवेशन का पार्ट, जो कि सबसे ज्यादा जरूरी है, है ना। ईस्ट और west derivations are the best. So तीन डेरिवेशन यहाँ पर हैं। सो चलिए तीनों डेरिवेशन अभी हम अच्छे से करते हैं। इसमें कॉन्सेप्ट हमारा ये वाला यूज नहीं होगा, जो हार्मोनिक्स एंड ओवरटोन इतना मैंने आपको ज्ञान दिया ये सम्स में दिया, थियोरी में आपको कभी कभी देखा था ये सब, मैं वो सच सच बताओ इतना कुछ सोचा भी था तो कोई सोचता भी नहीं है, to be very honest. Okay चलिए सो बढ़ते हैं आगे की तरफ। यहाँ पर अभी हम देखते हैं तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, उसके बाद जैसे एज यूजुअल मैं कंक्लूजन टेबल बना के देता हूं, यहाँ पर टेबल भी तैयार है। चलिए let's start. सो तीन टॉपिक पढ़ने हैं। स्ट्रेच्ड स्ट्रिंग, स्ट्रेच स्ट्रिंग अभी अभी हमने देखा वाइब्रेट करती है ऑल फ्रीक्वेंसीज पे, ये नेचर में हमने ऑब्जर्व किया है, इसको अभी हमें प्रूफ करना है। क्लोज्ड पाइप वाइब्रेट करता है ऑड फ्रीक्वेंसीज पे, ये नेचर पे हम नेचर में हमने ऑब्जर्व किया है, इसको अभी हमें प्रूफ करना है। ओपन पाइप वाइब्रेट करता है सारी फ्रीक्वेंसीज में, ये नेचर में हमने ऑब्जर्व किया है, इसको अभी हमने प्रूव करना है। पहले पहले मैं स्टार्ट करता हूं यहाँ पर कॉन्सेप्ट ऑफ क्लोज्ड पाइप से। कहाँ स्टार्ट करता हूं? क्लोज्ड पाइप के कॉन्सेप्ट। क्लोज्ड पाइप नाम थोड़ा सा मिसनोमर जैसा नाम है, because हमें लगता है क्लोज होगा पाइप, बट पाइप एक जगह से क्लोज होता है दूसरे जगह से ओपन, तो ये कोई भी सरफेस हमारा हो सकता है। क्या बनेगी? चैप्टर स्टेशनरी वेव का है, सो यहाँ पर स्टेशनरी वेव बनेगी, तो मैं बढ़िया सी स्टेशनरी वेव यहाँ पर बना देता हूँ। काफी लोगों को डायग्राम समझता नहीं है। मैं जब Board Exam के पेपर चेक करता रहता था, सो मैं देखता था लोग सांप बना के आते थे, है ना, ऐसा लगता था बायोलॉजी याद आ गई उनको, ऐसे सांप पे सांप बना के आ जाते थे। ऐसा नहीं है, चीजों को समझो। इतनी इतनी ब्यूटीफुल डेरिवेशन है ये, मैं क्या ही आपको बताऊं। ओके, मजा आएगा डेरिवेशन करने में। हाँ चलिए, सो एग्जाम्पल तौर पे यहाँ पर मैं आपसे पूछता हूं नोड, बोलो नोड का डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? सो नोड का डिस्प्लेसमेंट होता है यहाँ पर जीरो के बराबर। नोड का डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? नोड का डिस्प्लेसमेंट होता है जीरो के बराबर। नोड एक ऐसा बच्चा है घर का जिसको घर से बाहर जाना ही नहीं है, है ना। नोड एक ऐसा बच्चा है घर का जिसको घर से बाहर जाना ही नहीं है। अगर उसको घर से बाहर जाना ही नहीं है तो बोलो घर वालों की फ्रीडम की इसको जरूरत है क्या? कम ऑन, सो घर वालों के फ्रीडम की इसको जरूरत नहीं है, सो नोड को फ्रीडम नहीं चाहिए, राइट। नोड को क्या चाहिए? नोड को फ्रीडम नहीं चाहिए, है ना। सो नोड को फ्रीडम यहां पर नहीं चाहिए।
एंटीनोड घर का वो बच्चा है जिसको मैक्सिमम घूमते फिरते रहना है, बरोबर। एंटीनोड को ऊपर नीचे ऊपर नीचे आते रहना है। सो बोलो एंटीनोड के पेरेंट्स कैसे होने चाहिए? एंटीनोड के घर वाले ऐसे होने चाहिए जो फ्रीडम इसको देते रहें। सो एंटीनोड को क्या चाहिए? एंटीनोड को फ्रीडम यहाँ पर चाहिए, राइट। एंटीनोड को फ्रीडम यहाँ पर क्या चाहिए? एंटीनोड को फ्रीडम यहाँ पर चाहिए। अगर आपने ये समझ लिया, इसका मतलब आप कोई भी डायग्राम इस चैप्टर का बना सकते हैं खुद ब खुद, बिना किसी भी रेफरेंस के। I repeat, बिना किसी भी रेफरेंस के आप खुद से डायग्राम यहाँ पर बना सकते हैं। मुझे बताइए, ग्लास के अंदर वाले भाग में क्या कह रहा हूं मैं, क्या कह रहा हूं मैं, ग्लास के अंदर वाले भाग में फ्रीडम है क्या? कम ऑन, ग्लास के अंदर वाले सेक्शन में फ्रीडम है क्या? फ्रीडम नहीं है। सो अंदर हमेशा क्या बनेगा? कम ऑन, सो अंदर हमेशा नोड बनेगा, हमेशा क्या बनेगा? हमेशा नोड बनेगा। ये चीज हमेशा के लिए यहाँ पर फिक्स हो गई, हमेशा के लिए क्या हो गई? हमेशा के लिए यहाँ पर फिक्स हो गई। ग्लास के ऊपर वाले सेगमेंट में क्या बनेगा? सो ग्लास के ऊपर वाले सेगमेंट में हमेशा यहाँ पर एंटी नोड बनेगा। सॉरी, ग्लास के ऊपर वाले सेक्शन में बोलो ऊपर फ्रीडम है कि नहीं? सो ऊपर हमेशा फ्रीडम है, खुला सा है, है ना। खुला सा है का मतलब क्या है? ग्लास का ऊपर वाला सेक्शन खुला खुला है, मस्त फ्रीडम है। और फ्रीडम किसको चाहिए? फ्रीडम एंटीनोड को चाहिए। सो यहाँ पर क्या बनेगा? ऊपर वाले सेक्शन में मेरा यहाँ से बन जाएगा एंटीनोड बनेगा। यहाँ पर क्या बनेगा? यहाँ पर मेरा बनेगा एंटीनोड। यहाँ पर क्या बनेगा? बनेगा एंटीनोड। ओके, तो ये फिक्स है, इधर नोड बनेगा, इधर एंटीनोड बनेगा, हमेशा के लिए क्या है? हमेशा के लिए ये फिक्स है, है ना। किधर भी चाहो आप, ओपन पाइप में चाहो, बोलो ओपन पाइप ऊपर से भी खुला है, नीचे से भी खुला है, बरोबर। ओपन पाइप अगर मैं ध्यान से देखूं, ओपन पाइप इधर से भी ओपन है, ओपन पाइप उधर से भी ओपन है। बोलो ओपन पाइप में हमेशा क्या बनेगा? कम ऑन, ओपन पाइप में ऊपर भी हमेशा एंटी नोड ही बनेगा, ओपन पाइप में नीचे भी हमेशा एंटी नोड ही बनेगा, because ऊपर भी खुलासा है, यानी ऊपर भी फ्रीडम है और नीचे भी फ्रीडम है। As well as open pipe में यहाँ भी एंटी नोड बनेगा, मतलब हर जगह ऊपर और नीचे एंटी नोड ही एंटी नोड यहाँ पर बनता रहेगा। एंड उसी प्रकार से अगर मैं बात करूं यहाँ पर स्ट्रिंग के बारे में, स्ट्रिंग क्या होती है? Come on, vibration produce on a string. String क्या होती है? रस्सी। अरे रस्सी दो जगहों से बंधी हुई रहती है मेरे दोस्त, है ना। सोनोमीटर में आपने देखा है, पीछे आगे दोनों जगह से रस्सी बंधी हुई होती है। रस्सी बंधी हुई है, इसका मतलब फ्रीडम है क्या? नहीं है। सो हमेशा यहाँ क्या बनेगा? नोड। रस्सी बंधी हुई है, फ्रीडम है क्या यहाँ पर? नहीं है। फ्रीडम किसको नहीं चाहिए? नोड को नहीं चाहिए। यहाँ पर बनेगा नोड। एंड ऑब्वियसली बीच में क्या बनेगा? बीच में यहाँ पे बनेगा एंटी नोड। इस वजह से पेपर राइडर हम बीच में रखते हैं। ओ, तभी पेपर राइडर बीच में रखते हैं। हाँ, अभी समझा होगा काफी लोगों को। चलिए, सो इस लॉजिक से मैंने आपको डायग्राम्स का आधार समझा लिया कि नोड एंटी नोड कहाँ बनेगा। नहीं आता है स्टूडेंट्स को, तो अभी I hope आप लोगों ने समझ लिया, राइट। चलिए, अब मुझे बताइए नोड से एंटी नोड बनाना है, सो मैं क्या कर सकता हूं, डायग्राम को मेरे यहां से यहां तक कंसीडर करूं, है ना, डायग्राम को यहां से लेके यहां तक कंसीडर करूं, है ना। सो ये वाला जो डायग्राम ऐसा टेढ़ा बना हुआ है, इसको क्या कर दूं, उसको ऐसा यहाँ से सीधा कर लूं, राइट। क्या कर दूं, ये जो डायग्राम मेरा यहाँ पर टेढ़ा बना हुआ है उसको क्या कर दूं, यहाँ पर सीधा कर दूं, राइट है। यहाँ से लेके यहाँ तक मैं डायग्राम कंसीडर कर रहा हूं, यहाँ पर सीधा कर देता हूँ। सो बेसिकली इसको सीधा कर लूं तो कुछ नहीं बनेगा, बस क्या है, आधी वेव बनेगी, है ना, आधी वेव क्या, आधा लूप बनेगा बेसिकली। सो डायग्राम मेरा यहाँ पर कुछ देखने में ऐसा दिखता है, डायग्राम देखने में क्या दिखता है, कुछ ऐसा दिखता है। अब ये मैंने क्या किया, नोड लिया और एंटी नोड लिया। अब मुझे बताइए बाजू वाला एंटी नोड रोएगा, बाजू वाला एंटी नोड बोलेगा सर आप पार्शियलिटी करते हो, अभी अभी आपने बोला ऊपर वाले सरफेस पे एंटी नोड बनेगा, मुझे लगा आप मुझे सिलेक्ट करोगे, आपने तो पहले वाले एंटी नोड को सिलेक्ट किया, आप तो टॉपर्स पे ही ध्यान देते हो, तो ये वाला एंटी नोड रो रहा है। बोलो because ये वाला एंटी नोड रो रहा है, इसको चुप कराने के लिए एक और डायग्राम बना दूं क्या, है ना। चुप कराने के लिए बेचारे को क्या करता हूं, एक और डायग्राम बनाता हूं, उसको लग रहा है मैं पार्शियलिटी करता हूं। सो बेसिकली अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, यहां से लेके यहां तक डायग्राम ऐसा सीधा करके ड्रॉ करना पड़ेगा। सो इवेंचुअली क्या हो जाएगा, इवेंचुअली ये डायग्राम यहां से कुछ ऐसा दिखेगा। कैसा दिखेगा ये वाला डायग्राम, यहां से कुछ ऐसा दिखेगा। तो मैंने सोचा चलो अभी ये खुश हो जाएगा, बोलेगा कि अरे हाँ सर हमारे पार्शियलिटी तो नहीं करते हैं, सर हमारे दिल के बहुत अच्छे हैं, बरोबर। अब क्या हो रहा है, तीसरा वाला एंटी नोड यहाँ पर बोल रहा है सर आप तो खाली बस होशियार लोगों पे जो आपको आगे आगे दिखते हैं उन पे ध्यान देते हो, आपने तो बोला था ऊपर एंटी नोड बनना चाहिए, इधर तो कुछ हो नहीं रहा है, आप चीटिंग करते हो। तो मैं बोलता हूँ नहीं यार मैं ऐसे नहीं करता हूँ, तो मैं चल तुझे भी बनाता हूँ। सो मैं इसको भी बनाता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो अभी यहाँ से लेके वहां तक डायग्राम बनाना है। सो यहाँ से लेके यहाँ तक डायग्राम को हम क्या कर देंगे, थोड़ा सा कन्वर्ट कर देंगे। ढाई लूप मेरे हिसाब से यहाँ पर बन रहा है। सो ये एक, ये यहाँ से दो, है ना। चलिए, सो मैंने ढाई लूप यहाँ पर बना दिया, ऊपर एंटी नोड है, यहाँ पर नोड है। अब समझा क्या टेक्स्ट बुक में तीन तीन डायग्राम क्यों है, सोचो। <laughs> अभी समझा क्या टेक्स्ट बुक में तीन तीन डायग्राम क्यों है, समझता ही नहीं है, अभी समझा होगा। अब चौथा बोल रहे हैं आप तो चीटिंग करते हो, बोलो एक एक को चुप कराऊंगा क्या, मैं बोला जा हाँ करता हूँ चीटिंग, जो करना है कर ले, है ना। सो तभी हम तीन केसेस कंसीडर करते हैं। I hope आपको डायग्राम कैसे बनता है आज समझा, नहीं समझता है, कुछ भी नहीं समझता है, सीईटी बोर्ड उड़ा देते हैं लोग इसको, है ना। चलिए मैं बोल रहा हूँ, ये मैं सीईटी का बताते जा रहा हूँ साथ में, MHTCET के सम्स में रिजल्ट चाहिए मुझे, ओके। चलिए, सो बस डायग्राम बन गया। अब डेरिवेशन के लिए क्या लगेगा, डेरिवेशन के लिए एक आध मिनट ही लगेगा। चलिए डेरिवेशन यहाँ पर कर लेते हैं। सो पहले वाले डायग्राम में क्या है, पहले वाले डायग्राम में यहाँ पर एक वी जैसा स्ट्रक्चर बना है, चलिए क्लोज्ड ग्लास है, सो यहाँ पर क्लोज्ड ग्लास ले लेता हूँ। V is equals to होता है n times of lambda, right? N is equals to हो जाएगा यहाँ पे v divided by lambda. मुझे बताइए इस ग्लास का लेंथ क्या है? इस ग्लास का लेंथ है यहाँ से L के बराबर। मुझे बताइए ये वेव का लेंथ कितना है? सो ये है नोड, ये है एंटी नोड। बोलो नोड और एंटी नोड के बीच का डिस्टेंस कितना होता है? सो नोड और एंटी नोड के बीच का डिस्टेंस हम कैलकुलेट कर चुके हैं, होता है लैम्डा बाय फोर के बराबर। ये डिस्टेंस हो जाएगा यहाँ से लैम्डा बाय फोर के बराबर। सो ग्लास है मेरा एल लेंथ का बराबर, ये वाली लेंथ एल भी है, ये वाली लेंथ लैम्डा बाय फोर भी है। सो लैम्डा कितना मिलेगा? लैम्डा मिलेगा यहाँ से फोर टाइम्स ऑफ एल के बराबर। यहाँ पर क्या कर दूंगा, सब्सटीट्यूट कर दूंगा, मिलेगा n is equal to V upon में फोर टाइम्स ऑफ एल के बराबर। ये हो जाती है यहाँ से मेरी इक्वेशन नंबर वन। क्या हो जाती है? ये हो जाती है यहाँ से मेरी इक्वेशन नंबर वन। करते हैं सेकंड वाला केस कंसीडर। सेकंड वाले केस में क्या बना था? सेकंड वाले केस में यहाँ पर ऐसा कुछ बना था, डेड लूप बना था। सो डेड लूप यहाँ से मैं बना देता हूँ कुछ इस प्रकार से। चलिए ये लेंथ कितनी है? सो ये लेंथ है यहाँ पर एल के बराबर। ये लेंथ और कितनी है? सो जिन लोगों को काउंटिंग में कंफ्यूजन होता है, बोलो आधा लूप कितने का होता है? आधा लूप होता है लैम्डा बाय फोर के बराबर, याद है क्या? कम ऑन, आधा लूप कितना होता है? आधा लूप होता है लैम्डा बाय फोर के बराबर। अब ये एक लूप है बरोबर, पूरा का पूरा एक लूप है लैम्डा बाय टू के बराबर। सो आधे लूप को याद रखो, आधा लूप कितना है? लैम्डा बाय फोर के बराबर है। सो देखो कितने आधे लूप्स हैं यहाँ पर। सो यहाँ पर ये है एक आधा लूप, ये है दूसरा आधा लूप, ये है तीसरा आधा लूप। सो तीन आधे लूप्स हैं। सो हो जाएगा यहाँ पर लेंथ थ्री लैम्डा बाय यहाँ से फोर के बराबर। N dash is equal to क्या होगा? हो जाएगा यहाँ से v divided by lambda के बराबर। ये ग्लास की लेंथ एल है, पर ये ग्लास की लेंथ यहाँ से थ्री लैम्डा बाय फोर के बराबर भी है। लैम्डा कितना हो जाएगा? लैम्डा यहाँ से हो जाएगा four L divided by three के बराबर। ये क्या कर दूंगा, ऊपर पुट कर दूंगा, क्या मिलेगा? We upon में यहाँ से four L divided by three के बराबर। ध्यान से देखो v upon four L किसके बराबर है? V upon four L तो बराबर है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी एन के बराबर। सो v upon four L के बराबर क्या डाल दूंगा, यहाँ पर डाल दूंगा थ्री टाइम्स ऑफ एन के बराबर, यानी एन डैश कितना मिला है? एन डैश यहाँ पे मिला है थ्री टाइम्स ऑफ एन के बराबर। कितना मिला है यहाँ पर? थ्री टाइम्स ऑफ एन के बराबर। टेक्स्ट बुक वालों ने एंड करेक्शन वेंड करेक्शन डाला है, अब तक कमेंट आ गया होगा एंड करेक्शन किधर है। अरे एंड करेक्शन लास्ट में एक ही स्टेप ऐड करते जाना, कुछ मैटर नहीं करेगा, बट पहले फिजिक्स समझो। जितना टॉपिक को हार्ड करके समझते जाओगे बाउंसर जाएगा। अब करते हैं यहाँ से तीसरा वाला डेरिवेशन। तीसरे वाले डेरिवेशन में कितने लूप है? यहाँ पर ढाई लूप है, तो कंसीडर करते हैं यहाँ पर हम ढाई लूप।
चलिए अभी अभी एटलीस्ट सांप आप नहीं बनाओ क्या होगे। ये लेंथ कितना है, ये लेंथ है एल के बराबर। यहाँ पर कितने आधे लूप हैं, सो ये एक आधा लूप, ये दूसरा आधा लूप, ये तीसरा आधा लूप, ये चौथा आधा लूप और ये पांचवा आधा लूप। सो बेसिकली ये कितना हो जाएगा, फाइव टाइम्स आधे लूप की लेंथ कितना देखा था, सो देखा था लैम्डा बाय फोर। अभी ये आप कैसे भी लिख सकते हो, मैं आधे लूप से काउंट करता हूं, आप जैसे आपको मन करे लिख सकते हो, बट आंसर यहाँ पर राइट लिखना। चलिए सो लेंथ is equal to कितना हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ से फाइव लैम्डा बाय फोर के बराबर। सो लैम्डा कितना हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा हमारा four L divided by five के बराबर। एन डबल डैश कितना होगा यहाँ से, V divided by lambda. Lambda कितना है यहाँ से, लैम्डा है four L divided by five के बराबर। We by four L किसके बराबर है, ये तो बराबर है फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के। यहाँ पर ये गायब हो जाएगा, क्या मिलेगा मुझे, कम ऑन, सो ये गायब हो जाएगा, मिलेगा फाइव टाइम्स ऑफ एन के बराबर। N double dash is equal to कितना आएगा, N double dash is equal to यहाँ पर आएगा मेरा three times of five times of N के बराबर। ध्यान से देखो ये तो सारी ऑड फ्रीक्वेंसीज हैं, five N, three N, N, ये क्या है, सारी ऑड फ्रीक्वेंसीज हैं। यानी जो चीज मैं आपको कह रहा था कि क्लोज्ड पाइप सिर्फ और सिर्फ ऑड फ्रीक्वेंसीज पे वाइब्रेट करता है, ये उसका सबूत है, है ना। और यही रीजन है हम तीन बार करते हैं, because N मिल गया, थ्री एन मिल गया, है ना। Board Exam में टाइम नहीं है सो थ्री पे खत्म कर सकते हो, ओके, बट टू मिलता तो मैं अटक जाता ना कि टू के बाद फोर आएगा इवन के थ्री आएगा। सो यहाँ पर आप डेरिवेशन Board Exam में टाइम कम मिल रहा है, थ्री एन पे भी खत्म कर सकते हो ये बोल के कि ऐसा फाइव सेवन और वगैरह वगैरह करते करते सारी चीजें यहाँ पर मुझे मिलती जाएंगी। देखो कितना ब्यूटीफुल है, मेरे को मजा आता है इस डेरिवेशन में, पता नहीं क्यों, और मेरे स्टूडेंट्स को भी यूजुअली तो आता है, उम्मीद करता हूं आज से आप लोगों को भी आएगा। चलिए कंसिडर करते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ यहाँ पर ओपन पाइप। अब ओपन पाइप में मुझे इतने पर्सनली एफर्ट्स नहीं डालने पड़ेंगे because आप लोग पॉज करके खुद से करके देखो। क्या करो, पॉज करके खुद से करके देखो, आपको खुद ब खुद सब चीजें यहाँ पर समझ में आ जाएंगी। चलिए तो यहाँ पर एंटी नोड से एंटी नोड से एंटी नोड यहाँ पर लगते जाएगा। चलो सो ओपन पाइप में क्या देखा, ओपन पाइप में फ्रीडम है दोनों जगह, हमको दोनों जगह क्या चाहिए, दोनों जगह हमको फ्रीडम चाहिए भी। सो क्या होगा, यहां से लेके यहां तक मैं पहले डायग्राम बना लेता हूं, ठीक है। सो कैसा बनेगा, कुछ इस प्रकार से आधा शेप बनेगा, एक्स जैसा कुछ शेप, क्रोमोसोम जैसा शेप यहाँ पर कुछ मुझे मिले। अच्छा, मैंने सोचा जिंदगी खुश है, सरल है, मजा मजा है जिंदगी में, मेरा हो गया। यहाँ पर एक ही डायग्राम से मैं प्रूफ करूंगा। ये एंटी नोड भड़क गया, बोला आप तो सिर्फ MHTCET वालों पे ही ध्यान देते हो, है ना, आप तो यहाँ इलेवेंथ का बच्चा है, बोलेगा आप तो सिर्फ इंजीनियरिंग बैचेस में ही पड़े रहते हो सारा दिन, इलेवेंथ का तो कुछ कराते ही नहीं हो, है ना। टेंथ वाला बोलेगा आप तो सिर्फ बस उधर ही ध्यान देते हो, M H T C T, M H T C T, engineering counselling, engineering counselling करते रहते हो। सो मैं उसको समझा रहा हूँ कि नहीं भाई ऐसा नहीं करता हूँ, चल तुझे भी कराता हूँ सिलेबस। तो अभी मैं यहाँ से एंटी नोड से लेके यहाँ तक कंसीडर करूंगा। सो एक लूप बीच में बनेगा ये वाला, आधा लूप ऊपर आधा लूप नीचे। सो डायग्राम मेरे हिसाब से कुछ यहाँ पर ऐसा रहेगा, एक लूप ऊपर बीच में पूरा लूप, यहाँ पर ऐसा लूप। ये दूसरा डायग्राम बना। अब फिर ये एंटी नोड रो रहा है, बोलता है आप इंजीनियरिंग पे दाम ध्यान देते हो, सीईटी में नहीं आते हो। तो लॉजिक समझा कि डायग्राम्स क्यों बन रहे हैं। कम ऑन, ये मैं बार बार ऐसे एक्स्ट्रा बात, ऐसा मजा नहीं आ रहा है मुझे, मैं समझाना चाहता हूं आपको कि क्या कर रहा हूं मैं, ताकि आपको भी समझ में आए। चलिए कॉन्सेप्ट हमारा वही वैसा ही है, बहुत ज्यादा सिंपल है। ये लेंथ क्या है, ये लेंथ है एल के बराबर, ये लेंथ क्या है, ये लेंथ है एल के बराबर। और एट द सेम टाइम ये लेंथ क्या है बोलो, एंटी नोड और एंटी नोड के बीच का डिस्टेंस कितना होता है। सो एंटी नोड और एंटी नोड के बीच का डिस्टेंस होता है लैम्डा बाय टू के बराबर, है ना। एंटी नोड और एंटी नोड के बीच का डिस्टेंस मतलब ये आधा लूप, ये आधा लूप, बोलो दो बार आधे लूप, आधे लूप का लेंथ आपने देखा था लैम्डा बाय फोर के बराबर। सो कितना मिलेगा यहाँ से, मिलेगा लैम्डा बाय टू के बराबर, है ना। सो आधे लूप का लेंथ आपको पता है, आप कैसी भी वेव गिवन हो आप उसको काउंट कर सकते हो। यहाँ पर कितने आधे लूप हैं, सो यहाँ पर एक दो तीन चार आधे लूप हैं। सो बेसिकली यहाँ पर लेंथ कितना हो जाएगा, four times lambda by four के बराबर, जिसको आप साफ साफ लिख सकते हो कि ये तो पूरा एक वेव के बराबर वेवलेंथ आपको यहाँ पर मिल गया है। बोलो इधर ही सॉल्व कर लूं क्या, मुझे ऐसा कुछ मिल ही नहीं रहा है कि मैं अगले स्लाइड पे करूं क्योंकि टाइम पास है। एन इज इक्वल थ्री हो जाएगा we by lambda, बरोबर। एल इज इक्वल थ्री है यहाँ पर लैम्डा बाय टू के बराबर, लैम्डा कितना है यहाँ पर टू टाइम्स ऑफ एल के बराबर। चलो भाई ये हो जाएगा आपका पहला पहला फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का formula, N is equal three V upon में यहाँ पे टू टाइम्स ऑफ एल। उसी प्रकार से यहाँ पर क्या है, यहाँ पर लेंथ कितना है, सो यहाँ पर लेंथ है लैम्डा के बराबर। सो एन इज इक्वल थ्री कितना होगा, यहाँ पर हो जाएगा we upon में लैम्डा के बराबर। लैम्डा कितना है, लैम्डा है यहाँ से मेरा फोर एल बाय फोर के बराबर। सो उसको मैं लिख देता हूँ, चलो फोर बाय यहाँ पर एल के बराबर। अब एडजस्ट करना है मुझे, मुझे क्या करना है, एन डैश में एन लाना है। कैसे लाऊंगा, सो एन डैश में अगर एन लाना है सो मल्टीप्लाई और डिवाइड करना पड़ेगा यहाँ पर टू से। सो मल्टीप्लाई कर देता हूँ टू से, डिवाइड कर देता हूँ टू से। सो we by two L क्या हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ से मेरा एन के बराबर। सो एन डैश कितना मिलेगा, एन डैश यहाँ से मिलेगा टू टाइम्स ऑफ एन के बराबर। एंड उसी प्रकार से यहाँ पर अगर मैं थर्ड वेव का फाइंड करूं, सो थर्ड वेव का आंसर कितना आता है, सो थर्ड वेव का आंसर आप खुद ही कर सकते हो, आंसर आ जाता है थ्री टाइम्स ऑफ एन के बराबर। इसका मतलब यहाँ पर क्या है, एन भी है, टू एन भी है, थ्री एन भी है, सो फोर एन भी होगा, सो फाइव एन भी होगा। इसका मतलब ओपन पाइप हमारा वाइब्रेट करता है यहाँ पर सारी फ्रीक्वेंसीज पे। ओपन पाइप किस पे वाइब्रेट करता है, वाइब्रेट करता है यहाँ पर हमारी सारी की सारी फ्रीक्वेंसीज पे।
तो ये मैंने प्रूफ कर लिया, ये मैंने प्रूफ कर लिया। इसमें से Board Exam में एक टॉपिक 90% चांसेस होते ही हैं आने के। अब आ जाते हैं, हम डिस्कस करते हैं स्ट्रिंग का पार्ट। स्ट्रिंग के साथ हमारा सोनोमीटर भी यहाँ पर हो जाएगा। अच्छा, बट उससे पहले थोड़ा सा हम करेक्शन कर देते हैं। अभी आप लोग बोलोगे सर आप कितना इजीली करा देते हो, है ना, कमेंट आते सर आप कितना इजीली करा देते हो, ये टॉपिक हमें तो बहुत हार्ड लगता था। यस I appreciate कि आपको अच्छा लगा, बट स्टिल यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन करना पड़ेगा। हम लोगों ने क्या कंसीडर किया है कि हमारी वेव ग्लास के बॉर्डर पे ही समाप्त हो जा रही है, है ना। हमारा अजम्पशन क्या है? हमारा अजम्पशन है कि हमारी वेव बॉर्डर पे ही समाप्त हो जा रही है। पर मुझे बताइए ऐसा कुछ सिग्नल विग्नल है क्या कि हवलदार रुका है पावती फटेगा, कम ऑन <laughs> ऐसा कुछ सिग्नल है क्या? एग्जाम्पल तौर पे जैसे ये वाला डायग्राम हम दिखाते हैं कि एटमॉस्फेयर, मीजोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, ट्रोपोस्फियर, पर मुझे बताइए आसमान में क्या ऐसे कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बने हुए हैं क्या? कम ऑन, कि इधर से मीजोस्फीयर चौक शुरू होता है, है ना, <laughs> बरोबर, जैसे चौक होता है शहरों में, इधर से स्ट्रेटोस्फीयर का गली शुरू होता है, है ना, इधर से ट्रोपोस्फियर का अड्डा है। ऐसे परफेक्ट कॉन्सेंट्रिक चीजें नहीं होती हैं, है ना, रैंडम होता है, बाउंड्री नहीं होती, ऐसा कोई दीवार वीवार नहीं होता है। उसी प्रकार से मुझे बताइए क्या गारंटी है कि वेव मेरी ग्लास खत्म होते हुए खड़े खरा, ग्लास खत्म होते हुए ही खत्म हो जाएगी? ग्लास खत्म होते हुए ही खत्म हो जाएगी तो वो क्या, जैसे वो पापड़ वाला एक सीन डायलॉग होता है, टंग ट्विस्टर। सो बेसिकली ऐसा नहीं होता है, ग्लास खत्म होने के बाद भी वेव मेरी यहाँ से थोड़ी थोड़ी आगे जाती है। ओके, ग्लास खत्म होने के बाद भी क्या होती है, वेव हमारी यहाँ से थोड़ी थोड़ी आगे जाती है, ठीक है। सो, उसको हम कहते हैं end correction. End correction experiment से निकाला जाता है। एंड करेक्शन कैसे निकाला जाता है? एक्सपेरिमेंट से निकाला जाता है। और एंड करेक्शन कितना होता है? एंड करेक्शन हो जाता है 0.3 टाइम्स ऑफ डायामीटर के बराबर। क्या होता है एंड करेक्शन? 0.3 टाइम्स ऑफ डायामीटर के बराबर। यानी ये जो ग्लास का डायामीटर रहेगा उसके ऊपर एंड करेक्शन मेरा यहाँ पे निर्भर करेगा। इसका कोई भी प्रूफ एज सच नहीं है। सो, इसका मतलब अभी तक हम क्या कर रहे थे, अभी तक हम जितना भी मुझे लेंथ मिल रहा था, अगर मुझे ये वाला लेंथ मिला है सो मैं ये वाला लेंथ ले रहा था, बट अब मुझे क्या पता है, अब मुझे ये भी पता है कि थोड़ा सा लेंथ यहाँ पर आगे भी जाएगा, थोड़ा सा लेंथ मुझे भी आगे भी जाएगा। सो बोलो टोटल लेंथ कितना हो जाएगा? सो टोटल लेंथ हो जाएगा जितना हम लेते हुए आए थे प्लस यहाँ पे थोड़ा सा एंड करेक्शन मुझे एंड करना पड़ेगा। सो टोटल लेंथ एल कितना हो जाएगा, हो जाएगा यहाँ से स्मॉल एल प्लस ई के बराबर। तो मुझे बताइए क्या डेरिवेशन पूरा बदल जाएगा?
कौन पूरा डेरिवेशन खत्म? अरे नहीं यार, जितना डेरिवेशन आपने किया है लास्ट में सिर्फ एंड करेक्शन का एक लाइन ऐड कर देना है। क्या करना है, लास्ट में सिर्फ यहाँ पे एंड करेक्शन का एक लाइन ऐड कर देना है, v अपॉन में यहाँ से 4 टाइम्स ऑफ L प्लस E के बराबर। दैट्स इट, खत्म खत्म। कितना इजीली हो गया। अभी इसको तुम हार्ड बोलोगे, हार्ड मत बोल देना यार। लेंथ के जगह क्या किया, लेंथ के जगह सिर्फ मैंने यहाँ पर L प्लस E कर दिया, खत्म, सिंपल लॉजिक। उसी प्रकार से अगर मेरा पाइप दोनों जगह से खुला हुआ है, है ना, मेरा पाइप क्या है, मेरा पाइप दोनों जगह से खुला हुआ है, एंड करेक्शन यहां भी लगेगा, एंड करेक्शन यहां भी लगेगा। सो फॉर्मूला क्या हो जाएगी, L is equal to यहां पर हो जाएगा हमारा small l plus two times of end correction के बराबर। क्या हो जाएगा, small l plus two times of end correction के बराबर। सो यही फॉर्मूला यहां पर हमारी क्या हो जाएगी, कम ऑन, सो यही फॉर्मूला हमारी यहाँ पर हो जाएगी, 2 तो बाहर ही रहेगा, यहाँ पर हो जाएगा L plus two times of end correction के बराबर, as simple as that. Okay, so मेरे हिसाब से दो derivations आपको बहुत स्मूथ तरीके से समझे होंगे। आइए डिस्कस करते हैं अभी वाइब्रेशंस ऑफ स्ट्रिंग। ये तो मस्ती मजाक करते करते यहाँ पर हो जाएगा, ज्यादा दिक्कत इसमें यहाँ पर आएगी भी नहीं। Let's start. अब सबसे पहली पहली बात, ये जो पीछे बात हो रही थी ये सब हमारी थी लॉन्जिट्यूडनल वेव्स, बरोबर। ये सब वेव्स कौन सी थी, ये सारी वेव्स हमारी थी लॉन्जिट्यूडनल वेव। जो हमारा स्ट्रिंग का डेरिवेशन है, तो स्ट्रिंग का डेरिवेशन बेसिकली हमारा है for a transverse wave, right, है ना। रस्सी वाली वेव का नाम क्या है, रस्सी वाली वेव में क्रेस्ट और ट्रफ बनता है। सो बेसिकली ये है हमारे ट्रांसवर्स वेव का डेरिवेशन। ट्रांसवर्स वेव की फॉर्मूला क्लास 11th साउंड में न्यूटन दे चुका है कि वेलोसिटी is equals to हो जाता है root of T by M के बराबर, जहां पर टी होता है tension in the string. Tension जितना ज्यादा होगा, बोलो रस्सी जितनी ज्यादा टाइट होगी वेलोसिटी उतनी ज्यादा फास्ट होगी वेव की, क्योंकि वाइब्रेशंस इजीली पास हो जाएंगे। <clears throat> रस्सी ऐसे लटक रही है ढीली ढीली, कुछ नहीं होने वाला है, राइट। सो बेसिकली टी यहाँ पर हो जाएगा टेंशन। स्मॉल एम क्या होता है, स्मॉल एम होता है लीनियर मास डेंसिटी, जिसको हम कहते हैं mass per unit length of the यहाँ पर वायर के बराबर। ओके, चलिए, सो ये दोनों हो जाते हैं हमारे यहाँ पर बेसिक सा फंडा। सो दैट्स इट। अभी क्या है, अभी वापस से टाइम पास है यहाँ पर, चलो वही वही वापस से वही सब करता रहूंगा मैं। अभी रो, रोएंगे, एक दो जन रोएंगे, बोलेंगे पार्शियलिटी करते हो, ऐसा करते हो, वैसा करते हो, एक दो का सुनेंगे, बाकियों को बोलेंगे हाँ करते हैं, जो करना है करो। चलो, सो मुझे क्या पता है, मुझे पता है नोड नोड बनता है यहाँ पर, है ना, क्या बनता है यहाँ पर, नोड बनता है रस्सियों के बीच में। सो बेसिकली यहाँ पर है एक पॉइंट जहां पे बनेगा नोड, यहाँ पर है दूसरी पॉइंट जहां पर बनेगा नोड। बोलो पहला वाला सेक्शन बना दूं क्या, है ना, नोड नोड के बीच में एक एंटी नोड बना देता हूं। सो ये हो जाएगा मेरा पहला वाला सेक्शन, ये हो जाएगा यहाँ से मेरा पहला वाला डायग्राम भी।
है ना। और ये हमको दिखता है, कपड़ा, कपड़ा सुखाने की तार है उसमें ऐसा कर लो, गिटार है उसमें ऐसा कर लो, ये तो आंखों से विजिबल होता है। इसको हम कहते हैं फ्री वाइब्रेशन। क्या कहते हैं? Free vibration. So free vibration, ये आपका फ्री वाइब्रेशन है, ये आपका फर्स्ट केस हमेशा फ्री वाइब्रेशन होता है, बिकॉज तभी तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आ रही है। ये चीज नहीं पता होगी, फर्स्ट केस कभी भी फ्री वाइब्रेशन होता है, बाकी ये सब फोर्सफुली लाए जाते हैं, सो वो लोग होते हैं फोर्स्ड वाइब्रेशन। सो मैंने ये दोनों नोड्स कंसीडर किए, मेरा ये डायग्राम बना, ये वाला नोड रोना चालू हो गया, बोला सर आप तो बहुत बड़े चीटर हो, आप तो सिर्फ जो फर्स्ट स्टूडेंट्स आ रहे हैं उनको ध्यान दे रहे हो, आप हमको ध्यान दे ही नहीं रहे हो। सो ये क्या कर रहे हो आप, ऐसा कर रहे हो आप, वैसा कर रहे हो। मैं बोला नहीं नहीं ऐसा बात नहीं है, चल तुझे कंसीडर करता हूँ। सो मैं डायग्राम बना लेता हूँ यहाँ से यहाँ तक। सो बेसिकली एक पूरी वेव बन रही है उसमें। चलिए सो डायग्राम मेरा बनेगा यहाँ से कुछ ऐसा। अब इसको कंसीडर किया, ये वाला नोड बोल रहा है, इधर दो बार बन गया है, ये बोल रहा है आप चीटिंग करते हो ऐसा वैसा, तो अभी उसको भी कंसीडर करते हैं। सो उसको कंसीडर करूं, सो तीन वेव यहाँ से बनानी पड़ेगी। जिन्होंने भी अभी होगा इधर कोई ना कोई अभी प्रकट हुआ होगा, है ना, कोई ना कोई होगा जो सीधा आया होगा, लेक्चर चालू किया होगा, स्ट्रिंग देख रहा होगा, पहले का आधा घंटा देखो, मतलब ऐसा या दुआएं, मेरे लिए दुआएं मांगोगे भगवान से, सच्ची बोल रहा हूँ। <laughs> नहीं तो होता है कोई भी किधर से भी फॉरवर्ड करके देखता है, फिर बोलता है ये क्या किया, अरे पहले का देखो थोड़ा सा, ठीक है। चलिए सो ये हो जाते हैं हमारे यहाँ पर तीन डायग्राम। तीनों डायग्राम को सॉल्व करने का तरीका बहुत ज्यादा आसान है। चलिए केस बाय केस करते हैं। पहले केस में सिर्फ एक ही लूप है, है ना। चलिए सो ऐसा लूप बन रहा है, ये लेंथ है मेरे रस्सी का एल के बराबर, ठीक है। ये लेंथ कितना होता है, सो नोड और नोड के बीच का डिस्टेंस होता है लैम्डा बाय टू के बराबर। सो लैम्डा बाय टू किसके बराबर है, लैम्डा बाय टू यहाँ पर बराबर है एल के। So lambda is equals three है यहाँ से टू एल के बराबर। एन इज इक्वल्स थ्री होता है वी बाय लैम्डा। वेलोसिटी यहाँ पर क्या है, वेलोसिटी यहाँ पर है root of T by M के बराबर। लैम्डा क्या है यहाँ से वन अपॉइंट टू एल के बराबर। अरे यही तो है हमारी फाइनल फॉर्मूला। देखो सोनोमीटर एक्सपेरिमेंट इसी फॉर्मूला के ऊपर दो प्रैक्टिकल्स हैं। सो यस यही हो जाती है हमारी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की यहाँ पर फॉर्मूला। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद यहाँ पर हमें दो वेव्स कंसीडर करनी है। तो चलिए कंसीडर करते हैं यहाँ पर हम दो वेव्स। तो दो वेव्स कंसीडर करेंगे कुछ इस प्रकार से। चलिए ये लेंथ कितनी है, ये लेंथ है एल, ये लेंथ लैम्डा के टर्म्स में कितनी है, तो ये तो पूरी वेव है, आंखों से नजर आ रही है। सो लैम्डा कितना है, लैम्डा है यहाँ से एल के बराबर। N is equal three formula है v divided by lambda. V कितना है यहाँ से root of T by M के बराबर है, बरोबर। और यहाँ से कितना है, ये है वन बाय एल के बराबर। बोलो एन डैश में मुझे एन पैदा करना है, क्या करना पड़ेगा, टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड करना पड़ेगा। सो बेसिकली टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देते हैं। सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये पूरा का पूरा फॉर्मूला मेरा हो जाएगा एन के बराबर, है ना, ये पूरा फॉर्मूला हो जाएगा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के बराबर। So N dash is equal to हो जाएगा यहाँ पर टू टाइम्स ऑफ एन के बराबर, है ना, क्या हो जाएगा, हो जाएगा टू टाइम्स ऑफ एन के बराबर। ऑन द सेम बेसिस बोलो N dash is equal to three N proof कर सकते हो क्या? ओके, सो यही हो जाता है हमारा यहाँ पर बेसिक सा फंडा। क्या हो जाता है, यही हो जाता है हमारा यहाँ पर बेसिक सा फंडा। एंड इसी प्रकार से हमारा कॉन्सेप्चुअल चैप्टर हो जाता है समाप्त। ओके, समाप्त यार, 80, 80, 85% चैप्टर यहाँ पर समाप्त हुआ, जो हमारा मेजर पार्ट था। पहले का तो ये टाइम पास है, प्रॉपर्टी वॉपर्टी ठीक था, यहाँ से जो कॉन्सेप्चुअल चैप्टर चालू हुआ जो एंट्रेंस एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, वो वाला पार्ट यहाँ पर हो जाता है समाप्त। अब आपको मैं देता हूं एक कंक्लूजन टेबल, है ना, अब आपको देता हूं यहाँ पर कंक्लूजन टेबल। वो कंक्लूजन टेबल करने के बाद हम जो छोटे मोटे बचे कुछ टॉपिक है उनको जल्द ही निपटा देंगे। ओके, सो एक ब्रेक ले लो भले कंक्लूजन टेबल देख के, उसके बाद चैप्टर में बीट्स आता है इंपॉर्टेंट टॉपिक, बट बीट्स के सम्स में मजा है, derivations में इतना मजा उसके नहीं है। ओके, चलिए, सो लेट्स स्टार्ट। चलिए, सो ये है आपका द फाइनल कंक्लूजन टेबल यहाँ पर। सो चाहे स्ट्रिंग हो चाहे ओपन पाइप हो, दोनों सारी फ्रीक्वेंसीज पे वाइब्रेट करती हैं। सो ये है आपका टेबल। ये टेबल में एक एड ऑन है जो काफी कम टीचर्स को भी कम टीचर्स को पता होता है, बेसिक ऑब्जर्वेशन है बट स्टिल काफी ज्यादा डेटा बेस्ड है। कभी-कभी ना एग्जाम में आपको बोलेंगे ही नहीं सेकंड हार्मोनिक फर्स्ट ओवरटोन ये वो, बोलेंगे तीन लूप है। क्या बोलेंगे? बोलेंगे तीन लूप है। सो आपको क्या समझना है, तीन लूप मतलब बोलो दो लूप मतलब टू एन, एक लूप मतलब एन, सो तीन लूप मतलब थ्री एन यानी थर्ड हार्मोनिक। सो बेसिकली ये जो भी लिखा है मैंने स्ट्रिंग के लिए वैलिड है। किसके लिए वैलिड है? सिर्फ और सिर्फ स्ट्रिंग के लिए वैलिड है, ठीक है। तो ये है आपका इसका कंक्लूजन टेबल, चाहो तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैं बाहर चला जाता हूँ। और उसी प्रकार से ये है आपका क्लोज्ड पाइप का कंक्लूजन टेबल जो कि सिर्फ और सिर्फ वाइब्रेट करता है ऑड फ्रीक्वेंसीज पे। हाँ, उसके बाद यहाँ पर कुछ फॉर्मूलाज आ जाती हैं, एंड करेक्शन का प्रूफ एंड वगैरह वगैरह, उसको भी देख लेते हैं। सो बेसिकली कंसीडर ये फास्ट फास्ट, अभी यहाँ से अपना चौथे गियर में गाड़ी जाएगी क्योंकि कुछ भी ज्यादा खास नहीं है, सब बेसिक बेसिक है। चलिए, एक पाइप है मेरे पास, फ्रीक्वेंसी है एन वन, लेंथ है एल वन। दूसरा पाइप है मेरे पास, फ्रीक्वेंसी है एन टू, लेंथ है एल टू।
हवा की वेलोसिटी कभी बदलती है क्या? Come on, velocity of air कभी बदलती है क्या? सो एयर की वेलोसिटी नहीं बदलती है। सो मैं कह सकता हूं हवा की वेलोसिटी जो यहां रहेगी उतनी ही हवा की वेलोसिटी यहां भी रहेगी। V1 is equal to V2। अब यहां पर ये ओपन पाइप है, ओपन पाइप की फॉर्मूला क्या थी? ओपन पाइप की फॉर्मूला थी n is equal to V upon में 2L के बराबर। सो V हो जाएगा 2 टाइम्स ऑफ यहाँ पे NL के बराबर। 2 और 2 कैंसिल, लेंथ का एंड करेक्शन वाला फॉर्मूला डालेंगे यहाँ पर, मल्टीप्लाई कर दो, एंड करेक्शन वाले टर्म्स एक तरफ, दूसरे टर्म्स दूसरे तरफ, एंड करेक्शन कॉमन निकालो, that's it, formula यहाँ से आपकी आ जाती है, खत्म। अब इसमें पुराने टेक्स्ट बुक में प्रिंटिंग मिस्टेक है, गलत फॉर्मूला दिया गया है, मेरे वीडियो पे कमेंट नहीं आना चाहिए कि गलत है। <laughs> ओके, पुराने टेक्स्ट बुक में प्रिंटिंग मिस्टेक है, फॉर्मूला रॉन्ग है, रॉन्ग। ओके, सो किसी के पास अगर पुराना टेक्स्ट बुक है सो एक बार वेरीफाई कर लेना। चलिए, क्लोज्ड पाइप, दो पाइप कंसीडर करते हैं, एक का लेंथ है L1, एक का लेंथ है यहाँ से L2, एक की फ्रीक्वेंसी है N1, एक की फ्रीक्वेंसी है N2, velocity of sound तो दोनों के थ्रू सेम ही रहेगा, है ना। सो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर क्लोज्ड पाइप की फॉर्मूला है n is equal to V upon में 4L। अभी ना इसमें कंफ्यूजन होता है स्टूडेंट्स को, सर कौन सा फॉर्मूला किधर लगाएं, याद नहीं आता है ऐसा वैसा। तो मैं पर्सनली, मुझे ये फॉर्मूला 7-8 साल से कैसे याद है, तो मुझे कैसे याद है, मुझे डेरिवेशन याद है। डेरिवेशन मुझे क्या याद है, क्लोज पाइप में मेरा, मेरा पाइप कुछ ऐसा लगता है, वेव ऐसे बनती है, सो ये है लैम्डा बाय 4 के बराबर, ये कितना है, ये है लैम्डा बाय 4 के बराबर। सो क्लोज पाइप की फॉर्मूला में 4 का टर्म आएगा, बस मुझे इतना याद है। अगर क्लोज्ड में 4 आएगा तो ओपन में 2 आएगा, ठीक है। चलिए, सो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 4 और 4 हो जाएगा कैंसिल, एंड करेक्शन का टर्म डाल दो यहाँ पर, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, यहाँ वाले टर्म्स इस तरफ, एंड करेक्शन वाले टर्म्स उस तरफ, आंसर यहाँ पर आ जाएगा। सो ये दो फॉर्मूलाज आप सेफर साइड के लिए यहाँ पर लिख सकते हो। उसके बाद आ जाता है laws of tension. Laws of tension आपका प्योरली आधारित है सोनोमीटर के एक्सपेरिमेंट पे, तो सोनोमीटर का आप एक्सपेरिमेंटल वीडियो वैसे भी देखोगे तो उसमें मैंने काफी ज्यादा डिटेल में ये सब कराया है। सो फंडा वही है, लॉ स्ट्रिंग की फॉर्मूला कंसीडर करो, दो टर्म्स को कांस्टेंट कर दो। सो अगर मैं बोलता हूं मेरा टेंशन और मास कांस्टेंट है, सो बोलो टेंशन कांस्टेंट है, ये मैं बोलता हूं खुद, ओके, कि let us assume that my tension, मतलब मैंने रस्सी नहीं बदल रहा हूं, रस्सी का टेंशन मेरा कांस्टेंट है और मास पर यूनिट लेंथ भी कांस्टेंट है, दोनों चीजें मेरी कांस्टेंट है। सो 2 तो कांस्टेंट ही होगा, सो मुझे सीधा मिल जाएगा N L is equal to constant. इसके ऊपर पूरा 25 मिनट का एक्सपेरिमेंट है, सो ये तीनों आप मैं बोलूंगा वहीं से देखो तो ज्यादा बेहतर होगा, वैसे भी आपको कॉलेज में करना ही है। उसी प्रकार से अगर मैं बोलूं एल एन एम कांस्टेंट है तो क्या हो जाएगा, एन इज प्रोपोर्शनल टू हो जाएगा रूट ऑफ 2। ये भी आप सब लोगों को कंपलसरी एक्सपेरिमेंट है, सो प्लीज उसको देखो, एक्सपेरिमेंटली दिखाया है मैंने। एंड फाइनली थर्ड हो जाता है law of linear density, N is inversely proportional to mass.
अब मास को मैं फर्दर क्या लिख सकता हूँ? स्मॉल एम हमारा हो जाता है मास पर यूनिट लेंथ के बराबर। बोलो फर्दर मोर मास क्या होगा? सो मास हो जाएगा डेंसिटी इनटू वॉल्यूम के बराबर। सो यहाँ पर मैं ऐसा भी कह सकता हूँ कि frequency is inversely proportional to density. Volume क्या होती है? वॉल्यूम होती है pi r square, pi constant है। सो अगेन मैं कह सकता हूँ n is inversely proportional to one upon r square. अगर रूट हटेगा वहां से तो आ जाएगा यहाँ पे वन बाय are का टर्म। ये चीजें तो बहुत ज्यादा बेसिक है, आप एक मिनट पॉज करके सिर्फ स्क्रीन पे देख लोगे, सारी चीजें कवर हो जाएंगी। फंडा वही है, दो चीजें फॉर्मूलाज में से कांस्टेंट रखो तो दो एक आपके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, और फ्रीक्वेंसी तो हर जगह यहाँ पर है ही। फाइनली डिस्कस करते हैं the last topic of this video, the concept of beats. Beats का मतलब क्या होता है? सो बीट्स का यहां पर मतलब होता है, डेफिनेशन क्या है, whenever there is difference in frequency, okay, जब जब फ्रीक्वेंसीज में अंतर होता है बीट्स प्रोड्यूस होती है। क्या प्रोड्यूस होती है? जब जब फ्रीक्वेंसीज में अंतर होता है बीट्स प्रोड्यूस होती है। सो, मेरी जो पिछली वीडियो है, मतलब पिछली मतलब चार पांच साल पुरानी वीडियो है, उसमें मैंने बीट्स प्रोड्यूस करके डिफरेंसेस बना के सब करके करके चीजों को सुनाया है। ओके, बट अनफॉर्चुनेटली अभी मेरे पास एज ऑफ now कोई एंड्रॉयड फोन नहीं है, तो इस वीडियो में मैं आपको नहीं सुना पाऊंगा। ओके, क्योंकि बीट्स बनती कैसी हैं बना के दिखाया है मैंने उसमें, आप चाहो तो आप उसमें देख सकते हो उस वीडियो में। सो ये मेरा वीडियो है फॉर्मेशन ऑफ बीट्स। शुरुआत में मैंने ना इसमें बीट्स बना के दिखाई है। लेनोवो का फोन था मेरा। सो ज्यादा मस्ती नहीं करते हैं, स्पीकर खराब हो जाता है, ठीक है। ज्यादा मस्ती करोगे ना उस ऐप से, ऐप्स आते थे उस टाइम पे। कब की वीडियो है ये? चार साल पहले की वीडियो है, चार या हाँ चार साल पहले की वीडियो है। सो बेसिकली इसमें मैंने बीट्स सुना के दिखाई है, पूरा का पूरा ऐसा बजाया है बीट्स मैंने। ओके, सो यहाँ पर
ऊपर नीचे जा रहा है। थोड़ी फ्रीक्वेंसी
सो मैं I hope आवाज आ रहा है।
तो कुछ आवाज आपने सुना होगा कि वैक्सिंग मीनिंग हो रहा है, यानी कि ऊपर नीचे जा रहा है।
देख रहे हो? एक मिनट।
अब थोड़ी फ्रीक्वेंसीज बढ़ाते हैं, अब 602 और 605।
602 और 605 मैंने दो वेव्स प्रोड्यूस की है, 602 और 605 पाँच हर्ट्ज की। तो बोलो डिफरेंस कितना होता है? डिफरेंस होता है थ्री, यानी एक सेकंड में हमको ऐसा तीन बार ऊपर नीचे साउंड सुनाई देगा। Okay, so that is the basic funda. Okay,
नौ सौ nine thirty eight, nine forty one.
वापस से तीन ही रखा है यहाँ पर मैंने आंसर।
बेसिकली बीट्स में क्या होता है, बीट्स में यहाँ पर हमारा बेसिक सा फंडा होता है, डिफरेंस होता है। क्या होता है, whenever there is difference, oops <laughs> so beats में बेसिकली क्या होता है, बीट्स में बेसिकली यहाँ पर डिफरेंस होता है। सो डिफरेंस का मतलब क्या है यहाँ पर कि जब जब दो वेव्स में फर्क होगा फ्रीक्वेंसी में, पूरे फिजिक्स में अभी तक ऑसिलेशंस चैप्टर हो, Superposition of Waves chapter हो, जो भी वेव इक्वेशंस हम दो कंपेयर करते थे फ्रीक्वेंसी सेम लेते थे। ये मैंने ऑसिलेशंस में भी बताया था कि कोई भी डेरिवेशन होने दो, ओमेगा हमेशा सेम होता है। बीट्स की एकमात्र डेरिवेशन ऐसी है पूरे फिजिक्स में जिसमें फ्रीक्वेंसी हम अलग लेते हैं। सो, जब हम अलग-अलग फ्रीक्वेंसी की दो वेव्स को आपस में भेजते हैं, ओके, जब हम दो अलग-अलग फ्रीक्वेंसी की वेव्स को आपस में भेजते हैं तो बेसिकली क्या हो जाता है, उनके बीच में हो जाता है सुपरपोजिशन। क्या हो जाता है, उनके बीच में हो जाता है सुपरपोजिशन। और सुपरपोजिशन का जो साउंड होता है वो कुछ होता है हमारा जो आपने सुना, जिसको हम कहते हैं beats. Beats are heard. So beats में बेसिकली क्या होता है, अगर आपको एक सेकंड में समझना है, कितने सेकंड में, अगर आपको एक सेकंड में समझना है तो आप समझ सकते हो एम्बुलेंस का आवाज। क्या समझ सकते हो, समझ सकते हो एम्बुलेंस का आवाज। बोलो एम्बुलेंस का आवाज क्या होता है? टाणा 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 टाणा। सो ये प्रॉपर आपका बीट्स का आवाज है। पुलिस का आवाज भी क्या होता है, ऐसा ही होता है, टाणा टाणा। सो बेसिकली ये क्या है, ये सब बीट्स हैं, बीट्स। ओके, मतलब हम क्या कर रहे हैं, हम दो फ्रीक्वेंसीज को यहाँ पर छोड़ दे रहे हैं। एक का फ्रीक्वेंसी है समझो 100 हर्ट्ज, एक का फ्रीक्वेंसी मैं रखूंगा यहाँ से 102 हर्ट्ज, है ना। दोनों को क्या करा दूंगा, दो को दोनों को करा दूंगा सुपरपोजिशन। सुपरपोजिशन कराऊंगा तो क्या हो जाएगा, सुपरपोजिशन कराऊंगा तो इनके बीच में constructive destructive, constructive destructive, constructive destructive interference होता रहेगा। अब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, साउंड बढ़ेगा, साउंड बढ़ेगा, उसको हम कहते हैं वैक्सिंग। डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, साउंड कम होगा, साउंड कम होने को हम कहते हैं वेनिंग। समझ रहे हो, यहाँ पर फ्रीक्वेंसी अलग है। पहले क्या होता था, मैं एग्जांपल भी आपको कैसे देता था, मैं आपको एग्जांपल भी बहुत कुछ ऐसे दे देता था कि ये मेरी एक वेव है, ये मेरी दूसरी वेव है, दोनों को ऐड किया, प्लस टू प्लस टू बचेगा प्लस फोर। अब फ्रीक्वेंसी ही अलग है। अगर आपकी एक वेव इतनी जगह में आ रही है तो दूसरी वेव में, दूसरी वेव की फ्रीक्वेंसी अगर टेन है तो हो सकता है दूसरी ऐसी दस वेव्स आ जाएं, है ना। तो यहाँ पर जीरो वीरो कुछ नहीं होगा, इधर कम ज्यादा कम ज्यादा कम ज्यादा कम ज्यादा होता रहेगा। इस वजह से बीट्स एक अलग टॉपिक होता है, because यहाँ पर फ्रीक्वेंसी अलग है। पूरे फिजिक्स में फ्रीक्वेंसी अलग हमने कहीं पर नहीं ली थी, मैं वापस बोल रहा हूँ, ठीक है। सो जब एम्बुलेंस का आवाज ऐसा बढ़ता है, टा वैक्सिंग, वेनिंग, टा सो बेसिकली ऐसे करते करते waxing waning waxing waning waning का मतलब गायब होना। अब कोई बोलेगा सर कंफ्यूजन होता है इसमें भी, अरे हम कहते नहीं है चाँद वेन हो रहा है, the moon is waning, right, moon जा रहा है। चलिए सो आइए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर डेरिवेशन का पार्ट। डेरिवेशन यहाँ पर सिंपल सी है, कंसीडर करेंगे यहाँ पर हम दो इक्वेशंस, ठीक है। कंसीडर करूँगा मेरी वेव ओरिजिन पे है, ओरिजिन पे है तो एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ पर हो जाएगा मेरा जीरो के बराबर। सो मेरे पास ये दो इक्वेशंस बचेंगी। बाय प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन दोनों को कर देंगे यहाँ पर ऐड, ए कॉमन निकाल के लगा देंगे sine C plus sine D, sine C plus sine D लगाऊँगा। सो बेसिकली यहाँ पर मैंने लगाया है two sine of C plus D by two into cos of C minus D by two. Omega क्या होता है? ओमेगा होता है टू पाई। ये सब हो चुका है, सब डेरिवेशन ही हो चुका है, वही करना है। जहाँ से शुरू करेंगे फाइनल इक्वेशन कैसी होनी चाहिए बोलो? फाइनल इक्वेशन में लॉगरिथम ये वो होना चाहिए? नहीं नहीं, फाइनल इक्वेशन में साइन का टर्म ही होना चाहिए। सो बेसिकली ओमेगा का वैल्यू यहाँ पर सब्सटीट्यूट करेंगे। ओमेगा होगा two pi N one, two pi N two, two pi को निकाल दूँगा यहाँ से कॉमन, यहाँ पर भी टू पाई कॉमन, अंदर बचेगा कुछ ऐसा। बोलो ये कुछ ऐसा नहीं लग रहा है कि मैं एवरेज ले रहा हूँ? कम ऑन, दो फ्रीक्वेंसीज का एवरेज ले रहा हूँ, तो यस एवरेज यहाँ पर क्या हो जाएगा, n is equal to हो जाएगा N one plus N two divide by two के बराबर। और मुझे एक बात तो बताना, शुरू मैंने साइन से किया है तो खत्म कहाँ करूँगा, खत्म भी साइन पे करूँगा, तो ये कॉस को एक साथ रख के साइन को अलग रख दूँगा। ये जो भी टर्म है इसको बोल दूँगा कि ये टर्म मेरा है एम्पलीट्यूड के बराबर। किसके बराबर है? ये टर्म मेरा एम्पलीट्यूड के बराबर है। और ये हो जाएगी मेरी फाइनल इक्वेशन, जो कि शक्ल से पहली वाली इक्वेशन से मिलती है। तो मैं कहूँगा बीट्स भी क्या है, बीट्स भी एक प्रकार की वेव ही है। सुपरपोजिशन होने के बाद भी मुझे क्या मिलता है, मुझे एक प्रकार की वेव ही मिलती है। ये डेरिवेशन तीसरी बार हो रही है, पहला ऑसिलेशंस में, दूसरा आज के लेक्चर में, तीसरा यहाँ पर। इस वजह से हम इस पे भाव भी नहीं देंगे। अभी यहाँ पर करते हैं जैसे हमने पढ़ा था नोड्स एंटी नोड्स कंडीशन, वैसे ही यहाँ पर है वैक्सिंग एंड वेनिंग। वैक्सिंग का मतलब होता है आवाज बढ़ना। जब आवाज बढ़ेगा, सो मेरी एम्पलीट्यूड की इक्वेशन क्या है, ये है यहाँ पर मेरी एम्पलीट्यूड की इक्वेशन। जब आवाज बढ़ेगा बोलो कॉस का टर्म क्या होना चाहिए, कम ऑन। अगर आपको एलएचएस को मैक्सिमम करना है, आरएचएस भी क्या होना चाहिए, आरएचएस भी मैक्सिमम होना चाहिए, यानी आरएचएस होना चाहिए वन के बराबर। आरएचएस वन कब होगा, जब एम्पलीट्यूड हो मेरा यहाँ से प्लस माइनस टू ए के बराबर, बरोबर है ना। एलएचएस में आपके पास ये पूरा टर्म है। अब मुझे एक बात बताओ ना सिंपल, मुझे ये मैक्सिमम करना है, ये मैक्सिमम कब होगा, जब मेरा कॉस मैक्सिमम हो। कॉस की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, होती है प्लस माइनस वन। अरे आरएचएस में प्लस माइनस वन कब आएगा, जब एम्पलीट्यूड होगा मेरा प्लस माइनस टू ए के बराबर।
सो टू ए और टू ए क्या हो जाएगा, टू ए और टू ए यहाँ से हो जाएगा मेरा कैंसिल। सो जब दोनों टू ए टू ए यहाँ से हो जाएंगे कैंसिल तो इवेंचुअली मुझे क्या मिलेगा, प्लस माइनस वन। अभी अभी मैंने पूछा था थोड़ी देर पहले कि कॉस प्लस माइनस वन कब कब होता है। सो अभी अभी हम देख चुके हैं जीरो पे होता है, पाई पे होता है, टू पाई पे होता है। वापस से वही सब रणनीति करेंगे, पाई पाई कॉस कॉस, बोलो कॉस कैंसिल नहीं होता है बट यहाँ पर ईज दिखाने के लिए मैं कैंसिल कर रहा हूं। एंड फाइनली ये मिल जाता है मुझे यहाँ पर टाइम पीरियड। कोई भी दो समय के बीच में आप डिफरेंस निकालो आपको समय कांस्टेंट मिलेगा। इसका मतलब है यहाँ पर भी जो वेव्स प्रोड्यूस हो रही हैं वो भी एकदम पीरियोडिक होती हैं, ठीक है। उसी प्रकार से वेनिंग में समय, वेनिंग में क्या होना चाहिए, सो वेनिंग का मतलब होता है आवाज घटना। आवाज घटना मतलब कॉस की वैल्यू क्या होनी चाहिए, कॉस की वैल्यू होनी चाहिए मिनिमम। कॉस की मिनिमम वैल्यू होती है जीरो। कॉस की वैल्यू जीरो होती है तो यहाँ पर जीरो डाल दूंगा, टू ए को वहां भेज दूंगा जैसे पहले किया था। देखो नोट्स एंटी नोट्स में सब हो चुका है, अगर आप भूल भटक गए हो इतनी देर में तो मैं आपको दिखा सकता हूँ। नोट्स का जब कंडीशन कर रहे थे सब ये हम कर चुके हैं, है ना। देखो सब हो चुका है, वापस हो रहा है ये सब। चलिए सो बेसिकली यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हमारा जीरो वहां चला जाएगा, सो टू ए डिवाइडेड में यहाँ two A multiplication with zero हो जाएगा यहाँ पे हमारा जीरो के बराबर। कॉस की वैल्यू जीरो कब होती है, ये सारे टर्म्स में जीरो होती है। Pi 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 cancel, cos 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 neutralise हो जाएगा, कैंसिल तो नहीं होता है। यहाँ पर मिलेगा हमें इन दोनों का टाइम पीरियड। बोलो किसी भी दो समय के बीच का यहाँ पर आंसर निकालो। सो टी वन कितना है, टी वन है यहाँ पर half times of N one minus N two, बरोबर। टी टू कितना है, टी टू है यहाँ पर three by two times of N one minus N two. बोलो दोनों को माइनस करूंगा आंसर क्या आएगा। So T two minus T one करेंगे आंसर कितना आएगा, सो आंसर आ जाएगा थ्री माइनस वन हो जाएगा two divided by two N one minus N two, यानी आंसर कितना बचेगा यहाँ से one upon N one minus N two. अगर मैं पहले वैक्सिंग में ये डिफरेंस निकालूं, अभी वैक्सिंग में मैं इनको माइनस करूं, चलो मैं कंसीडर करता हूं टी वन है मेरा यहाँ से जीरो के बराबर, कंसीडर करता हूं टी टू है यहाँ से मेरा one upon N one minus N two के बराबर। बोलो अगर यहाँ से मैं जो डिफरेंस निकालूं और वहां से जो डिफरेंस मिल रहा है, ध्यान से देखो दोनों सेम है, राइट, है ना, सेम है। आप किसको भी माइनस करो, इसको इससे माइनस करो, इसको इससे माइनस करो, दोनों जगह आपको आंसर एक ही आता है कि time period is equals to T is equals to हो जाता है यहाँ पर वन अपॉन में N one minus N two के बराबर, चाहे वैक्सिंग हो या चाहे वेनिंग हो। इसका मतलब बीट्स भी हमारे यहाँ पर हो जाते हैं प्योरली पीरियोडिक फिनोमिना। क्या हो जाता है, बीट्स भी हो जाता है यहाँ पर हमारा प्योरली पीरियोडिक फिनोमिना।
बीट्स के एप्लीकेशन क्या होते हैं? तो सबसे पहला पहला एप्लीकेशन बीट्स का हो जाता है अननोन फ्रीक्वेंसी को फाइंड करना। अगर मेरे पास एक ट्यूनिंग फॉक है और मेरे पास एक बीट्स की मशीन है, सो अगर मैं दोनों को बजा रहा हूं साथ में, सो मुझे 10 बीट सुनाई दे रही हैं। तो जो मशीन मेरे हाथ में है मैं देखूंगा उसमें फ्रीक्वेंसी कितना है। सो जो मशीन मेरे हाथ में है उसमें फ्रीक्वेंसी है 500, इधर का फ्रीक्वेंसी मुझे नहीं पता है, जिस भी अननोन डिवाइस का मुझे फाइंड करना है, पर बीट्स मुझे 10 सुनाई दे रही है, तो बोलो इसका फ्रीक्वेंसी कितना होगा? तो या तो इसका फ्रीक्वेंसी होगा 490 या तो इसका फ्रीक्वेंसी होगा 510, है ना। सो इस प्रकार से बीट्स से हम अननोन चीजों की फ्रीक्वेंसी कंपेयर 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 करते करते फाइंड करते हैं, जो हम सम्स में करते हैं। उसी प्रकार से मैं एक म्यूजिकल शो में आया हूं, मुझे सारी चीजें रेजोनेंस में चाहिए, मुझे सबका फ्रीक्वेंसी सेम चाहिए। पियानो वाला पियानो बजाएगा, गिटार वाला गिटार बजाएगा। मैं लैपटॉप में कनेक्शन में देखूंगा कितना बीट्स बन रहा है, तो 3 बीट्स बन रहा है, तो पियानो वाले को बोलूंगा थोड़ा सा सुर नीचे कर अपना, या गिटार वाले को बोलूंगा थोड़ी सी स्ट्रिंग अपनी टाइट कर ताकि तेरी फ्रीक्वेंसी बढ़े। गिटार वाले ने वहां से स्ट्रिंग को टाइट किया, फ्रीक्वेंसी बढ़ी, अब मुझे 2 बीट सुनाई दे रही है। गिटार वाले को बोलूंगा थोड़ा और टाइट कर। ऐसा करते करते जब तक मुझे परफेक्ट सिंक्रोनाइजेशन नहीं मिल रहा है तब तक मैं करता रहूंगा। सो बीट्स के थ्रू हम हार्मोनी क्रिएट कर सकते हैं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट में। ये थे एप्लीकेशन ऑफ बीट्स। एक रेडार करके उन्होंने एप्लीकेशन <laughs> दिया है, बट वो बहुत ज्यादा डिटेल्ड है, इतना ज्यादा उसमें मजा भी नहीं है। चलिए डिस्कस करते हैं यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड। चलिए, सो पहला पहला हो जाता है यहाँ पर लाउडनेस। ये पूरा का पूरा क्लास 11th का है, मैं आपको बता दूं पूरा word by word class 11th में दिया गया है, ये सब पूरा 11th का है, उसमें डिटेल में दिया गया है। यहाँ पर थोड़ा सुपरफिशियल है लाउडनेस का, बस इसमें ज्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पर डेफिनेशंस लिखो and that's it. So loudness का डेफिनेशन क्या है? It is the human perception to the intensity of the sound. तो ये हो जाएगी हमारी फर्स्ट पॉइंट। उसके बाद समझाओ कि sound is a wave, it is a longitudinal wave. Longitudinal wave is also called as pressure wave, जो पूरे लेक्चर में बताया है। It consists of compression and rarefaction. We hear the sound when longitudinal wave or the pressure wave or the compressions or rarefactions fall on our ear, then the pressure is created, then we can hear the sound. तो पूरा मैकेनिज्म समझाओ, क्या समझाओ, पूरा का पूरा मैकेनिज्म समझाओ और फाइनली फॉर्मूला दे दो। So beta is equals to the होता है 10 times log to the base 10 intensity of the sound upon the minimum intensity. So आपको पता होगा काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में मैंने आपको बताया था, जिंदगी में हमेशा हम कंपेयर करते हैं, एमिसिविटी कंपेयर करते हैं ब्लैक बॉडी से, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कंपेयर करते हैं एयर से, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कंपेयर करते हैं वैक्यूम से, उसी प्रकार से यहाँ पर आई जीरो हो जाता है हमारा मिनिमम रेफरेंस इंटेंसिटी, जो कि होता है ten raise to minus twelve watts per metre square के बराबर। और ये होता है हमारा यूजुअली बेल्स में। तो अगर आपको डेसिबल और बेल का कन्वर्जन चाहिए, जो कि मैं सम्स के समय बताऊंगा, अभी नहीं, सो ये है आपका कन्वर्जन, और बीटा हमारा रिप्रेजेंट करता है साउंड लेवल में। और अगर आपको लाउडनेस का यूनिट जानना है तो फॉन हो जाता है हमारे लाउडनेस का यूनिट। तो यहाँ पर मैंने एक, इसमें कम से कम आपकी पांच पॉइंट लगेगी जो मैंने इतना बताया समझाने में कि कान में प्रेशर गिरता है, कंप्रेशन आता है, रेयर फ्रैक्शन आता है। यहाँ पर ये फॉर्मूला, यहाँ पर ये थोड़ा सा डेटा, करीबन करीबन छः से आठ पॉइंट यहाँ पर आपको लाउडनेस में से देखना है, that's it. ये मज़ेदार टॉपिक नहीं है, रट्टा मार टॉपिक्स होते हैं, इनमें ज़्यादा समय वेस्ट नहीं कर सकते हैं। अच्छा, डिस्कस करते हैं concept of pitch and frequency. ना पिच का डेफिनेशन जो टेक्स्ट बुक में है टेक्निकली सही नहीं है। ओके, टेक्निकली पिच का जो डेफिनेशन दिया गया है, मतलब आप चाहो कर सकते हो, बट वो डेफिनेशन नहीं है। थोड़ा सा समझते हैं बात को, पियानो में क्या होता है। मैं बार बार पियानो क्यों कह रहा हूं, because वो बेसिक फंडा है सारे सुरों का, राइट। पियानो को किंग ऑफ म्यूजिक कहा जाता है, बाकी किसी इंस्ट्रूमेंट को किंग नाम नहीं दिया गया है। सो पियानो में क्या होता है बेसिकली, <coughs> पियानो में इतने सारे सुर हैं, बरोबर। नीचे वाले सुर यूजुअली हमारे बहुत ज्यादा कम फ्रीक्वेंसी के होते हैं, तो जिनके आवाज में बहुत ज्यादा बेस होता है। अभी इस पे मेरी अलग वीडियो है दस मिनट की, अगर आपको पियानो में रेजोनेंस, अगर पियानो में पिच समझना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, अगर भूल जाऊं तो खाली कमेंट कर देना, मैं बता दूंगा। सो बेसिकली यहाँ पर नीचे वाले स्वरों में क्या होता है, नीचे वाले स्वर बहुत ज्यादा मोटे होते हैं, ओके, जिनको खराश के टोन में बात करना हो ऐसे तो एकदम खराश वाला बेस वाला टोन हमारा नीचे वाला होता है। यहाँ वाला टोन ये मेरा टोन है, अगर कोई पूछे मेरा स्वर कौन सा है, तो जब भी मैं गाना गाता हूँ तो मेरे वाली रेंज ये रहती है, ओके, एक नॉर्मल रेंज रहती है। एंड उसके बाद ये हो जाती है हमारी higher pitch, okay. So higher pitch मतलब जो लड़कियों का आवाज होता है, लड़कियों का आवाज हायर पिच में होता है। अभी अगर आप चाहो मैं अपनी पिच को चेंज कर सकता हूँ, देखो मैं करके दिखाता हूँ। चलिए, सो अभी मैंने यहाँ पर मेरी पिच चेंज कर दी है। सो ये वाली पिच काफी ज्यादा हाई पिच है, इस पिच पे मैं अगर चिल्लाना चाहूँ मैं चिल्ला सकता हूँ और किसी के भी कान में ना बहुत ज्यादा प्रेशर फील होगा। ओके, सो ये मैं अपनी पिच की फ्रीक्वेंसी को बढ़ा के गया हूँ। सो बेसिकली हर सुर की खुद की फ्रीक्वेंसी होती है, ओके, हर सुर की यहाँ पर खुद की क्या होती है, हर सुर की खुद की फ्रीक्वेंसी होती है, पर हर इंसान की एक खुद की फ्रीक्वेंसी होती है जिसपे वो मैक्सिमम समय बात करता है, राइट। अभी मैक्सिमम समय मैं ऐसे ही बात करूंगा ना, मैं ऐसे से वो खराश निकाल के थोड़ी बात करूंगा। तो जो हमारी पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी होती है जिससे हम सबसे ज्यादा कंफर्टेबल होते हैं उसको कहा जाता है पिच। क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है पिच। ओके, जैसे अरिजीत सिंह की एक पर्टिकुलर पिच है, ओके, हाई स्काई हाई स्केल में वो आती है, अरिजीत सिंह की एक पर्टिकुलर पिच है, बट ऐसा नहीं है कि वो लोअर पिच में नहीं गा सकता है या वो हायर पिच में उससे नहीं गा सकता है, गा सकता है, बट अरिजीत सिंह जब बात कर रहा है उसकी एक पर्टिकुलर पिच होती है। ओके, उसी प्रकार से इन्होंने पिच का डेफिनेशन दिया, it is a sensation of sound which helps the listener to distinguish between the lower and higher frequency. मतलब इन्होंने वही बोला है जो मैं कह रहा था कि अरिजीत सिंह की एक पर्टिकुलर पिच है, वो हाई पिच भी जा सकता है उससे, वो लो पिच भी जा सकता है उससे, बट वो इतना कंफर्टेबल नहीं होगा। जैसे मैंने अभी हाई पिच में आवाज निकाल के दिखाया, मैंने बहुत पिच हाई कर दी, जिनको म्यूजिक नॉलेज होगा समझेगा, नहीं तो टाइम पास लगेगा। और वो जो मैंने खराश वाला आवाज निकाला था वो बहुत लो पिच था। ओके, तो वो कर सकता हूं, बट मेरा बीच में जो होता है ना, सो वो बेसिकली पिच होता है। यानी पिच मतलब वो फ्रीक्वेंसी है जिससे हम 99% ऑफ द टाइम्स बात करते हैं। सो मेरे हिसाब से पिच का डेफिनेशन ये होता है, pitch is one particular frequency, एक प्रकार की फ्रीक्वेंसी ही है वो, है ना। बट ठीक है, अभी टेक्स्ट बुक में ऐसा है तो आप लिख सकते हो, बट ये एड ऑन कर सकते हो जो मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दिया। बात करते हैं क्वालिटी ऑफ साउंड के बारे में। क्वालिटी ऑफ द साउंड कैसे पता चले? कम ऑन, कैसे क्वालिटी ऑफ साउंड कैसे पता चले? सो क्वालिटी ऑफ द साउंड की सबसे बेस्ट पहचान होती है वो साउंड कितना डायनामिक है। ये डेफिनेशन मेरा डेफिनेशन है, इसको मैंने टेक्स्ट बुक के डेफिनेशन से जोड़ा है, कितना ज्यादा डायनामिक है। एग्जाम्पल तौर पे मैं मोनोटोन बात करूं, मैं क्या बात करूं, मोनोटोन बात करूं, कराची से अंदरूनी मुल्क के लोग अपनों में ईद मनाने आ रहे हैं, और ऐसा तीन घंटा ऐसा ही बात करूं मजा नहीं आएगा। मैं कैसे बात करता हूं, जब जरूरी होता है जोर से बोल लूंगा, जब जरूरी नहीं होगा धीरे बोल लूंगा, जब जरूरी नहीं होगा कुछ नहीं बोलूंगा, है ना, बरोबर समझ रहे हो? डायनामिक सिटी, आवाज ऊपर गया, आवाज नीचे गया, आवाज कांस्टेंट हो गया, जहां जरूरत वहां ज्यादा हो गया, जहां जरूरत नहीं वहां कम हो गया। सो MHTCET में इसके ऊपर एमसीक्यू आया था, quality of the sound can be judged through a better loudness और the better wave form. So बोलो, जितना ज्यादा लाउड उतना ज्यादा क्वालिटी। क्या चिल्लाने को क्वालिटी नहीं बोलते हैं, जितना ज्यादा वेव फॉर्म आपका डायनामिक होगा उसको क्वालिटी बोलते हैं। सो बेसिकली यही चीज मैंने यहाँ पर लिखी है कि अलग-अलग फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए, डिफरेंट एम्पलीट्यूड होने चाहिए। और नॉइस क्या होता है? Anything which is not needed is noise. Any mixture of sound of different frequency which have no relation with each other. मैं यहाँ पर लेक्चर ले रहा हूँ, ये तो थैंक्स टू टेक्नोलॉजी के मेरे डेसिबल्स माइनस में है, नहीं तो आपको बार-बार आवाज सुनाएगा इडली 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 इडली, है ना। <laughs> सो बेसिकली नॉइस है, राइट, है ना। ये तो thanks to technology के सब डेसिबल्स माइनस हो जाते हैं। प्रकार के instrument, stringed instrument, guitar, plucked. So plucked string में क्या होता है? प्लग्ड स्ट्रिंग में आपको अपने हाथ का इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। बोर्ड स्ट्रिंग में क्या करना पड़ता है? बोर्ड स्ट्रिंग में आपको एक पूरा उसी के थ्रू आपको करना पड़ता है, मतलब आपको स्वाइप करते करते, वायलिन में क्या करना पड़ता है, वायलिन में आपको स्वाइप करते करते इंस्ट्रूमेंट को प्ले करना पड़ता है। एंड फाइनली ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स में स्टक स्ट्रिंग में क्या करना पड़ता है, आपको टैप करते करते इंस्ट्रूमेंट्स को प्ले करना पड़ता है। संतूर ऐसे प्ले होता है, ओके, संतूर ऐसे प्ले होता है, ऐसे आप स्ट्रिंग्स को ऐसे टैप करते हो, ठीक है। वायलिन में क्या होता है, वायलिन में टैप नहीं करते आप, ऐसे स्लाइड करते हो। ऐसे वायलिन में क्या करते हो, स्वाइप करते हो या स्लाइड करते हो। और गिटार में क्या करते हो, गिटार में आप हाथ से करते हो यूजुअली, नो डाउट वो प्लग से भी कर सकते हो, बट बेसिकली इसका कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा है। विंड इंस्ट्रूमेंट में free wind type, so free wind type में क्या करते हो, फ्री विंड टाइप में आप एयर को कंप्रेस करते हो फिर छोड़ते हो, कंप्रेस करते हो फिर छोड़ते हो, कंप्रेस एंड रिलीज करते रहते हो। हारमोनियम में क्या करते हैं, हारमोनियम में ऐसे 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 करते रहते हैं। अगर आप हारमोनियम को एक हाथ से बजाओ नहीं बजेगा, अगर आप हारमोनियम को अंदर पकड़ के रुको नहीं बचेगा, हारमोनियम को बाहर छोड़ दो नहीं बचेगा। हारमोनियम को कंप्रेस रिलीज कंप्रेस रिलीज करते रहना पड़ता है। एज टाइप में क्या होता है, आपका फोकस पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर एज पे होता है, आप वहीं से हवा का पूरा का पूरा लेन देन करते हो। और यहाँ पर इसमें क्या होता है, इसमें तो मल्टीपल पाइप्स होते हैं, इसमें अंदर मल्टीपल डिस्ट्रीब्यूशन होता है। जैसे बांसुरी में सिर्फ एक ही रीड पाइप है आपका, एक सिंगल है, उसमें भी एक एज है जिससे आप खेल रहे हो। यहाँ पर सेक्सोफोन जैसे इंस्ट्रूमेंट्स में क्या होते हैं, मल्टीपल रीड पाइप्स होते हैं। एंड परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट मतलब एक मेम्ब्रेन वाला इंस्ट्रूमेंट जिसमें ढोल आ गया, जिसमें ढोलक आ गया, जिसमें तबला आ गया, जिसमें रोटो सेट आ गया, जिसमें ड्रम सेट आ गया, सारे इंस्ट्रूमेंट्स यहाँ पर हमारे आ गए। <laughs> उसी प्रकार से यहाँ पर हमारा superposition of waves chapter हो जाता है समाप्त। पूरा का पूरा One Shot हमने समाप्त किया। उम्मीद करता हूं आपको ये समझा होगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। इसमें मैंने MHT CET का मेजॉरिटी पार्ट थ्योरी का कवर कर दिया है, मेजॉरिटी MHT CET counting वाउंटिंग सब मैंने यहाँ पर कवर कर दिया है। प्रैक्टिकल्स के वीडियो भी अवेलेबल हैं, चैनल पे जाके देखें। RG LECTURES app के ऊपर इसके नोट्स अवेलेबल हैं और दूसरे MHT CET के नोट्स अवेलेबल हैं। WEBSITE पे भी नोट्स अवेलेबल हैं, बट ऐप पे ज़्यादा अवेलेबल है because app के स्क्रीन के हिसाब से काफ़ी सारी चीज़ें बनी हुई हैं। सो मिलते हैं ऐसी किसी अगली वीडियो में। Till then wish you the best, good bye.